So hello everyone, good morning सभी को। उम्मीद करता हूँ मेरी वॉइस प्रॉपर आ रही होगी सभी तक, एक बार कंफर्म कर देंगे। तो आज के इस लेक्चर हम लोग करने वाले हैं कंप्लीट इकोनॉमिक्स फॉर अपकमिंग जो भी हमारा SSC CGL mains है, चाहे वो फिर CHSL का मेंस है या फिर चाहे आप कोई भी एग्जाम में बैठ रहे हैं, इस वीडियो में पूरी इकोनॉमिक्स का आपका रिवीजन होने वाला है, ठीक है। हम्म, जय हिंद सभी को and good morning. Sonu, Janvi, Vijay, Naitik, Harsh, चलिए सभी को गुड मॉर्निंग एक बार कंफर्म करेंगे। <laughs> मेरे अकल, चलो तो ये कंफर्म करो कि वॉइस प्रॉपर आ रही है कि नहीं। भाई देखो लेट वेट का अपना सिस्टम नहीं रहता है, पता नहीं लोग कैसे लेट हो जाते हैं। अगर हमें जैसे वो करना भी होता है तो हम शेड्यूल कर देते हैं क्लास को, पहले ही बता देते हैं कि भाई इतने टाइम होंगे, लेकिन लेट आना ये तो हमारी फितरत में है ही नहीं। गुड मॉर्निंग सभी को, जल्दी से बताएँ वॉइस आ रही है कि नहीं। कंप्यूटर का नहीं आ पाएगा रुपेश, सॉरी फॉर that, मुझे पता है मैंने कंप्यूटर का पहले बोला था बट कंप्यूटर का नहीं आ पाएगा। कितने बजे तक होगी ये तो हमें भी नहीं पता है। एक गुड मॉर्निंग तो कर रहे हो, एक बार ये बता दो कि वॉइस प्रॉपर है कि नहीं, फिर स्टार्ट करें, क्योंकि कई बार होता है एवरीथिंग is okay, ठीक है। चलो तो हाँ, हैप्पी नवरात्रि सभी को। तो पूरा इकोनॉमिक्स करने वाले हैं, जिसमें कि बेसिक से स्टार्ट करेंगे, नेशनल इनकम वाला कॉन्सेप्ट देखेंगे, मॉनेटरी पॉलिसी देखेंगे, बैंकिंग, सब कुछ देखने वाले हैं, कुछ भी नहीं छूटने वाला। पॉवर्टी हो गया, ठीक है, जो डिफरेंट तरह के आपसे कर्व्स के पे क्वेश्चन पूछता है, जीडीपी, ये सब, इन सारी चीज़ों पे आज पूरा, ठीक है, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है, सारी चीज़ें देखने वाले हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं with the basics of economics, but उससे पहले डिफरेंस क्या होता है मैक्रो और माइक्रो इकोनॉमिक्स में, ठीक है। पहले तो डिफरेंस समझना इंपॉर्टेंट है, because micro, जो इकोनॉमिक्स है उसके दो कंपोनेंट्स हैं, एक तो माइक्रो वाला और एक मैक्रो वाला। Micro economics is the study of economics at an individual, group और company level. Macro economics is the study of a national economy as a whole. अब जैसे मैं आपकी इकोनॉमी को स्टडी करूं, जैसे कि मैं आपका प्राइस, आपकी इनकम बढ़ा दूं, तो आप कैसा बिहेव करोगे, आप क्या डिमांड ज़्यादा करोगे, क्या जैसे क्या आपके बिहेवियर में चेंजेस क्या होंगे एट एन इंडिविजुअल लेवल, तो वो माइक्रो इकोनॉमिक्स डील करती है। मैक्रो इकोनॉमिक्स में वो सारी चीज़ें आती हैं जैसे कि देश की राष्ट्रीय income, that is national income वाला कॉन्सेप्ट हो गया, जीडीपी, मतलब एज अ कंट्री हम एक बड़े लेवल पे देखते हैं, उसको बोलते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इनके हम फादर मदर भी पढ़ लें कि who is known as the father of economics, ये बताइए।
Father of economics and father of modern macro economics, father of modern macro economics. तो फादर ऑफ इकोनॉमिक्स अगर हम बात करें तो ही इज़ एडम स्मिथ, और इनको हम father of modern micro economics के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखना। या तो ओवरऑल फादर ऑफ इकोनॉमिक्स या फिर फादर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स के नाम से भी जानते हैं एडम स्मिथ। और इनकी एक बुक है, अगर आप बताना चाहें तो उनकी बुक का नाम क्या है, मॉडर्न मैक्रो अगर बात करें जॉन मेनार्ड कीन्स, जो कि इंग्लैंड से बिलोंग करते थे। और एडम स्मिथ की अगर बात करें तो इनकी बुक है वेल्थ ऑफ नेशंस। क्या किताब का नाम है इनकी? वेल्थ ऑफ नेशंस। ठीक, स्टार्ट करते हैं with the basics of economy. सबसे पहले हम पढ़ेंगे what are the three types of economic systems. तो three types of economic system में हमारा एक होता है पूंजीवादी, जिसको कैपिटलिस्टिक बोलते हैं, दूसरा होता है समाज, सामाजिक यानी कि सोशल, और तीसरा होता है मिक्स्ड। अब तीनों में डिफरेंसेस क्या होते हैं? तो अगर हम बात करें कैपिटलिस्ट वाले में, तो कैपिटलिस्ट वाले में ओनरशिप किसके हाथ में होगी? कैपिटलिस्ट मतलब पूंजीवादी, इसमें जो ओनरशिप होगी वो प्राइवेट के हाथ में होगी। यहाँ पे अगर हम ओनरशिप की बात करें सोशल में, ये public, and when I say public that means की गवर्नमेंट, ठीक है, इसका मतलब होता है गवर्नमेंट। मिक्स्ड की अगर बात करें तो प्राइवेट प्लस पब्लिक दोनों होगा, ठीक है। तो जहाँ पे भी आपको पब्लिक वर्ड देखने को मिले that means कि गवर्नमेंट की वहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, तो मतलब उसमें गवर्नमेंट की मेजर शेयर होल्डिंग है। यहाँ पे गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं होगा, नो रोल ऑफ गवर्नमेंट। यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे गवर्नमेंट का कंप्लीट इन्वॉल्वमेंट होगा, ठीक है, कंप्लीट इन्वॉल्वमेंट होगा गवर्नमेंट का, because social है वो, पब्लिक है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे पूरा टोटल पूरा यहाँ पे कंप्लीट इन्वॉल्वमेंट होगा। और मिक्स्ड में अगर बात करें तो मिक्स्ड में लिमिटेड रोल होगा, यानी कि बहुत ही लिमिटेड रोल होगा किसका, गवर्नमेंट का, क्योंकि यहाँ पे प्राइवेट भी है पब्लिक भी है। तो मेन ये है कि प्राइवेट खेल रहा है बट थोड़ा सा जो गवर्नमेंट है वो रेगुलेट कर रहा है चीज़ों को, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें कैपिटलिस्ट में, देखिए यहाँ पे अगर आपको रिलेट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो मैं एग्जांपल आपको पहले ही दे देता हूँ। जैसे कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में अगर हम बात करूँ, यूएसए हो गया हमारा। सोशल में अगर बात करूँ तो जैसे रशिया जैसे देश हो गए, ठीक है, और मान लेते हैं कि नॉर्थ कोरिया हो गया। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एकदम एक्सट्रीम फॉर्म में नॉर्थ कोरिया में अगर बात करें तो एक्सट्रीम फॉर्म में एकदम सोशल ये चलता है। सोशल मतलब प्राइवेट प्लेयर्स को बहुत ही लिमिटेड एक तरह से बोल सकते हैं कि रूम होता है खेलने के लिए। मिक्स्ड में क्या है, जैसे कि इसका एग्जाम्पल हो जाएगा हमारा इंडिया, भारत। भारत में क्या है, हम पहले तो बहुत ज़्यादा सोशल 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 थे, लेकिन फिर 1991 में आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा हमारे साथ कुछ दुर्घटना हुई। वो दुर्घटना के बारे में डिस्कस करेंगे जिसको बोलते हैं balance of payment crisis. Economic condition हमारी ख़राब हुई, जिसके बाद हमने धीरे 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 सोशल से मिक्स्ड की तरफ शिफ्ट हुए, ठीक है। तो आप मिक्स्ड को इंडिया से रिलेट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो इकोनॉमिक मोटिव क्या होता है कैपिटलिस्ट वाले में? इकोनॉमिक मोटिव होता है प्रॉफिट, कि कितना ज़्यादा से ज़्यादा बस प्रॉफिट एक्सट्रैक्ट करना है। सोशल में क्या होता है, सोशल वाले सामाजिक में सोशल वेलफेयर होता है मोटिव यहाँ पे।
यहाँ पे जो मोटिव होता है वो होता है सोशल वेलफेयर, कि लोगों का कितना भला करना है। तभी तो गवर्नमेंट प्राइवेट प्लेयर वालों को घुसने नहीं दे रही है, बिकॉज उसे पता है कि अगर प्राइवेट प्लेयर रहेगा तो उसका मेन मोटिव होगा बस प्रॉफिट, किसका भला हो रहा है किसका नहीं हो रहा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं, आ, मान लेते हैं कि एक गांव में सौ लोग हैं, ठीक है, अगर प्राइवेट प्लेयर वहाँ कोई खेल रहा होगा और अस्सी लोग कोई चीज़ डिमांड कर रहे हैं, ठीक है, कोई चीज़ ए डिमांड कर रहे हैं, बीस लोग चीज़ बी डिमांड कर रहे हैं, तो प्राइवेट वाला क्या बनाएगा, ए की बी, वो ए बनाएगा। सोचेगा बी बनाने में जितनी लागत आएगी वो निकली निकली नहीं पाएगी, तो फिर इनकी कौन सुनेगा, इनका वेलफेयर कौन देखेगा, तो इनका वेलफेयर गवर्नमेंट देखेगी, तो उसी को बोलते हैं सोशल वेलफेयर। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बोथ है, दोनों, प्रॉफिट भी और सोशल वेलफेयर भी। जैसे इंडिया में, इंडिया में हमारे रिलायंस ये सब कंपनीज प्रॉफिट एक्सट्रैक्ट कर रही है ना, बट हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट भी अपना ये जो डिफरेंट स्कीम्स रन कर रही है ताकि माइलस्टोन कनेक्टिविटी या फिर जो घर घर तक के एक तरह से सभी का भला हो सके, उसके लिए हमारी डिफरेंट स्कीम रन करती हैं। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम हो गई, डिफरेंट हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम्स हैं, डिफरेंट लाइफ इंश्योरेंस स्कीम है। तो ये सब क्या है, ये है कि भाई जैसे मान लेते हैं कि जो हम डेटा यूज़ कर रहे हैं, जो गांव में डेटा यूज़ किया जा रहा है, ठीक है, वो क्या है, वो एक प्राइवेट का में दिखा रहा है, बिकॉज मान लेते हैं वो रिलायंस का, एयरटेल का, किसी का डेटा यूज़ कर रहा होगा कोई बंदा, तो वो प्राइवेट दिखा रहा है, ठीक है। वो मान लेते हैं कि कोटा से, वो कोटा आप जानते होंगे जो गांव में होते हैं जहाँ पे सस्ते दरों पे गेहूँ और चावल मिलते हैं, तो वो क्या यूज़ कर रहा है, वो गवर्नमेंट की फैसिलिटी को यूज़ कर रहा है। तो इस तरह से आप रिलेट कर सकते हैं। यहाँ पे क्या होता है, कैपिटलिस्ट वाले में इनकम जो इनइक्वालिटी है वो बढ़ती चली जाती है। यहाँ पे इनकम इनइक्वालिटी को इंश्योर किया जाता है सोशल वाले में, और मिक्स्ड वाले में अगेन बोथ होगा, ठीक है। और यहाँ अगर हम बात करें इकोनॉमिक फ्रीडम में, तो इकोनॉमिक फ्रीडम यहाँ पे कंप्लीट रहती है। किसके इकोनॉमिक फ्रीडम की बात कर रहे हैं, किसी भी, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे अगर कोई बिजनेस सेटअप करना है तो यहाँ पे आपको कंप्लीट फ्रीडम होती है। कैपिटलिस्ट वाले में आप बिजनेस सेटअप करो, कंप्लीट होती है। बट यहाँ पे there is a lack of freedom. जैसे कि अगर आप चले जाओ नॉर्थ कोरिया में, ठीक है, तो वहाँ पे आप कोई भी बिजनेस नहीं कर सकते हो, इतना आसान नहीं है वहाँ पे बिजनेस करना। और यहाँ पे क्या लिमिटेड है। लिमिटेड कैसे कि कुछ सेक्टर्स जो हैं गवर्नमेंट ने अपने लिए रिजर्व कर रखे हैं, कुछ जैसे फॉर एग्जांपल रेलवेज़ वगैरह, तो उसमें ऐसे कोई आके नहीं घुस सकता है, कुछ हैं, और बाकी हैं कि वहाँ पे कोई भी आ सकता है, ठीक है। अब जैसे कि अगर हम बात करें आ, अभी सेबी ने, सेबी कुछ एक सेकंड रुकिएगा, हम्म, तो अभी सेबी ने अगर आप थोड़ा सा न्यूज़ के साथ अवगत होंगे तो आपने ये ज़रूर न्यूज़ में सुना होगा कि जो हमारे फिनफ्लुएंसर्स होते हैं, फिनफ्लुएंसर्स नहीं आप देखते होंगे कि एडवाइस देते रहते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अंकुर वारिकू वगैरह ये सब। तो अभी इन पे सेबी ने बोला है कि अब बिना जो लाइसेंस्ड वाले हैं वो लोग यहाँ पे फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे सकते हैं। वो फिन इन्फ्लुएंसर रहिए, फिनफ्लुएंसर मत बनिए, फाइनेंशियल एडवाइस आप नहीं दे सकते हैं। तो गवर्नमेंट ने भी कैपिंग लगा दी, अभी एक हफ्ते पहले की न्यूज़ है। तो अब ऐसे ही जनरल, क्योंकि होता क्या है, ये लोग कोई कुछ भी एडवाइस दे देते हैं, खुद तो उस कंपनी में इन्वेस्ट करते नहीं, ऐसी एडवाइस देते हैं कि लोग इन्फ्लुएंस होकर वो लगा देते हैं। अभी केस हुए हो चुके हैं ना इस वजह से, और लोगों का पूरा पैसा डूब जाता है। तो इस वजह से क्या हमारे यहाँ पर लिमिटेड फ्रीडम है, खेलेंगे लेकिन ऐसा नहीं कि जहाँ मर्जी जैसे मर्जी वैसे खेलेंगे। रेगुलेशन बाय दी गवर्नमेंट होता है। यहाँ पे कैपिटलिस्ट में अगर बात करें, प्योर सारी चीज़ें डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे ही चलती हैं।
यहाँ पे डिमांड एंड सप्लाई तो होती है मिक्स्ड वाले में भी, बट गवर्नमेंट का रेगुलेशन रहता है, ठीक। अभी आते हैं सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी पढ़ते हैं, अर्थव्यवस्था के जो डिफरेंट क्षेत्र होते हैं हमारे। तो प्राइमरीली हमारे तीन अर्थव्यवस्था के क्षेत्र होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। प्राइमरी, अब इसमें डिफरेंस क्या, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तो प्राइमरी की अगर हम बात करें तो जो भी एक्टिविटी, अब जो हमारी इकोनॉमी में एक्टिविटी हो रही है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, एक्टिविटी कर रहा हूँ, ठीक है, आपकी गवर्नमेंट जॉब लगेगी, आप कुछ ना कुछ एक्टिविटी करोगे इकोनॉमी में, आप हमारे देश में कुछ ना कुछ भागीदारी दोगे। जो हमारा एक किसान है वो भी कुछ ना कुछ भागीदारी दे रहा है, वो भी पार्टिसिपेट कर रहा है इकोनॉमी में। जो किसी फैक्ट्री में काम कर रहा है, कोई चीज़ प्रोड्यूस कर रहा है, जो बिस्किट फैक्ट्री में काम कर रहा है वो भी कुछ ना कुछ कर रहा है, पॉलिटिशियन भी कर रहा है, साइंटिस्ट भी कर रहे हैं। तो हम किसको किस सेक्टर में रखेंगे ये हम पढ़ने वाले हैं, ठीक। तो प्राइमरी में अगर हम बात करें प्राथमिक, तो जो डायरेक्टली नेचर से इन्वॉल्व हैं चीज़ें वो आ जाती हैं प्राइमरी में। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एग्रीकल्चर कर रहा हूँ मैं, ठीक है, माइनिंग, एक सेकेंड, एग्रीकल्चर जो मैं कर रहा हूँ, ठीक है, डायरेक्टली नेचर में इन्वॉल्व काम है। माइनिंग हो गया आपका, ठीक है, और, और क्या, फॉरेस्ट्री, मतलब जो भी माइनिंग, एग्रीकल्चर, फिशरीज, जो भी मैं डायरेक्टली नेचर में इन्वॉल्व होकर चीज़ें कर रहा हूँ, that are called as primary sector की जॉब। और इनको हम रेड कॉलर जॉब्स के नाम से भी जानते हैं, रेड कॉलर जॉब्स। बात अगर हम करें यहाँ पे अब सेकेंडरी सेक्टर, तो सेकेंडरी सेक्टर को हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के नाम से भी जानते हैं, इसको हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी बोलते हैं। अब जो भी आपने प्राइमरी सेक्टर में चीज़ बनाई, जैसे एग्रीकल्चर में आप इन्वॉल्व थे तो आपने गेहूँ प्रोड्यूस किया होगा, माइनिंग में आप इन्वॉल्व थे तो आपने कोई पत्थर वत्थर निकाला होगा, कोई चट्टान निकाली होगी। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं केमिस्ट्री में अभी हम पढ़ रहे हैं, वही शॉर्ट तो नहीं पढ़ा है कि डिफरेंट ओर्स होती हैं, उस ओर्स में डिफरेंट इम्प्योरिटीज़ होती हैं जिसको गैंग बोलते हैं, फिर इम्प्योरिटीज़ रिफाइन वगैरह होती है, तब जाके कहीं हमें जो मेटल मिल पाता है, सोना चांदी ये सब ऐसे ही मिल पाता है, ठीक है। फॉरेस्ट्री में मान लेते हैं लकड़ी वगैरह काटी, अब लकड़ी काटी तो उसे लकड़ी से क्या बनेगा, टेबल, बेड, ठीक है, ये सब बनेंगी, चेयर्स वगैरह। तो आपने जो पहले सबसे काम किया कि आपने जो लकड़ी काट ली, आपने गेहूँ प्रोड्यूस कर दिया, आपने वो और निकाल ली, ठीक है, ये प्राइमरी में है। अब उसके बाद जो उससे अब आप फिनिश्ड गुड बनाओगे वो है सेकेंडरी सेक्टर। अगर मैंने वीट प्रोड्यूस किया, अब जो मैं बिस्किट बनाऊंगा, मैन्युफैक्चर करूंगा, वो होगा इसमें, ठीक है। फॉरेस्ट्री से अब यहाँ पे जो मैं टेबल चेयर बनाऊंगा वो होगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। तो यह मतलब जो चीज़ मैन्युफैक्चर होती है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो रॉ मटेरियल होता है उसको वैल्यूएबल गुड में कन्वर्ट किया जाता है, वैल्यूएबल गुड में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होती है, मेनली प्रोसेसिंग होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल प्रोसेसिंग, ठीक है, और बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शन वर्क भी इसी में आ जाता है आपका, ठीक है। बिल्डिंग वर्क हो गया, कंस्ट्रक्शन वर्क हो गया, और इनको हम बोलते हैं, जैसे इनको रेड कॉलर जॉब, इनको हम बोलते हैं ब्लू कॉलर जॉब्स, ठीक है, ब्लू कॉलर जॉब्स, ठीक।
अब आ जाते हैं टर्शरी सेक्टर में। भाई चीज़ हाँ, पहले तो सबसे पहले नेचर से निकाल ली गई, उसको एकदम फाइनल वो बना लिया गया। अब ठीक है, ये वाला बिस्किट खाइए, आएंगी कैटरीना मैडम बोलेंगी ये वाली लिपस्टिक लगाइए, ये सब क्या है, ये है अब उसका प्रमोशन किया जा रहा है, अब उसको सेल किया जा रहा है, यानी टर्शरी सेक्टर। टर्शरी सेक्टर को हम सर्विसेज सेक्टर भी बोल देते हैं बिकॉज इस यहाँ पे सर्विसेज दी जाती हैं, इसको हम सर्विसेज सेक्टर भी सिनोनिमसली बोल देते हैं बिकॉज यहाँ पे सर्विसेज ऑफर की जाती हैं। अब सिर्फ कैटरीना मैम जो लिपस्टिक बेच रही हैं, फिर ऐश्वर्या मैम जो पाँच पाँच प्रॉब्लम्स का एक सोल्यूशन बता रही हैं, वो सिर्फ टर्शरी सेक्टर में नहीं आएगा। जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये भी सर्विसेज सेक्टर में आएगा। यानी कि कोई भी इनटैंजिबल चीज़, इनटैंजिबल का मतलब होता है जिसको आप टच नहीं कर सकते हैं, छू नहीं सकते हैं। अब जो मैं आपको सर्विस दे रहा हूँ टच कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, बट आप अपने लैपटॉप, अपने मोबाइल फ़ोन को टच कर सकते हैं बिकॉज वो मैन्युफैक्चरिंग में प्रोड्यूस हुआ है उस मैनु और उसका जो एडवर्टाइज़ हुआ था, जो मान लेते हैं जो भी आपका लेनोवो का है, एप्पल का है, जिसका भी है, तो आपने उसका एडवर्टाइज़ वगैरह देखते हैं, तो एडवर्टीज़मेंट वगैरह सब सर्विसेज सेक्टर में आता है। ठीक है, तो जो मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूँ ये भी आपका टर्शरी सेक्टर में ही आएगा, है ना, जो इनटैंजिबल चीज़ें होती हैं। इसी में आपका ट्रांसपोर्ट भी आ जाएगा। ठीक है, ट्रांसपोर्ट हो गया, टीचिंग हो गया, एडवर्टाइजिंग हो गया, रिटेल हो गया, ये सारी जो चीज़ें हैं जिनको आप टच नहीं कर सकते हैं उनको हम बोलते हैं टर्शरी सेक्टर। और इनको हम प्यार से बुला देते हैं white collar jobs, white collar jobs, red blue and white. अब इंडिया में अगर हम बात करें, इंडिया में सबसे ज़्यादा मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट ये देता है, मैक्सिमम लोगों को एम्प्लॉयमेंट इंडिया में ये देता है, बट सबसे ज़्यादा जीडीपी में कंट्रीब्यूशन, मोस्ट कंट्रीब्यूशन या फिर हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन इन जीडीपी रहता है इस पर्टिकुलर टर्शरी सेक्टर का, जिसको हम तृतीयक क्षेत्र बोलते हैं। यानी कि एम्प्लॉयमेंट सबसे ज़्यादा देता है ये, और जीडीपी में कंट्रीब्यूशन इसका रहता है इसका टर्शरी का। तभी हम देखेंगे इसका पीछे का रीज़न क्या है कि इतने लोग यहाँ पे एम्प्लॉयड हैं फिर भी क्यों जीडीपी में इतना कंट्रीब्यूशन नहीं है। इसका कारण जब हम लोग डिफरेंट काइंड्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट देखेंगे तो वहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। एंड ये जो हमारा एग्री, ये जो प्राइमरी सेक्टर है, इसको हम इंडिया का बैकबोन भी बोलते हैं। It is also known as the backbone of the country. ठीक है, it is also known as the backbone of the country. ये चीज़ ध्यान रखनी है आपने। दो हमारे और क्षेत्र होते हैं, क्वाटरनरी और quaternary. Not that much important, लेकिन थोड़ा सा इनके बारे में आप, आपको पता होना चाहिए कि क्वाटरनरी और क्यूनरी सेक्टर क्या क्या होते हैं। तो क्वाटरनरी में होती हैं जो आपकी हाईली नॉलेजेबल जॉब्स होती हैं, हाईली नॉलेजेबल नॉलेजेबल जॉब्स होती हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत होती है। भाई सर्विसेज में भी ठीक ठाक नॉलेज की ज़रूरत होती है, लेकिन ये यहाँ पे अगर बात करें क्वाटरनरी में बहुत ही ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत होती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बोल दूँ साइंटिस्ट लोग हो गए, उसके लिए आपको पीएचडी वगैरह करनी पड़ती है, तब जाके आप कहीं पे साइंटिस्ट बन पाते हैं। सीनियर बिजनेस एग्जीक्यूटिव हो गए, ठीक है, सीनियर मान लेते हैं बिजनेस कोई एग्जीक्यूटिव है किसी कंपनी में, वो भी आपका इसी में आ जाएगा। ठीक है, तो फिर क्यूनरी क्या होती हैं? क्यूनरी होती हैं जहाँ पे एक तरह की डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज़ आपकी दांव पे लगी होती हैं, डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज़। जैसे फॉर एग्जांपल जो पॉलिटिशियंस हैं वो क्या है, डिसीजन से तो करते हैं, ठीक है। तो जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं वो इसमें आएंगे, पॉलिटिशियंस, और इन्हीं को हम बोलते हैं क्विनरी वालों को gold collar jobs, gold collar jobs, ठीक है। यहाँ पे हमारा बेसिक्स खत्म होता है। जल्दी से बताइए कि किसी कोई डाउट तो नहीं है, और इन क्वेश्चंस का आंसर करेंगे आप जल्दी से। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। और एक चीज़ ध्यान रखना इसमें कि जो हमारा, आ, जो प्रा-, ये पब्लिक वाला सेक्टर होता है जिसको हम सोशल सेक्टर बोलते हैं, इसमें consumption of goods of one person does not affect the consumption of another person. यानी कि फॉर एग्जांपल अगर मैंने कोई चीज़ कंज्यूम कर ली पब्लिक सेक्टर वाली, तो वो दूसरे के कंजम्पशन को अफेक्ट नहीं करेगी। प्राइवेट वाले में तो एक फिक्स्ड प्रोडक्शन हुआ है, अगर मैं उसको बहुत ज़्यादा ले लूँगा तो दूसरे वाले के लिए प्राइस महंगा हो जाएगा। प्राइवेट, अ, पब्लिक में क्या है कि गवर्नमेंट ने सबके लिए दो रुपये किलो च-, गेहूं और तीन रुपये किलो चावल बोल रखे तो सबको मिलेगा। ऐसा नहीं कि अगर मैंने जाके ज़्यादा ले लिया तो दूसरे वाले को महंगा मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी, consumption of one person does not affect the consumption of, uh, another person in the social और पब्लिक सेक्टर, ठीक है। चलिए आंसर दीजिए जल्दी से। तो dash is defined as the study of behaviour और individual decision making unit such as consumer, resource owners and firms. तो इसको हम बोलते हैं define the study of behaviour, behaviour of individual, मतलब माइक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है। John Maynard Keynes best known for his economic theories, hailed from which country? अभी आगे भी आएंगे केनिस जी, ठीक है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थ्योरीज दी थी, ऐसे ही इनको father of modern macro economics बोलते हैं। He hailed from the England, option number D. Which branch of economics deal with the depletion of natural resources, stock and pollution, uh, which are a result of rapid economic development? यहाँ पे बात हो रही है नेचुरल रिसोर्सेज की, स्टॉक एंड पॉल्यूशन की, तो इसको हम बोलते हैं क्या? Environmental economics, option number A बोलेंगे, पर्यावरणीय अर्थशास्त्र, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे हम डील कर रहे हैं किससे? नेचुरल रिसोर्सेज, स्टॉक और पॉल्यूशन से, तो ऑब्वियसली बात है environment economics. Which of the following sector is largely driven by the considerations of social welfare, यानी कि बड़े पैमाने पर सामाजिक कल्याण के विचारों से प्रेरित है, फॉरेन, कोऑपरेटिव, पब्लिक या फिर प्राइवेट। क्या सही आंसर होगा? ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे आंसर क्या होगा? पब्लिक वाला होगा, option number B, sorry C. Public में ही तो सो-, होता है, ठीक है, जिसको हम सोशलिस्टिक सेक्टर बोलते हैं। Fifth, which of the following, because जो हमारा प्राइवेट होता है उसमें क्या होता है? प्राइवेट वाले में तो प्रॉफिट होता है, प्राइवेट वाले में प्रॉफिट होता है और मिक्स्ड वाले में दोनों होता है। Which of the following is an economic system in which capital goods are owned by private individuals or businesses and the production of goods and services based on the supply and demand of in the general market? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी एक आर्थिक प्रणाली है जिसमें पूंजीगत वस्तुओं का स्वामित्व निजी व्यक्तियों या व्यवसायों के पास होता है और वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन सामान्य बाजार में आपूर्ति और मांग के आधार पर होता है, यानी डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे होता है। क्यों, क्या होगा? कैपिटलिस्ट तो दे ही रखा है कि भाई ओनरशिप किसकी है, owned by private individual. Ownership यहाँ पे प्राइवेट इंडिविजुअल किसके पास थी, देख लीजिए। ओनरशिप अगर हम बात करें ओनरशिप, तो ओनरशिप प्राइवेट की थी किसमें, कैपिटलिस्ट वाले में, तो इस वजह से आपका कैपिटलिस्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। आखिरी क्वेश्चन है, which of the following activities is also referred to as gold collar profession. इसमें से जल्दी से आंसर बताइए। और यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करिएगा कि what are auxiliary to trade, ये ऑक्सिलरी टू ट्रेड क्या होते हैं? तो जब हम कोई व्यापार करते हैं तो कोई चीज़ हो, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो सहायता करती हैं, यानी कि व्यापार में वो चीज़ें सहायक होती हैं। तो कुछ ऑक्सिलरी जो ट्रेड होते हैं उनको ध्यान रखिएगा, क्या क्या आपके ऑक्सिलरी टू ट्रेड होते हैं, जैसे कि आपका, अ, वेयर हाउसिंग हो गया, ठीक है, वेयर हाउसिंग ये आप, आपका ऑक्सिलरी होता है, इंश्योरेंस होता है, इंश्योरेंस होता है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन होता है, एडवर्टीजमेंट होता है, ट्रांसपोर्टेशन एंड एडवर्टीजमेंट, ये सब होते हैं ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी टू ट्रेड, सहायक होते हैं आपके व्यापार में। लेकिन जैसे फॉर एग्जांपल होर्डिंग, होर्डिंग ये कोई ऑक्सिलरी ट्रेड नहीं होता है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो आंसर क्या होगा, क्विनरी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक। अब यहाँ पे हम आएँगे नेशनल इकोनो-, अ, इनकम यानी कि राष्ट्रीय आय के कॉन्सेप्ट पे, और उम्मीद करता हूँ यहाँ तक किसी कोई डाउट नहीं होगा। बिल्कुल सही है, विहरी, वर्ल्ड न्यूज़, श्रुति, नैतिक, बड़ी दुर्गा, टेक्निकल नॉलेज, अंजलि, गगन, सबका सही है, ठीक है। हम्म, तो नेशनल इनकम पे आते हैं, राष्ट्रीय आय। Let me tell you it is the most important concept, ठीक है। इकोनॉमिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कुछ है वो नेशनल इनकम ही है। आपके इकोनॉमिक्स, आपके एसएससी पर्सपेक्टिव से अगर मैं बात करूँ, nothing can be more important than this. National income बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर मैं ऑर्डर में बात करूँ, नेशनल इनकम के बाद जो बजट वाला होता है ना, revenue, revenue account, revenue account, capital account, वो इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो हमारे मॉनेटरी पॉलिसी वाले हैं वो इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ज़्यादा टॉप पे आएगा फर्स्ट नंबर पे वो ये होगा। तो कायदे से समझिएगा नेशनल इनकम होती क्या है। तो किसी राष्ट्र की इनकम, किसी नेशन की इनकम, वो होती है नेशनल इनकम। इसको एक्सप्रेस करने के, इसको, इस, इसको एक्सप्रेस करने के डिफरेंट, यहाँ पे जीडीपी नहीं होगा, यहाँ पे नेशनल इनकम होगा, ठीक है, यहाँ पे होगा नेशनल इनकम। तो नेशनल इनकम को एक्सप्रेस करने के डिफरेंट तरीके होते हैं, जीडीपी, जीएनपी, एनडीपी, एनएनपी। इसको बोलते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ग्रॉस यहाँ पे राष्ट्रीय आय होगा, ठीक है, राष्ट्रीय आय की गणना करने का समुच्चय। तो इसको बोलते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट।
मतलब क्या हुआ, अगर मुझे नेशनल इनकम को कैलकुलेट करना है तो मेरे पास उसको एक्सप्रेस करने के डिफरेंट तरीके हैं, मैं डिफरेंट तरह से कैलकुलेट, उसको नहीं बोलेंगे डिफरेंट तरह से कैलकुलेट कर सकते, मैं बोलूँगा कि राष्ट्रीय जो आय होती है उसको एक्सप्रेस करने के डिफरेंट तरीके होते हैं। जैसे कि ये कोई एक देश है, ये कोई कंट्री है, इस देश के अंदर जितने भी गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है उसकी वैल्यू को अगर मैं कैलकुलेट कर लूँ वो जीडीपी दे देगा, इररेस्पेक्टिव ऑफ कि उसको कौन प्रोड्यूस कर रहा है। यहाँ पे कौन जो वर्ड है ना, who is producing is of least importance, यहाँ पे लीस्ट क्या बिल्कुल है ही नहीं इंपॉर्टेंस उसकी, ठीक। तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का मतलब है value of all the final goods and services produced, produced in and produced within the territory, ऐसे मैं लिख सकता हूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Produced within the territory, produced within the territory मतलब कि उस टेरिटरी के अंदर की बात हो रही है, बाहर कि, कितना क्या प्रोडक्शन किया उससे हमें कोई मतलब नहीं है। बाहर, बाहर चाहे हमारे मान लेते हैं ऑस्ट्रेलिया है, इंडियंस रह रहे हैं, उन्होंने कुछ गुड प्रोड्यूस किया, कुछ वैल्यू प्रोड्यूस, हमें उससे कुछ मतलब नहीं है, हमें उससे कुछ मतलब नहीं है, ठीक है। Within the territory during a financial year, during a financial year, इसको बोलते हैं सकल घरेलू उत्पाद, यानी कि कितना सामान और कितना सर्विसेज प्रोड्यूस हुई within the territory during a financial year, एक वित्तीय वर्ष में। अब वित्तीय वर्ष क्या होता है इकोनॉमिक्स टर्म्स में, फाइनेंशियल ईयर क्या होता है, तो फाइनेंशियल ईयर ध्यान रखना है, जब भी हम फाइनेंशियल ईयर इकोनॉमिक्स में बोलते हैं that means कि 31 मार्च से लेके 1 अप्रैल तक की बात कर रहे हैं हम लोग, 31 मार्च से लेके 1 अप्रैल, क्लियर है। जीडीपी, जीएनपी क्या होता है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। यहाँ पे है कि ग्रॉस नेशनल, इसको बोलेंगे सकल, हाँ सकल राष्ट्रीय उत्पाद, इसको बोलेंगे हिंदी में सकल राष्ट्रीय उत्पाद। यानी कि यहाँ पे अब हम देखेंगे कि कितने इंडियन नेशनल्स ने या फिर किसी एक कंट्री के नेशनल्स ने कितना प्रोडक्शन किया गुड्स एंड सर्विसेज का। अभी हम ये देख रहे थे भारत देश की सीमा के अंदर या फिर किसी देश की सीमा के अंदर कितना value of goods and services, services produce हो रहा है, that is called as, uh, GDP. अब हम यहाँ पे देखेंगे कि जीएनपी में, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में, कि कितने नेशनल्स ने यानी कितने देशवासियों ने उस पर्टिकुलर गुड और सर्विसेज का प्रोडक्शन किया। क्लियर है यहाँ पे कि नहीं, बताइए। जीडीपी में हम देख रहे थे कि विद इन दी टेरिटरी कितना गुड, कितना मतलब गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ, कितना उनका वैल्यू कितना है। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो हमारे भारतीय नेशनल्स वो कितना प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो भारतीय जो है हमारे वो डिफरेंट कंट्रीज़ में रह सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया में, यूएसए में, हर जगह रह सकते हैं, तो उसको हम कैलकुलेट करेंगे। और जो बाहरी भारत में रह रहे हैं उसको हम नहीं जोड़ेंगे, ठीक है। वो हो गया gross national product. I hope इतना क्लियर होगा। अब अगर बात करें नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या होता है, बस आपको ये दोनों समझने थे, बाकी आप समझ गए कैसे। देखिए जब भी, जब भी आपको अभी देखिए जीडीपी है, ये क्या एनडीपी, डीपी डीपी सेम है, डोमेस्टिक प्रोडक्ट सेम है, अंतर क्या है, ग्रॉस का नेशनल हो जाए, ग्रॉस का नेशनल हो गया है, ठीक है। ऐसे ये ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट है, ये नेट नेशनल प्रोडक्ट है, नेशनल प्रोडक्ट नेशनल प्रोडक्ट है, अंतर क्या हो गया, ग्रॉस का नेशनल हो गया। तो एक बात ध्या-, समझ लो ध्यान से कि जब भी ग्रॉस से आप डेप्रीसिएशन को घटा देंगे तो आपको नेशनल मिल जाएगा, सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, नेट मिल जाएगा। ग्रॉस से अगर आप डेप्रीसिएशन यानी मूल्य ह्रास को घटा देंगे तो आपको नेट मिल जाएगा। मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि अगर आपको नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट चाहिए तो आप ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट से डेप्रीसिएशन को यानी मूल्य ह्रास को घटा दीजिए। इसी तरह ही नेट नेशनल प्रोडक्ट में जीडीपी से आप मूल्य ह्रास को, डेप्रीसिएशन को घटा दीजिए, सिंपल आ जाएगा नेट। कैसे, देखिए इसका मतलब ये है कि जब आपने जीडीपी सभी समझ गए क्या होता है, ठीक है, कि विद इन द टेरिटरी कितना हुआ। नेशनल का मतलब क्या हुआ कि भारतीयों ने कितना किया, फिर उस कंट्री, कोई किसी जिस भी कंट्री की बात करें उस कंट्री के देशवासियों ने कितना किया, चाहे वो ब-, भा-, उसी देश के अंदर रह के कर रहे हो या फिर बाहर कर रहे हो। और वो सारी चीज़ें सेम है कि, अ, विद इन द मतलब ड्यूरिंग अ फाइनेंशियल ईयर, यहाँ पे भी ड्यूरिंग अ फाइनेंशियल ईयर होगा। अब ये ग्रॉस में नेट क्या हो गया, जैसे कि याद करो पिछला वाला वन शॉट बायोलॉजी का किए थे, आखिरी में जाते जाते हमने ये देखा था कि एक होती है, अ, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और एक होती है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। क्या अंतर था? ग्रॉस में अगर हम घटा देते हैं मेटाबॉलिज्म को, मेटाबॉलिज्म को कि फोटोसिंथेसिस से जितना भी एनर्जी बनाया, फूड बनाया उसने, प्लांट ने, तो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी हो गई। उसमें से उस पर्टिकुलर खाना को बनाने के लिए, फोटोसिंथेसिस करने के लिए उसका कुछ मेटाबॉलिज्म लगा हो, कुछ एनर्जी लगी होगी, उसको हटा दो तो वो है नेट। एक्चुअल में नेट में कितना मिला। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपकी सैलरी, मैं बोलता हूँ आपकी सीजीएल में जॉब किसी, इस, फॉर एग्जांपल किसी पोस्ट एक्स में आपकी जॉब लग जाएगी तो आपकी सैलरी अस्सी हज़ार है, लेकिन आपको कट के जैसे टैक्स वैक्स ये सब कट के हाथ में आ रही सत्तर हज़ार, तो वो होती है नेट इनकम, है कि नहीं। तो बस वैसे ही है कि जब हमने ये फाइनल गुड एंड ये गुड एंड सर्विसेज प्रोड्यूस कर रहे होंगे तो मान लेते हैं बिस्किट है, बिस्किट एक गुड है, तो उसका जिससे भी प्रोड्यूस कर रहे होंगे उसकी वैल्यू तो घट रही होगी। अब मैं आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक, लेकिन मैं अपने लैपटॉप वगैरह इन सब का यूज़ कर रहा हूँ तो इसकी वैल्यू विद इन द टाइम घट रही है ना, तो उसको भी हटा दो, उसको हटा दीजिए आप, क्योंकि जो जिस चीज़ का यूज़ किया जा रहा है प्रोडक्शन करने के लिए गुड और सर्विसेज का, उसकी वैल्यू घट रही है, तो आपको नेट मिल जाएगा। तो कितना आसान है, जीडीपी में डिप्रिसिएशन घटा दो एनडीपी, और जीडीपी में, सॉरी जीएनपी यहाँ पे होगा, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में आप घटा दो डेप्रिसिएशन को, तो आपको मिल जाएगा क्या, आपको मिल जाएगा नेट नेशनल प्रोडक्ट। यानी अगर हमें ग्रॉस से नेशनल हमें आना है तो हमें डेप्रिसिएशन घटा देना है। लेकिन मैं आपसे बोल रहा हूँ नहीं, ग्रॉस से नेशनल, अब आप ग्रॉस से नेट में नहीं आना है, वो तो आपको पता है कि डेप्रिसिएशन घटा दोगे। ग्र-, अब ग्रॉस पे ग्रॉस में ही रहना है, बट डोमेस्टिक का नेट कर देना है, नहीं जीडीपी से जीएनपी में आना है। बहुत आसान है। कैसे, हमें जी हमें जीडीपी क्या होती है, अंदर अंदर कितना प्रोड्यूस हुआ, नेशनल मतलब ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट मतलब इंडियंस ने कितना किया, ठीक है। तो आप एक काम करो, आप ये काम करो कि जितना इंडियंस ने बाहर, जो बाहर वाले इंडियंस है ना, जैसे ये हो गई, ठीक है, अफ्रीका हो गया, यूरोप हो गया, इन सब के जितने भी इंडियन रह रहे हैं, जितने भी इंडियन रह रहे हैं, ठीक है, उनकी यानी कि जो हमारे नेशनल्स हैं उनकी इनकम जितना भी वो गुड और सर्विस प्रोड्यूस कर रहे हैं उससे घटा दो भारत में रह के जो फॉरेनर कर रहे हैं, भारत में रह के जो, इसको बोलते हैं net factor income, net factor income from abroad, समझ रहे हैं, इसको बोलते हैं net factor income from abroad. क्या होती है कि आपने जितने भी भारतीय रह रहे हैं पूरे विश्व में, मतलब भारत के बाहर, उनका जोड़ लो कितना उन्होंने गुड और सर्विसेज का वो किया, ठीक है, और उसको घटा दो भारत के अंदर जितने विदेशी रह रहे हों, उसको बोलते हैं net factor income from abroad. और जब आप जीडीपी में net factor income from abroad को जोड़ देते हैं तो आपको ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट मिल जाता है। बात खत्म, ठीक। अब बात आती है ये रियल और नॉमिनल जीडीपी क्या होती है, रियल वर्सेस नॉमिनल जीडीपी क्या होती है। तो भाई देखो, जीडीपी की अगर हम बात करें ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो हमने गुड और सर्विसेज की वैल्यू देख ली कि अच्छा इतना गुड एंड सर्विसेज की वैल्यू प्रोड्यूस हुई है। तो मान लेते हैं पिछले साल दस बिस्किट का पैकेट बना था, मान लेते हैं भाई एग्जांपल के तौर पे दस बिस्किट का पैकेट बना था पूरी इकोनॉमी में, और एक बिस्किट की कीमत मान लेते हैं कि आज से पाँच साल पहले पाँच रुपये थी, तो पचास रुपये, ठीक है, तो जीडीपी देश की पचास रुपये हो गई, ठीक, राष्ट्रीय आय पचास रुपये हो गई। अब मान लेते हैं कि आज प्रोडक्शन हो रहा है, मान लो कि मैं बोल रहा हूँ आज पता है हमारे देश की जीडीपी मतलब वही बिस्किट वही है, हम पूरे मान रहे हैं कि पूरे देश में सिर्फ बिस्किट ही बनता है और बस वही है जीडीपी जो है। तो पहले पचास रुपये थी, मान लेते हैं दो हज़ार अठारह में, आज दो हज़ार तेईस हो रहा है, ठीक है, आज हमने बोला कि आज हमारी जीडीपी सौ रुपये है, खुश हो गए सब लोग, ओहो हो जीडीपी डबल कर गई, जीडीपी तो डबल कर गई। यही होता है गवर्नमेंट, हमारी कोई भी गवर्नमेंट हो ऐसे एक्सप्रेस करती है नॉमिनल टर्म्स में कि देखो देखो हमारी जीडीपी डबल कर गई, लेकिन एक्चुअल में बैक एंड में क्या हुआ, बैक एंड में ये हुआ है सर कि जो उसकी कीमत है ना बिस्किट के प्राइस की, वो दस रुपये हो गई है। तो यानी अभी भी अगर सौ रुपये है जीडीपी और दस दस रुपये प्राइस हो गई है बिस्किट की, यानी अभी भी दस ही पैकेट बनने होंगे, यानी कि कोई ज़्यादा को, कुछ नहीं इंक्रीज हुआ है, zero percent increase in GDP है, ज़ीरो परसेंट है, लेकिन दिख क्या रहा है कि डबल हो गई, डबल हो गई। तो इसको बोलते हैं नॉमिनल जीडीपी। नॉमिनल जीडीपी है कि not adjusted to inflation, not adjusted to inflation. मुद्रास्फीति पढ़ेंगे आगे, मुद्रास्फीति इन्फ्लेशन का मतलब होता है चीज़ों के प्राइस बढ़ जाना, दाम बढ़ जाए, तो दाम बढ़ गए इस वजह से जीडीपी इन्फ्लेटेड लग रही है, इन्फ्लेटेड लग रही है, बढ़ी हुई लग रही है, फूली हुई लग रही है। इन्फ्लेट का मतलब जैसे बलून में हवा भर दी, इन्फ्लेटेड बलून लग रहा है। तो अब क्या करो, अब अभी हम देखेंगे डिफ्लेट करेंगे इसको अभी कैसे, देखो तो रियल होती है which is adjusted to inflation, G D, real GDP क्या होती है? Which is adjusted to inflation. और जो रियल जीडीपी है ये एक बेस ईयर पे कैलकुलेट होती है। ये जो होती है ये करंट ईयर या फिर करंट प्राइसेस पे कैलकुलेट होती है। मतलब अगर मुझे रियल जीडीपी चाहिए ना, वास्तविक जीडीपी चाहिए, तो आज अगर जो दस रुपये का तुम्हारा प्रोडक्शन हो रहा है ना बिस्किट का पैकेट का, तो तुम एक बेस ईयर बना लो कि दो हज़ार बारह है मान लो तुम्हारा बेस ईयर, तो जो दो हज़ार बारह के प्राइस थे ना उसी के हिसाब से आज तुम अपने प्राइस को कैलकुलेट करो कि जो दो हज़ार बारह में प्राइस थे, मान लेते हैं कि दो हज़ार बारह में पाँच, अ, रुपये बिस्किट का पैकेट था, तो अगर तुमने दस बिस्किट का प्रोडक्शन किया तो आज भी पाँच से मल्टीप्लाई करो, आज के प्राइसेस से मत करो, मतलब कि करंट प्राइसेस से मत करो। करंट प्राइसेस से मल्टीप्लाई करोगे तो नॉमिनल जीडीपी मिल जाएगी। तुम्हें रियल जीडीपी चाहिए तो कोई बेस ईयर निर्धारित कर लो तो तुम्हें रियल जीडीपी मिल जाएगी। और अगर हम अगर भारत में बात करें तो अभी हमारा जो बेस ईयर चल रहा है फॉर कैलकुलेटिंग जीडीपी वो दो हज़ार ग्यारह बारह ही है, ठीक है। अभी आते हैं इन बाकी फैक्टर्स पे भी, लेकिन बिफोर that ये अभी मैंने बोला कि नॉमिनल वाले में जीडीपी डिफ्लेट कर गई, सॉरी इन्फ्लेट कर गई है ना, तो इसके लिए हम जीडीपी डिफ्लेटर का यूज़ कर लेते हैं। हिंदी में इसको बोलते हैं अपस्फीति कारक। जीडीपी डिफ्लेटर को इस तरह से एक्सप्रेस किया जाता है, nominal GDP upon real GDP into hundred. ये होता है अपस्फीति कारक जिसको बोलते हैं GDP deflator. Is that clear? ना हु कैलकुलेट्स जीडीपी? इसको कैलकुलेट कौन करता है इंडिया में? तो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है हमारा, जो कि मॉस्पी के अंडर आता है, वो इसको कैलकुलेट करने का काम करता है। ग्रीन जीडीपी की अगर बात करें, व्हाट इज ग्रीन जीडीपी? तो जीडीपी एडजस्टेड टू, ठीक है, GDP adjusted to environmental factors. Environmental factors मतलब क्या हुआ इसका? मतलब ये हुआ कि मान लेते हैं कि कुछ चीज़ का प्रोडक्शन हुआ और उसको प्रोडक्शन करने में हमारे एनवायरनमेंट को इतने रुपए का हार्म पहुंचा, उसको हटा दीजिए, तो जो जीडीपी निकल के आएगी वो ग्रीन जीडीपी कहलाएगी। और जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट क्या होती है? तो जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट तब निकालते हैं जब हम जीडीपी जो अभी हम निकाल रहे थे ना, जो जीडीपी वो मार्केट प्राइस पे जीडीपी थी। तो अगर आप जीडीपी एट मार्केट प्राइस में से सब्सिडी को जोड़ दोगे, सब्सिडीज जितनी मिल रही हैं उनको जोड़ दोगे और इनडायरेक्ट टैक्सेस को हटा दोगे, तो वो होगी आपकी GDP at factor cost. GDP at market prices में आपने सब्सिडीज को जोड़ा और इनडायरेक्ट टैक्सेस को घटा दिया, this called GDP at factor cost. अब आते हैं मेथड्स टू, और यहाँ पे एक चीज़ और है, एक सेकंड रुको जरा, कुछ और तो नहीं है, देख लेते हैं एक बार इसको। हम्म, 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 हम्म।
ठीक, अब आते हैं methods to calculate the national income. Again यहाँ जीडीपी नहीं होगा, ठीक है। Methods to calculate national income यानी राष्ट्रीय आय निकालने के जो डिफरेंट मेथड्स हैं उनको पढ़ते हैं। अभी क्या पढ़ रहे थे? अभी पढ़ रहे थे नेशनल इनकम को एक्सप्रेस करने के जो डिफरेंट तरीके थे, जीडीपी, जीएनपी, एनडीपी, एनएनपी, ये नेशनल इनकम को एक्सप्रेस करने के डिफरेंट तरीके थे। ये हैं, अब नेशनल इनकम को हम कैलकुलेट करेंगे, राष्ट्रीय जो आय है उसकी गणना करने के डिफरेंट तरीके देखेंगे अलग अलग। सबसे पहला हमारा तरीका होता है जिसको बोलते हैं वैल्यू एडेड मेथड। ये मेथड बोलता है कि जितने भी आपके किसी भी चीज़ को, जैसे मान लेते हैं प्रोड्यूस करने में, जैसे मान लेते हैं कि इसमें हम करते हैं क्या, आउटपुट माइनस इनपुट कर देते हैं, आउटपुट माइनस इनपुट। जैसे आपको समझाता हूँ, देखो हमारे डिफरेंट फैक्टर इनकम होते हैं, मतलब फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं किसी चीज़ के प्रोडक्शन में, जैसे कि लैंड होता है, लेबर होता है, ठीक है, कैपिटल होता है, ठीक है, एम और एंटरप्रेन्योरशिप, ये होते हैं डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। इनको हम बोलते हैं different factors of production, land, labour, capital, entrepreneurship. Spelling काफ़ी डिफिकल्ट होती है, एंटरप्रेन्योर ये फ्रेंच वर्ड है ना, एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है। तो ये डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक बर्गर प्रोड्यूस किया, तो कोई मैंने लैंड ले रखा होगा लीज पे, कुछ लेबर लगा रखा होगा, कुछ पैसा डाल रखा होगा उस पर्टिकुलर बिजनेस में, और मेरे खुद की जो मैं एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स को यूज़ कर रहा हूँ, जो मेरा खुद का प्रॉफिट है, उन सब चीज़ों को मैं जोड़ के तुम्हें बर्गर का प्राइस बताऊँगा, ठीक है। That is, that are called as कि वो किसी भी चीज़ का आउटपुट, ठीक है, आउटपुट, आउटपुट यानी मैं कितने में रिसीव कर रहा हूँ, बर्गर सौ रुपये में मिल रहा है, बट एक्चुअल में लागत कितनी, उसकी इनपुट कितनी है, तो इनपुट मान लेते हैं कि चालीस रुपए की है, बट ये जो different factors of cost of production है उनको मैंने जोड़ दिया इसमें, तो ये प्राइस बढ़ गई, इन्फ्लेट हो गई। तो इसको बोलते हैं वैल्यू एडेड मेथड। ये पहला तरीका है। तीन तरीके होते हैं वैल्यू एडेड मेथड, इसी को हम बोलते हैं production method. This is only known as your production method, इसी को हम प्रोडक्शन मेथड भी बोल देते हैं। Now coming on to the income method. Income method की अगर बात करें तो यहाँ पे भी हमारे कुछ फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़, ठीक है, यानी कि जो कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़ यानी कि जो भी एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनकी इनकम जोड़ लीजिए आप, ठीक है। आप मिक्स्ड इनकम जोड़ लीजिए। मिक्स्ड इनकम क्या होती है? मिक्स्ड इनकम होती है जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कोई गाना गाया, कोई गाना लिखा, तो गाने से मुझे रिकरिंग इनकम होती रहेगी, है ना। कोई भी मेरे गाने को यूज़ करेगा तो मुझे पैसा देता रहेगा, रॉयल्टी फ़ीस। अगर मैं कोई बुक पब्लिश करी तो वो देता रहेगा। मैंने कोई ज़मीन किराए पे उठा रखी है अपनी, तो उससे जो मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है वो मिक्स्ड इनकम के तहत आएगा, तो उन सबको जोड़ लीजिए। और बाकी ऑपरेटिंग सरप्लस को यहाँ पे जोड़ लीजिए, यानी कि जिसके कुछ बिजनेस वगैरह कर रहा है तो उसके अगर कुछ जो प्रॉफिट हो रहे हैं ऑपरेटिंग सरप्लस, ठीक है, जो भी कोई बिजनेस कर रहा है उसके जो प्रॉफिट वगैरह उन सबको जोड़ लीजिए। इन सबको जोड़ लेंगे तो आपको मिल जाएगी नेशनल इनकम। और ये मेथड ऑफ नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने को बोलते हैं इनकम मेथड, बिकॉज यहाँ पे आपने सबकी इनकम जोड़ ली, एम्प्लॉयज़ की इनकम जोड़ ली, और रॉयल्टी वगैरह से इनकी इनकम जोड़ ली, और ठीक है ये जो जिसको मिक्स्ड इनकम बोलते हैं, और जो बिजनेसेस हाउस ऑपरेट कर रहे हैं तो उनका ऑपरेटिंग सरप्लस जोड़ लिया, ये हो गया income method. Now coming on to the final and the very important method and that is known as expenditure method. व्यय विधि तरीका होता है ये। इसमें हम ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं C plus G plus I plus bracket में एक्स माइनस एम। एक्सपेंडिचर खर्चे खर्चे वाले साइड को देख लीजिए तो आपको नेशनल इनकम का एक तरीका मिल जाएगा, नेशनल इनकम की कैलकुलेट हो जाएगी। जैसे सी की अगर बात करें तो सी दिखाता है कंजम्पशन, यानी लोगों कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, मतलब लोगों ने कितना खर्चा किया, कितना खर्चा, कितना उपभोग किया। जैसे कि मान लेते हैं कि अगर मैं जा रहा हूँ, मैं घड़ी खरीद रहा हूँ, मैं कुछ गेहूँ खरीद रहा हूँ, मैं चावल खरीद रहा हूँ, मैं जाने क्या क्या खरीद रहा हूँ, तो मैं कंजम्पशन में जो एक्सपेंडिचर कर रहा हूँ, जो मैं उपभोग कर रहा हूँ, जो कंज्यूम कर रहा हूँ चीज़, वो सारा ले लो। गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर जोड़ लो, गवर्नमेंट भी कुछ खर्चे कर रही होगी लोगों के लिए, या फिर रोड वोड बनाने में जो भी सारे खर्चे कर रही है उसको इसको जोड़ लीजिए। देश में इन, देश में इन्वेस्टमेंट हो रही होगी, देश में कुछ इन्वेस्टमेंट हो रही होगी, है ना, उसको जोड़ लीजिए। प्लस ये है एक्स माइनस एम, यहाँ पे एक्स का मतलब है एक्सपोर्ट, ध्यान रखना एक्सपोर्ट, और एम का मतलब है इम्पोर्ट, आई का मतलब इम्पोर्ट नहीं है, ध्यान रखना। इस तरह से सी जी एल ट्वेंटी ट्वेंटी टू में टीयर वन में क्वेश्चन पूछ लिया था, यहाँ पे इन इंपोर्ट किसका मतलब है, तो आई उसने फॉर्मूला दे दिया था और पूछ लिया था इंपोर्ट क्या है, यहाँ पे आई नहीं होता है, एम होता है import. I hope this is clear. Expenditure method है। कुछ क्वेश्चन जल्दी से करिए एंड then हम आएंगे पर कैपिटा इनकम क्या होती है एंड अदर जो हमारी पर्सनल इनकम है सारी चीज़ें क्या होती हैं। If you deduct depreciation from G N P the measure aggregate income what we obtain is called as. अगर हम ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट से डेप्रिसिएशन को घटा दें तो हमें क्या मिल जाएगा बताइए भाई। ग्रॉस से हम घटाएंगे डेप्रिसिएशन को, मूल्यह्रास को, तो नेट मिलेगा, ग्रॉस का नेट हो जाएगा, simple. Which of the following is not a feature of national income. इनमें से क्या नेशनल इनकम का, राष्ट्रीय आय का फीचर नहीं है, ये आपसे पूछा है नेशनल इनकम का। It is a macro economic concept, yes it is macro economic concept है। It is a flow concept, it is always expressed with reference to the financial year, बिल्कुल फाइनेंशियल ईयर, और ये भी फ्लो कॉन्सेप्ट होता है। फ्लो कॉन्सेप्ट क्या होता है, स्टॉक कॉन्सेप्ट क्या होता है, वही पढ़ेंगे, ठीक है। It is included, it is included only in intermediate goods, बिल्कुल गलत है। इंटरमीडिएट गुड का इसमें इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल नहीं होता है, बिल्कुल सही है सभी का। सृष्टि, तूफान का देवता, लैविश, नैतिक, अंजलि, शिवांगी, सबका सही है, ठीक है। तो इंटरमीडिएट गुड का इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है, क्योंकि अगर हमने इंटरमीडिएट गुड की वो कर ली, कैलकुलेशन कर ली, तो यहाँ पे डबल काउंटिंग हो जाएगी। एक बार मैं देख लेता हूँ, डबल काउंटिंग का नहीं है, एक सेकेंड, चलो यहीं पे बता देता हूँ मैं कि यहाँ पे अगर हमने वो कर लिया तो डबल काउंटिंग की दिक्कत आ जाएगी। डबल काउंटिंग क्या होती है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि एक फ़ोन है, यहाँ पे मैं आपको एक और कुछ एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, या फिर चलो इंटरमीडिएट गुड का एग्जांपल ले लेते हैं।
चलो तो मान लेते हैं मान लेते हैं मान लेते हैं मान लेते हैं कि कोई एक बिस्किट है, कोई एक बिस्किट बना, बिस्किट में फ्रेगरेंस के लिए कुछ ईस्टर ऐड किया, कुछ भी चीज़ फ्रेगरेंट ऐड किया बिस्किट में ताकि तो थोड़ा सा फ्रेगरेंस आए। जब वो फ्रेगरेंस बना होगा तो उसकी वैल्यू जोड़ लिया था हमने, जोड़ लिया था कि हाँ ये ये फ्रेगरेंस बना इतनी इकोनॉमी में, जोड़ लिया उसका, ठीक है। अब जब हम बिस्किट में जोड़, बिस्किट में जो फ्रेगरेंस ऐड हुआ फिर से उसकी प्राइस ऐड कर लेंगे तो दोबारा दो बार काउंटिंग नहीं हो जाएगी उसकी, तो ये डबल काउंटिंग वैसे नहीं करते हैं। ऐसे ही जो मान लेते हैं सेकंड हैंड हमारा कोई गुड है, सेकंड हैंड गुड जैसे मैंने मोबाइल फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन मैंने मान लेते हैं चालीस हज़ार का लिया, फिर इसको चालीस, जब मैंने चालीस हज़ार का लिया, ठीक है, तो चालीस हज़ार जोड़ लिया गया। अब मैं फिर से किसी को बेच रहा हूँ, किसी मान लो बीस हज़ार में, तो फिर से क्या बीस हज़ार जोड़ा जाएगा ना, डबल काउंटिंग हो जाएगी। ये चीज़ ध्यान रखना। और एक चीज़ ध्यान रखना कि जीडीपी कैलकुलेट करते वक्त, ठीक है, जीडीपी कैलकुलेट करते वक्त जो हमारे मम्मी वगैरह, मम्मी लोग होते हैं कि जो हाउस होल्ड इनकम है उसको इंक्लूड नहीं किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे चीज़ ध्यान रखना, या तो इनकम मेथड में लिख देता हूँ, household income is not included, household income not included, इसमें इंक्लूड नहीं होती है। जो भी मम्मी लोग हमारी काम कर रही हैं बेचारी, मतलब काम करती हैं दिन भर, ऊपर से जीडीपी में कैलकुलेट नहीं होता। The value of GDP at the current prevailing prices is called as current prices. Current prices पे तो भाई आपकी होती है नॉमिनल वाली, और बेस ईयर पे होती है रियल जीडीपी, ठीक है, जब हम कोई बेस ईयर लेके चलते हैं, ठीक। अच्छा, कमेंट में ये बताइए जल्दी से, सबसे पहले जीडीपी का कॉन्सेप्ट दिया किसने था, किस इकोनॉमिस्ट ने दिया था ये कॉन्सेप्ट, बताइए। Dash measures the aggregate production of final goods and services taking place within the domestic economy during a year. क्या होगा answer? Gross domestic product, GDP, option number B. अगला क्वेश्चन है fifth, personal disposable income can be defined as. अब आते हैं पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम क्या होती है चीज़। देखिए तो सबसे पहले यहीं यहीं पे आपको लिखवा देता हूँ what is personal income. Personal income क्या है? पर्सनल इनकम है जो मेरी पर्सनल इनकम है, नहीं total income of an individual, इसको मैं बोल सकता हूँ मेरी व्यक्तिगत आय, इसको हिंदी में बोला जा सकता है व्यक्तिगत आय। Total income of an individual earned from, ठीक है, earned from all the sources, from all the sources before tax, tax से पहले जो भी आपकी पूरी इनकम है उसको पर्सनल इनकम बोलेंगे। मान लेते हैं मान लेते हैं कि आपकी एसएससी में जॉब लग गई, सीजीएल में आपकी जॉब लग गई, आपकी इनकम है सत्तर हज़ार रुपये, आपका मन अभी इतने में भरा नहीं, आपको लगा आपने क्या किया है, आप इन्फ्लुएंसर बन गए, है ना। <laughs> आपने क्या किया, आपका जब सिलेक्शन हुआ तो आपने उसका वीडियो बना लिया, क्योंकि आपको पता था इसका पोटेंशियल बहुत है, <laughs> क्योंकि आपने देख रखी हैं चीज़ें, ठीक है, तो आपने बना लिया।
और वो वीडियो हिट हो गया। अब जब वो वीडियो हिट हो गया तो आपको लगा हम्म यूज़ करते हैं इसका कुछ। तो फिर आपने क्या किया कि आपने जो व्लॉगिंग चालू कर दी कि आज देखो गाइस, आज मेरा रूम ये मिला है, आज मेरा रूम में ये, आज मेरे रूम में वो, आज मेरा पहला दिन था, आज मेरा दूसरा दिन था, आज मेरा तीसरा दिन है, देखो कितनी मस्त ज़िंदगी मेरी कट रही है। तो ये सब तरह की आपने व्लॉगिंग चालू कर दी। उससे अब आपको यूट्यूब की इनकम होने लगी, मान लेते हैं बीस हज़ार रुपये, ठीक है, बीस हज़ार रुपये। फिर कुछ बुक्स वाले आया, कुछ टेस्ट सीरीज़ वाले आए कि ये कोड लगाइए और हमारा टेस्ट सीरीज़ <laughs> का प्रमोशन करिए, ठीक है। तो उससे प्रमोशन से मान लेते हैं आपको दस हज़ार की इनकम होने लगी। तो सारी इनकम आपकी जोड़ जाएगा। और मान लेते हैं कि ठीक है, इतनी मान लेते हैं, ठीक है। तो नाइन्टी थाउजेंड जो आपकी इनकम हुई है, इसको हम बोलेंगे आपकी personal income, but this is not same as personal disposable income. Personal income तो ये आपकी हो गई जो पूरी आपकी इनकम है, लेकिन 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 अभी एक चीज़ मैं, अगर इसमें से मैं टैक्स को हटा दूँ, ठीक है, मैं फिर से इस पे आऊँगा, अगर मैं इसमें से टैक्स को हटा दूँ, टैक्स नॉन टैक्स जितने भी पेमेंट हैं जो आपको करनी है वो मैं हटा दूंगा, तो वो आपकी रहेगी personal disposable income. Personal disposable income वो होती है income finally left after use, not, नहीं इसको ऐसे नहीं बोलेंगे, income, income after all deductions, सारे जब डिडक्शन करने के बाद आपके यूज़ के लिए जो इनकम बची है that is called as personal disposable income, ठीक है। जैसे कि गवर्नमेंट उसमें टैक्स काट लेगी आपका, जो भी आपने इनकम ऐड वो किया है तो वो हटा दो, कुछ और आपको पेमेंट करनी है तो वो सारे आप जब हटा दोगे तो वो कहलाएगी पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम। अब यहाँ पे एक मान लेते हैं, अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन आता है कि पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम निकालनी है नेशनल इनकम से, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख लिया नेशनल, सॉरी पर्सनल इनकम निकालनी नेशनल इनकम से, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा, इंपॉर्टेंट है, आता है, ठीक है। पर्सनल इनकम अगर मुझे निकालनी नेशनल इनकम से, तो यहाँ पे मैं करूँगा इनकम नॉट अर्नड, चलो मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है, income not earned but received, या फिर income received but not earned, वही कोई सेम चीज़ है, income received but not earned, ठीक है, बट रिसीव्ड, इसको इस तरह से नहीं अच्छा लगेगा, इसको इसी तरह से लिखते हैं, income received but not earned, income received but not earned, ठीक है, इसको आप जोड़ेंगे, प्लस करेंगे, minus income Earned but not received, but not received, इसको हम पर्सनल इनकम में नहीं जोड़ेंगे। जैसे कि अब ये फॉर्मूला अलग-अलग तरह से एक्सप्रेस किया जा सकता है। जैसे कि, अ, आपने, अ, कुछ पैसा कमाया, गवर्नमेंट ने पीएफ में काट लिया आपका, ठीक है, प्रोविडेंट फंड में काट लिया, या फिर इसके अलावा आपने जो भी आपके पास पैसा आ रहा था उसको आप इन्वेस्ट भी कर रहे थे कहीं पे, किसी का कंपनी का स्टॉक ले रखे थे आप, शेयर ले रखे थे, ठीक है, तो उसमें आपका जो प्रॉफिट आया था वो अभी कंपनी ने आपको दिया नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आपकी अर्निंग है, आपने अर्न किया बट अभी अब तक आपको रिसीव नहीं हुआ, रिसीव नहीं हुआ है तो उसको हटा दीजिए आप नेशनल इनकम से। और वो चीज़ जो आपने अर्न नहीं करी है लेकिन आपको मिली है, जैसे ट्रांसफ़र पेमेंट, सरकार जैसे कि लाडली बहना योजना चल रही है एमपी में, हज़ार रुपये सबको मिल रहे हैं, हर विमेन को मिल रहे हैं अठारह से पचास के बीच में आई थिंक, ठीक है, तो वो एक ट्रांसफ़र पेमेंट है। तो क्या वो लोग अर्न कर रहे हैं ना? अर्न नहीं कर रहे हैं, वो कमा नहीं रहे हैं उसको, उसके लिए मेहनत कुछ नहीं कर रहे हैं, बस वो ट्रांसफ़र गवर्नमेंट की तरफ से आ रहा है, उनको मिल रहा है। तो ये ट्रांसफ़र पेमेंट आप इसमें जोड़ेंगे लेकिन हटा देंगे। इसमें अगर मैं इसका एग्जाम्पल दे दूँ तो undistributed profits, undistributed distributed profits, ठीक। आगे आए, क्वेश्चन हो गए चौथा पांचवा। अब आते हैं बजट एंड टैक्सेशन। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं आता कि एक बार कंफर्म करेंगे? एनीवन, एनी प्रॉब्लम, कोई डाउट? हाँ, हमारे मामा जी की बहना है ना। सर वीडियो को प्राइवेट मत करना प्रदीप। नहीं, अब तो प्राइवेट होगा, आज तो वीडियो प्राइवेट हो के रहेगा चाहे कुछ भी हो जाए। नहीं है, ओके ओके, ठीक ठीक ठीक। पर्सनल डिस्पोजेबल, फिर से पर्सनल डिस्पोजेबल का मतलब क्या है? जैसे कि तुमको जो इनकम मिली उसमें से गवर्नमेंट जो टैक्स काट लेगी, जो तुम्हारे फाइनली हाथ में बची यूज़ के लिए, वो है पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम, ठीक है। चलो लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन का आंसर नहीं बताया क्या? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर पर्सनल इनकम चाहिए, ठीक है। तो प-, पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम तो सब हटा, हटा दो। अरे यार यहाँ पे मतलब दोनों ही सेम है, चलो यहाँ प्लस कर लो, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा। चलो अभी आते हैं बजट एंड टैक्सेशन पढ़ते हैं। तो जो, अ, हमारी गवर्नमेंट अर्न करती है ना, उसके दो पॉकेट हैं, जैसे हमारे जेब में दो पॉकेट होती हैं, एक लेफ्ट साइड एक राइट साइड। वैसे गवर्नमेंट जो अर्न करती है, पूरी कमाई वमाई करती है, जैसे टैक्स लगाती है, ठीक है, तुम्हारा टोल का पैसा कटता है, बहुत सारे पैसे कटते हैं तुम्हारे, ठीक है। तुमने कुछ अर्न किया, जैसे तुमने जैसे कोई, तुम गए उसको पिज़्ज़ा खिलाने, ठीक है, मतलब अपने दोस्त को पिज़्ज़ा खिलाने, तो तुमने उस पिज़्ज़ा में जीएसटी दिया होगा, तुम्हें पता नहीं चला लेकिन तुमने दे दिया है, तो वो भी गवर्नमेंट को जाता है। तो सारी चीज़ें जो हैं ये गवर्नमेंट के दो पॉकेट में जाती हैं। एक पॉकेट का नाम है रेवेन्यू पॉकेट और दूसरी पॉकेट है कैपिटल पॉकेट। रेवेन्यू को बोलते हैं राजस्व, कैपिटल को बोलते हैं पूंजी खाता। अब आप बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि कौन रेवेन्यू कौन कैपिटल में, लेकिन अब कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। दो पॉकेट हैं, इमेजिन करिए, ये है गवर्नमेंट की रेवेन्यू यानी राजस्व वाली पॉकेट, ठीक है, रेवेन्यू पॉकेट, और ये है कैपिटल यानी पूंजी वाली पॉकेट। ध्यान समझिएगा, बस एक चीज़ मैं बोल रहा हूँ और हर चीज़ आप बताएंगे, ठीक है। आपने इस तरह के क्वेश्चन देखे होंगे, अगर थोड़ा सा भी इकोनॉमिक्स आपने पेपर कुछ दिया होगा, ठीक है, कोई भी एसएससी का, फिर थोड़ा बहुत आप अवेयर होंगे तो आपको पता है कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्वेश्चन आता ही आता है इससे, ठीक है, क्वेश्चन इससे आता ही आता है। ये चीज़ किस में रखें, रेवेन्यू में कि कैपिटल में? कन्फ्यूज़न भी बहुत बड़ा रहता है आपको, लेकिन अब कन्फ्यूज़न नहीं होगा। कैसे? ये वो पॉकेट है, अभी मैं सिर्फ एक फैक्ट आपको एक पैरामीटर दे रहा हूँ ये चीज़ डिसाइड करने का कि कौन सी चीज़ किस में जाएगी। तो अगर ये वाली जो पॉकेट है इसमें रोज़मर्रा की चीज़ें आती हैं जो अक्सर होती रहती हैं, जैसे आप रेवेन्यू और कैपिटल भूल जाइए, मैंने आपसे बोला, ठीक है, मैंने आपसे बोला आपकी ये लेफ्ट पॉकेट है, ठीक है, ये आपकी राइट पॉकेट है, और मैंने आपको ये बोला कि जो भी बहुत जल्दी जल्दी होते चिल्लर विल्लर है ना, कि मतलब जैसे तुरंत कहीं गए, खाना पीना है तो तुरंत पैसे निकाल के दे दिया, तो जो तुरंत वाले काम है, तुरंत मतलब जो अक्सर होते रहते हैं, फ्रीक्वेंट जो पेमेंट आपको करनी है, ठीक है, कभी आज करनी कभी कल करनी, इस तरह की जो पेमेंट है वो लेफ्ट वाली से करना। राइट वाली से जो कभी कभी आपको करना होता हो, कभी कभी मतलब कि कभी ज़रूरत पड़ गई, तो इसमें मतलब थोड़ा सा मोटे नोट रखना, पाँच सौ हज़ार के, मतलब दो हज़ार के, इन सब के नोट रखना। अभी तो दो हज़ार के नहीं है लेकिन ठीक है पाँच सौ के रखना आप, ठीक है। क्यों रखना? ताकि जो बड़ी वाली पेमेंट है जो कभी कभी करनी होती है, जैसे मान लो कि कुछ ज़रूरत पड़ गई, ऐसे किसी को किसी से आ, किसी को लोन देना पड़ गया या फिर किसी से लोन लेना पड़ गया, लोगे भी कभी कभी वाली पेमेंट इसी से और दोगे भी कभी कभी पेमेंट वाली इधर से। इसमें भी कभी कभी जो फ्रीक्वेंटली यानी कि हमेशा जो बहुत अक्सर लेते रहते हो वो लोगे भी इसी में और दोगे भी इसी से, ठीक। अब मैं बोलता हूँ तुमसे, ठीक है, कि तुमने एग्जाम्पल तो कुछ और आ रहा था, तुम मान लेते तुम चाय पी रहे हो, ठीक है, तो तुम जो चाय पी रहे हो, ठीक है, तुम गए और तुमने चाय पी, चाय पी के पैसे तुम किससे दोगे, लेफ्ट से कि राइट से, बताओ जल्दी से। लेफ्ट से। तुम्हारा तुम्हारा दोस्त आया उधारी मांगने आया, तुम्हारा दोस्त आया उधारी मांगने आया, लोन मांगने आया, लोन दे दो, किससे दोगे, इससे दोगे किससे दोगे, इससे दोगे। क्यों? क्योंकि तुम रोज रोज तो उधार देते नहीं हो। अच्छा तुमको भी चाहिए, आओ लो लो, अच्छा तुमको भी चाहिए, लो तुम भी ले लो। रोज रोज तो उधार कोई मांगने आता नहीं है, मांगने तो आ सकते हैं लेकिन कोई देता नहीं ना, तो लोन वाला इसमें चला जाएगा, ठीक है।
सिंपल है। आपको मान लेते हैं कि जो पॉकेट मनी मिली, वो पॉकेट मनी किसमें जाएगी आपकी? तो पॉकेट मनी मान लेते हैं हर महीने आपको मिलती रहती है, मिलती रहती है, तो वो आपकी लेफ्ट पॉकेट में जाएगी, ठीक है। इसी तरह जो हमारे गवर्नमेंट होते हैं उसको उसके डिफरेंट प्राप्तियाँ होती हैं, यानी रेसीट्स होती हैं, यानी उसके अकाउंट में आती हैं चीज़ें, और कुछ होते हैं एक्सपेंडिचर यानी खर्चे होते हैं जो उसके में जाते हैं, ठीक है। तो इस जो आता है उसको हम रेसीट बोल देते हैं, हिंदी में प्राप्तियाँ बोल देते हैं, जो जाता है उसको एक्सपेंडिचर यानी कि व्यय या फिर खर्चा बोल देते हैं। इसी तरह जो कैपिटल वाले में आता है उसको कैपिटल रेसीट बोल देते हैं, और जो कैपिटल से जाता है उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर बोल देते हैं। अब मैं आपसे बोलता हूँ, गवर्नमेंट जो टोल से पैसा कमा रही है, गवर्नमेंट जो टैक्स से पैसा कमा रही है, वो किस में रखेंगे आप, रेवेन्यू में कि कैपिटल में? रेवेन्यू में कि कैपिटल में? वो मैं रेवेन्यू में रखूँगा। क्यों? क्योंकि टोल का जो पैसा है, अब टोल जब आप देखो तो रोज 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 ही हर कोई टोल की पेमेंट कर रहा है। कितना टोल का पेमेंट होता होगा, टोल का, टैक्स का पेमेंट अगर बात करें जैसे जीएसटी वगैरह है, हर महीने गवर्नमेंट कैलकुलेट करती है, तो ये रोज़मर्रा का है। तो ये जो भी चीज़ें हैं वो आपकी रेवेन्यू वाले साइड में जाएंगे, क्योंकि ये इनकम है इसलिए रेसीट में जाएगी, ठीक है। तो गवर्नमेंट को जितनी भी, ठीक है, टैक्स से कमाई होती है या फिर नॉन टैक्स से कमाई होती है, अभी हम देखेंगे नॉन टैक्स वाले साइड में क्या आएगा, इसमें आएंगी, ठीक है। लेकिन मान लेते हैं गवर्नमेंट ने किसी से लोन लिया, गवर्नमेंट ने किसी कंट्री से लोन ले लिया, हमारी हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने, तो वो किस में आप रखेंगे? तो लोन तो रोज़ तो लेता नहीं हमारे कंट्री, तो लोन आप रखेंगे रिसीट साइड में। लोन जो है आप इसमें रखेंगे, किसमें? कैपिटल साइड में रखेंगे। लेकिन क्योंकि रिसीट है यानी कि ले रहे हैं और वो एक इनकम की तरह दिख रही है, तो उसको हम कैपिटल रिसीट में, रिसीट साइड में रखेंगे। सिमिलरली अगर लोन दे रहे हैं तो वो भी कैपिटल में ही आएगा, लेकिन क्योंकि दे रहे हैं वो खर्चा हो रहा है तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर में आएगा, खर्चे में आएगा, ठीक है। अब मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछता हूँ कि गवर्नमेंट ने कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाया, जल्दी से बताइए, आप ही बताएंगे, बिकॉज अगर आप पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो फिर आपको ही समझना है, फिर आप समझ नहीं पाएंगे। बताइए जल्दी से, अगर गवर्नमेंट को कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, कोई मान लेते हैं पीएसयू डेवलप करना है, फिर रोड डेवलप करना है, इस तरह का कोई चीज़ डेवलप करना है, तो किस में रखेंगे आप? तो वो रखा जाएगा कैपिटल साइड में, वो आपका कैपिटल में रखा जाएगा। अब क्योंकि वो खर्चा हो रहा है तो एक्सपेंडिचर में रख दो, इंफ्रास्ट्रक्चर का जो डेवलपमेंट हो रहा है। लेकिन उस इंफ्रास्ट्रक्चर का जो मेंटेनेंस है, मेंटेनेंस में जो खर्चा आ रहा है वो इसमें रेवेन्यू में आएगा, क्योंकि मेंटेनेंस तो अक्सर होता रहता है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं गवर्नमेंट ने कोई ब्रिज बनवाया, तो ब्रिज रोज़ तो बनवाती नहीं है, कभी कभी, लेकिन उस ब्रिज का मेंटेनेंस हर साल करवाना पड़ता रहता है, तो इसलिए वो उसको हम एक्सपेंडिचर साइड में रखेंगे, अगर मेंटेनेंस की अगर हम बात करेंगे तो, ठीक है। तो रिसीट का मतलब क्या होता है? इनकम प्राप्ति जो मिल रही है। एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है? खर्चा। रेवेन्यू साइड में वो रखेंगे जो अक्सर खर्चे हो रहे हैं, कैपिटल में वो रखेंगे जो कभी कभी हो रहे हैं। पहले चीज़ को ये पहला पैरामीटर दिया, दूसरा भी मैं आपको दूंगा, लेकिन ये चीज़ समझिए, ठीक है। तो जो भी गवर्नमेंट को टैक्स का पैसा आता है, टैक्स भी दो तरह के हो सकते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष, वो अभी देखेंगे, टैक्स वाला सेक्शन आगे आएगा उसमें देखेंगे।
ठीक है। नॉन टैक्स में अगर बात करें, जैसे कि कुछ भी हो रहा है, चालान कट रहा है आपका, टोल का पैसा है, ये सारा पैसा नॉन टैक्स, टैक्स नहीं होता, ये टैक्स थोड़ी ना ये, लेकिन है तो गवर्नमेंट को प्राप्ति हो रही है ना, रिसीट हो रही है, और क्योंकि ये प्राप्ति अक्सर होती रहती है तो इसलिए रेवेन्यू वाले में जाएगा। एक्सपेंडिचर में अगर बात करें, स-, मा-, बताओ मुझे जल्दी से कि जो आप गवर्नमेंट जॉब में जाओगे, जो गवर्नमेंट सैलरी पेंशन सबको देती रहती है, वो किस में रखोगे, रेवेन्यू में कि कैपिटल में? भाई ये तो हर महीने देनी पड़ती है सैलरी, तो इसलिए जो भी सैलरी हो गई, वेजेस हो गए, ये सब, पेंशन हो गई, ये सब रखे जाएंगे क्योंकि एक्सपेंडिचर हैं, खर्चे हैं, क्योंकि हर महीने खर्चे हैं, तो रेवेन्यू वाले में। ठीक, अब एक है यहाँ पे ग्रांट। ग्रांट का मतलब होता है ट्रांसफ़र, इसको ट्रांसफ़र पेमेंट भी बोल सकते हैं, ठीक है, मतलब अनुमोदन। अनुमोदन मतलब होता है कि एक ऐसा, जैसे कि आप मेरे पास पैस-, अ, पैसे लेने आए तो मैंने आपको दस हज़ार रुपये दे दिए, अगर मैंने आपको दिए कि, अ, इस, अ, शर्त पे पैसे दिए कि लौटाने होंगे तुमको और हर महीने तुमको इतना ब्याज देना होगा उस पर्टिकुलर लोन पे, हर महीने लोन पे ब्याज देना होगा। अब यहीं से मैं तुमसे एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ कि ब्याज को किस में रखोगे, इंटरेस्ट को किस में रखोगे, इंटरेस्ट को किस में रखोगे? तो इंटरेस्ट को रखेंगे रेवेन्यू वाले में। इंटरेस्ट अगर दे रहे हैं तो एक्सपेंडिचर, मान लो किसी से लोन लिए थे अब इंटरेस्ट दे रहे हैं तो एक्सपेंडिचर में, और मान लो कि किसी से लोन लिए थे, किसी से लोन, आ, सॉरी, किसी से लोन, किसी को लोन दिए थे तो उस लोन में जो हमें इंटरेस्ट की जो कमाई हो रही है ब्याज की, वो रिसीट में आएगा। क्यों? लोन देना और लेना कैपिटल में जाएगा, बट उसमें जो ब्याज मिल रहा है वो रेवेन्यू में। क्यों? क्योंकि लोन तो भाई एक ही टाइम कभी देते हैं ना, जैसे मान लो कि दो तीन, मान लो कि मैंने आज लोन दे दिया, अब ऐसे तो है नहीं हर महीने लोन देता हूँ, लेकिन उस पर जो ब्याज आएगा वो तो हर महीने आएगा ना, वो तो हर महीने आएगा। तो ध्यान रखना कि इसमें जो इंटरेस्ट, इंटरेस्ट अर्न्ड वो आपका रेवेन्यू इसी सा-, इस रेवेन्यू रिसीट में आएगा, और इंटरेस्ट जो गिवन है, इंटरेस्ट गिवन वो आपका एक्सपेंडिचर साइड में आएगा, क्योंकि इंटरेस्ट तो हम हर महीने देते हैं ना। लोन का जो रीपेमेंट करेंगे, लोन जो देंगे वो भी एक बार लोन चुकता, एक बार जैसे लोन लिया था तो वैसे एक बार ही लोन दे के उसको चुकता कर देंगे, लेकिन इंटरेस्ट हर महीने। अब यहाँ पे हम बात कर, कर रहे थे ग्रांट की, अनुमोदन की। तो एक केस तो ये कि आप मेरे पास पैसे लेने आए, मैंने आपको बोला कि पैसा लौटाना होगा और इतने ब्याज पे तुम्हें हर महीने मेरे को पेमेंट करनी होगी। लेकिन दूसरा केस में मैंने बोला कि लो बेटा दस हज़ार रुपये ले जाओ, तुम्हें लौटाने की ज़रूरत नहीं है और ना ही तुम्हें कुछ ब्याज देने की ज़रूरत है, मेरी तरफ से तुम्हारे भे-, भेंट है, फिर मेरी तरफ से तुम्हारे लिए अनुमोदन है तुम्हारी पढ़ाई के लिए, ठीक है, बस तुम पढ़ाई करो। तो ये ग्रांट हो गया। ये जो ग्रांट है ना, ये आएगा रेवेन्यू वाले में, ध्यान रखना। जो ग्रांट है, अब मुझे अलग अलग दोनों को लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर ग्रांट लिया तो रेसी रेवेन्यू रिसीट, ग्रांट दिया तो ग्रा-, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, बात खत्म।
तो बस ये ध्यान रखना है कि जो ग्रांट होता है, जो अनुमोदन होता है, जैसे मान लो तो हमारा भारत देश है, वो डिफरेंट राज्यों को देता रहता है कि भाई छत्तीसगढ़ ने मांग लिया, हमारे अट्ठाईस राज्य हैं, ठीक है। तो इसे ध्यान रखो कि कोई ना कोई तो आता ही रहता है, कभी छत्तीसगढ़ आ गया, कभी केरल आ गया, कभी यूपी आ गया, कभी एमपी आ गया, कभी बिहार आ गया कि हमें भी ग्रांट दे दो, हमें भी ग्रांट दे दो, ठीक है। तो वो आपका रेवेन्यू साइड में आएगा। Is that clear? अब यहाँ पे आपको दूसरा पैरामीटर देता हूँ, एंड the parameter is कि जो कैपिटल वाला होता है ना, कैपिटल एक्सपेंडिचर, इसमें आपका जो एसेट है बढ़ता है या लाइबिलिटी कम होती है, देनदारी कम होती है। एसेट और लाइबिलिटी क्या होती है वो पहले समझ लो। एसेट होता है कि जैसे मैंने आप अपने मान लेते हैं एक बुक ली, आपने एक बुक ली, ठीक है, अपने पढ़ाई करने के लिए आपने बुक ली, वो आपकी एसेट हुई। क्यों? क्योंकि अभी तो आपको खर्चा की तरह लग रहा है कि यार देखो तीन सौ रुपये की किताब ले ली, लेकिन उस बुक से जो आप नॉलेज गेन करेंगे, फिर उसको जो इम्प्लीमेंट करेंगे, उससे जो पैसा कमाएंगे, है कि नहीं, जो आपने मान लेते हैं बुक ली, आपने गवर्नमेंट जॉब क्रैक किया, अब जो आपकी इनकम होगी वो उसी बुक की वजह से तो हो रही है। तो ये एसेट होती है चीज़ें, बुक हो गई हमारी, या फिर कोई भी चीज़ जो हमें अभी तो हमें लग रहा है कि ठीक है इसमें हमने पैसा डाल दिया, लेकिन वो बाद में हमें पेमेंट करते रहते हैं। जैसे मैंने मान लो किसी को लोन दे दिया, मैंने किसी को पैसा उधार पे दे दिया, तो लोन तो मैंने दे दिया, मेरे अकाउंट से दिखेगा देखो एक लाख रुपए गया, लेकिन मुझे ही पता है कि वो एक तो चुकता होगा कभी ना कभी, प्लस उसमें ब्याज भी मुझे मिलता रहेगा, है कि नहीं। लेकिन अगर मैं वहीं बात करूँ लाइबिलिटी की, तो जैसे तुमने एक बाइक ले ली, तुमने एक बाइक ले ली, ठीक है, ये भी तुम्हारा एक्सपेंडिचर, ये भी एक्सपेंडिचर था, ये भी एक्सपेंडिचर था, बुक भी और बाइक भी। अब बाइक क्या है, बाइक में पेट्रोल डलाने का खर्चा अलग है, बाइक की कीमत शोरूम से निकालते घट गई है, उसकी और कीमत घटती जाएगी, अब पता चला हो सकता है उसमें तुम्हारी हड्डी पसली भी टूट सकती है बाइक में, तो तो इसमें क्या ही तुम्हारे लिए लाइबिलिटी बनती जा रही है। तुमने वो बाइक खरीदी, उससे तुम्हारे पेट्रोल डलाने का जो खर्चा और बढ़ते गया वो तुम्हारी लाइबिलिटी है। तो जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है उसमें या तो एसेट बढ़ता है या लाइबिलिटी कम होती है। मैंने लोन दिया किसी को, मेरा एसेट बढ़ा, क्यों? क्योंकि मेरा एक सोर्स ऑफ इनकम जनरेट हो गया, अब मेरे को इंटरेस्ट मिलेगा उस लोन पे। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया मैंने, स्कूल डेवलप किया, रोड डेवलप किया, अभी तो दिख रहा है खर्चा, लेकिन उससे इनकम भी तो होगा। उस रोड में मैं टोल बनाऊंगा, टोल से पैसा कमाऊंगा, गवर्नमेंट के दिमाग में ही चलता है, ठीक है। पीएसयू मान लो डेवलप किया तो पीएसयू में किसी चीज़ का प्रोडक्शन होगा, वो चीज़ सेल करेगी गवर्नमेंट, उसको कमाई होगी, तो अभी तो दिख रहा है वो, लेकिन वो एसेट है। या फिर लाइबिलिटी कम होती कैसे? अगर मान लेते हैं गवर्नमेंट ने यहाँ पे लोन का सॉरी रीपेमेंट किया, ठीक है, लोन का, ओके, तो ये एक्सपेंडिचर मतलब लोन दिया है, ठीक है, और मान लेते हैं कि लोन किसी को दिया तो खर्चा दिख रहा है, ठीक है, और अगर मान लेते हैं कि कुछ ऐसा लोन का जो पहले लोन लिया था उसका रीपेमेंट कर दिया, मतलब गवर्नमेंट ने किसी से लोन लिया था अब उसको दे दिया, तो वो लोन जो लिया था वो उसकी लाइबिलिटी थी, लोन लिया था वो कैपिटल रिसीट साइड से ली, आ, मतलब लिया था, लेकिन अब वो लोन का जो रीपेमेंट किया तो उससे मेरी लाइबिलिटी देनदारी कम हो गई ना, जो मेरे ऊपर बोझ बना हुआ था वो लोन कम हो गया, उसको बोलेंगे एक्सपेंडिचर, ठीक है। और जो कैपिटल रेसीट में क्या होता है, इसका उल्टा होता है, इसका उल्टा होता है, इसमें लाइबिलिटी क्रिएट होती है, लाइबिलिटी क्रिएट होती है और एसेट कम हो जाता है। लाइबिलिटी कैसे क्रिएट हुई, जो मैंने लोन ले लिया तो कैपिटल साइड में जाता है, कैपिटल रेसीट में जाएगा, तो इस वजह से वो मेरी देनदारी बढ़ गई। क्लियर है? क्लियर है यहाँ तक सभी को कि नहीं? और रेवेन्यू वाले में कुछ नहीं होता, ना तो एसेट क्रिएट होता है ना तो लाइबिलिटी में, एसेट और लाइबिलिटी में कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, बस कैपिटल वाले में फ़र्क पड़ता है। क्लियर? किसी को कोई डाउट तो नहीं है? बताइए जल्दी से, किसी को कोई डाउट? टैक्सेशन पे भी फिर आते हैं। ठीक, चलिए तो टैक्सेशन देख लेते हैं, बिकॉज यहाँ पे अभी हमने देखा था कि टैक्स जो होता है हमारा वो रेवेन्यू वाले साइड में जाता है। तो टैक्स दो तरह का होता है, एक डायरेक्ट टैक्स और एक इनडायरेक्ट टैक्स, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। तो प्रत्यक्ष कर की अगर बात करें तो ये डायरेक्टली गवर्नमेंट को दिया जाता है। जैसे कि आप एग्जाम्पल पहले समझ लीजिए इसके, wealth tax, gift tax, income tax जो लगता है ना, इनकम टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स, ये सब आते हैं इसमें डायरेक्ट टैक्स जो आप डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करते हैं। इनकम टैक्स, इसी में आपका कैपिटल गेन्स टैक्स आ जाएगा, ठीक है, कैपिटल गेन्स टैक्स, ये सारे जो टाइप्स हैं आपके डायरेक्ट टैक्स में आते हैं। इनडायरेक्ट में अगर बात करें not directly paid to the government, जैसे कि जीएसटी अगर बात करें तो जीएसटी आप भरते हैं क्या डायरेक्टली गवर्नमेंट को? ना। जैसे फॉर एग्जांपल मैं हूँ, ठीक है, मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं भरता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूँ तो जो भी फॉर एग्जांपल आपसे जो आ, मतलब फॉर एग्जांपल अगर कोई कोर्स है तो जो मैंने अर्न किया तो उस पर एटीन परसेंट जी एस टी गवर्नमेंट को जाएगा, अट्ठारह परसेंट, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें काम करती हैं। लेकिन आप लोग भरते हैं कि जैसे आपने आ, कुछ मान लेते हैं, लेकिन मैं चाहूँ तो उस जीएसटी पे जीएसटी को आप पे ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। कैसे कैसे ट्रांसफ़र कर सकता हूँ? वो जो मैं हज़ार रुपये का कोर्स है, ठीक है, मान लेते हैं इस पर अठारह परसेंट जो जीएसटी हो गई आपकी एक सौ अस्सी रुपये, ये गवर्नमेंट को जो जा रहा है तो उसको आप प्राइस इस पर्टिकुलर कोर्स कर दूँ ग्यारह सौ अस्सी रुपये, ट्रांसफ़र कर दिया ना आपने, अब कौन पे कर रहा है? आप, लेकिन आपको पता नहीं चल रहा है, तो इट कैन बी पास्ड। लेकिन जो मैं पूरी इन, इनकम मेरी हो रही है ना, उसको बोलते हैं इनकम टैक्स। मान ले कि मैंने साल में छः लाख रुपए कमाया, तो उस छः लाख पे जो मेरे को इनकम जो टैक्स पड़ेगा वो इनकम टैक्स है, उसको मैं आप पे पास ऑन नहीं कर सकता हूँ, डायरेक्टली मुझे गवर्नमेंट के साइट पे जा, जाके भरना पड़ेगा। आपकी गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी, वो आप किसी पे पास नहीं कर सकता, आपको जाना पड़ेगा गवर्नमेंट की वेबसाइट पर और आपको टैक्स भरना पड़ेगा। ये टैक्स होता है प्रोग्रेसिव, ये होता है रिग्रेसिव। प्रोग्रेसिव कैसे? प्रोग्रेसिव का मतलब होता है कि जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे आप पे टैक्स भी बढ़ता जाएगा। तो आप कभी जब आप टैक्स भरेंगे तो आप इस चीज़ को देखेंगे कि स्लैब्स बनी होती हैं, डिफरेंट स्लैब्स बनी होती हैं टैक्स की, कि अगर आप इस स्लैब में आते हैं, यानी कि अगर आप तीन लाख से पाँच लाख के बीच में तो इतना परसेंट टैक्स पड़ेगा, पाँच लाख से सात लाख के बीच में तो इतना परसेंट पड़ेगा, वो बढ़ता जाता है, सात से दस के बीच में इतना पड़ेगा। तो टैक्स, टैक्स जैसे आपका इनकम बढ़ेगा वैसे आप पे टैक्स रेट बढ़ता जाएगा, यानी कि प्रोग्रेसिव है। रिग्रेसिव में क्या है कि चाहे आप अमीर हो चाहे गरीब हो, ठीक है, आप मान लो कि पिज़्ज़ा खरीदने जा रहे हो तो पिज़्ज़ा पे सबको सेम जीएसटी भरना होगा, चाहे आप अमीर हो चाहे गरीब। तो डायरेक्ट टैक्स में अगर हम देखें थोड़ा सा इक्वालिटी प्रमोट होती है। इनडायरेक्ट टैक्स में जो लोअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी होता है उस पर काफ़ी बर्डन आ जाता है। इसमें जो अपर सेक्शन होता है उस पर बर्डन क्रिएट किया जाता है, और इसमें जो लोअर सेक्शन है बिकॉज बेचारे को उतर, उसको भी उतना ही जीएसटी देना पड़ रहा है, तो उसके लिए जो दस रुपये की कीमत है वो मान लेते हैं कोई दस हज़ार, मान लेते हैं कि कोई बीस हज़ार रुपये महीने का कमा रहा है, ठीक है, तो उसके लिए जो मान लेते हैं कि जो जीएसटी मान लेते हैं भर रहा है पाँच सौ रुपये का, किसी भी चीज़ पे पाँच सौ रुपये का, उसके लिए वो ज़्यादा मायने रखेगा एज़ कंपेयर टू अगर मान लेते हैं कोई एक लाख कमा रहा है महीने का, ठीक है। आई होप इतनी चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। इसी में एक होता है पिगोवियन टैक्स। पिगोवियन टैक्स लगाया जाता है जैसे तम्बाकू, सिगरेट, इन सब पे, यानी कि नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज़ को बैलेंस करने के लिए लगाया जाता है। नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज़ मतलब आप मेरे बगल में खड़े होकर धूम्रपान कर रहे हैं, मेरे हेल्थ को खरा वो पहुंच रहा है, एनवायरनमेंट को वो खतरा पहुंच रहा है, तो वो सब का कौन वो भरेगा? तुम भरोगे। सिगरेट सिगरेट खरीदते वक्त ये सब काम करोगे तो उसमें जो एडिशनल टैक्स लगाया जाता है तम्बाकू, सिगरेट, इन सब पे, उसको पिगोवियन टैक्स बोलते हैं। एग्जाम्पल, ठीक है, टोबैको हो गया आपका, सिगरेट हो गया, इन सबको बोलते हैं पिगोवियन टैक्स, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक सभी को? और कुछ, और कुछ तो यहाँ पे छूट नहीं रहा है। टैक्स हो गया, डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स, और लैफर कर्व हम लोग आगे पढ़ेंगे, नहीं तो चलिए यहीं यहीं पे पढ़ लेते हैं। लैफर कर्व क्या होता है? लैफर कर्व हमें रिलेशनशिप दिखाता है, किन दो रिलेशनशिप, ठीक है, relationship between tax rate and tax collected, इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप दिखाता है। और ये होता है बेल शेप कर्व, ये होता है बेल शेप्ड। कैसे? जैसे लैफर जी ने बोला कि गवर्नमेंट अगर अपना रेट इंक्रीज़ करेंगे, रेट इंक्रीज़ करेंगी तो टैक्स का, तो उनको टैक्स का कलेक्शन भी अच्छा होगा। लेकिन अगर एक पॉइंट के बियॉन्ड अगर वो इंक्रीज़ करेंगे ना, तो अब उनको यहाँ से घाटा होना लगेगा, मतलब वो जो रेवेन्यू का जो कलेक्शन है वो घटने लगेगा। क्यों? मान लो कि अभी टैक्स टैक्स पड़ता है मेरे पे दस परसेंट, तो मैं भर रहा हूँ, ठीक है, गवर्नमेंट बारह परसेंट टैक्स कर देगी तो मेरे से ज़्यादा खींच लेगी, पंद्रह करेगी और मेरे को ज़्यादा देना पड़ेगा गवर्नमेंट को, नहीं गवर्नमेंट का टैक्स कलेक्शन बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, ठीक है, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, साठ परसेंट, अस्सी परसेंट गवर्नमेंट ने कर दिया। फिर मेरे दिमाग में आएगा भाई अस्सी परसेंट देना तो मैं कमा क्यों रहा हूँ, या फिर दूसरा कि मैं कमाऊँगा तो मैं कमाऊँगा तो लग्जरी लाइफ तो मेरे को जीनी है, लेकिन मैं गवर्नमेंट को नहीं दूंगा। फिर मैं अलग अलग तरीके, अनोखे अनोखे तरीके, तरीके निकालूंगा टैक्स को बचाने के। अभी भी निकालते हैं लेकिन तब बहुत ज़्यादा लोग निकालेंगे, तो उस केस में धीरे धीरे अब गवर्नमेंट को रेवेन्यू का डिक्लाइन होने लगेगा। That is called as Laffer curve. Pigovian tax आप समझिए किस तरह का टैक्स होता है, बाकी एसेट एंड लाइबिलिटी समझ गए, रेवेन्यू हेड समझिए, आप कैपिटल हेड समझिए, ठीक है। अब हम आते हैं डेफिसिट्स पे, घाटे पे। देखिए जो हमारा बजट होता है, बजट में रेवेन्यू है और कैपिटल है।
ठीक, तो मान लेते हैं गवर्नमेंट को, हमने देखा कि गवर्नमेंट को इनकम भी हो रही है जिसको हम रेसीट बोल रहे हैं, और एसेट लायबिलिटी वाला मिट गया यार गलती से, चलो कोई नहीं, ठीक है। तो गवर्नमेंट को जो कुछ गवर्नमेंट को इनकम हो रही है तो रेसीट बोलते हैं, खर्चे हो रहे हैं तो एक्सपेंडिचर। मान लेते हैं गवर्नमेंट को, जो हमारा बजट है, गवर्नमेंट को ए, एक साल में, एक फाइनेंशियल ईयर में इनकम ज़्यादा हुई एक्सपेंडिचर से, तो उसको क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे एक्सपेंडिचर जहाँ पे कम है रेसीट से, उसको हम बोलेंगे surplus budget. What it is called as? It is called as surplus budget. लेकिन अगर मैं उस, इसका उल्टा ले लूँ, एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, खर्चे ज़्यादा हैं सरकार के एज़ कंपेयर टू उसके इनकम रेसीट से, तो उसको हम बोलेंगे डेफिसिट बजट। क्या बोलेंगे? Deficit budget. और अगर मान लेते हैं दोनों बराबर हैं कि रेसीट इज इक्वल टू, यानी जो प्राप्ति है वो खर्चे व्यय के बराबर है, तो उस बजट को बोलते हैं बैलेंस्ड बजट। ठीक, तो डेफिसिट में ही रहती है हमारी गवर्नमेंट, तो तो गवर्नमेंट डिफरेंट तरह से अपने डेफिसिट्स को, अपने घाटों को एक्सप्रेस करती है। Revenue, fiscal, primary. Revenue deficit होता है, राजस्व घाटा होता है जब वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को, अभी हमने देखा था ना रेवेन्यू वाला जो राजस्व वाला है, सिर्फ उसी हेड को ले रही है, उसी कंपोनेंट को ले रही है, उसमें से रेवेन्यू जो एक्सपेंडिचर है, अब एक्सपेंडिचर ज़्यादा होगा, खर्चा होगा तभी तो डेफिसिट है, तभी तो उससे उससे हम घटाएंगे रिसीट को, ठीक है, minus revenue receipt, clear. Fiscal deficit की अगर हम बात करें राजकोषीय घाटे की, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है फिस्कल डेफिसिट वाला, ये गवर्नमेंट के एक्चुअल घाटे को दिखाता है। इसमें होता है टोटल जो आपके खर्चे हैं, टोटल एक्सपेंडिचर मतलब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर भी और कैपिटल एक्सपेंडिचर भी, राजस्व घाटे भी और पूंजीगत घाटे भी, माइनस टोटल रेसीट। बिल्कुल सही है, टोटल रेसीट तो मैं लिख दूं, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखो तुम कि लोन जो लिए थे वो भी तो रेसीट में ही आया था, कैपिटल रेसीट में, लेकिन वो लोन चुकाना नहीं पड़ेगा बाद में, तो एक्चुअल में वो इनकम है क्या? नहीं है। तो total receipts excluding borrowings, excluding borrowings, borrowings को हटा दीजिएगा इससे आप, या फिर इसी को एक्सप्रेस करने का एक दूसरा तरीका है, टोटल एक्सपेंडिचर पूरा खर्चा minus revenue receipt plus non debt creating capital receipt, यानी कि पूरा खर्चा माइनस पूरी इनकम, बट बट पूरी इनकम में रेवेन्यू वाली इनकम प्लस वो कैपिटल की इनकम जो नॉन डेप्ट क्रिएटिंग है, यानी कि जो मेरे पे डेप्ट का मतलब क्या होता है, लोन जो मैं ले रहा हूँ वो डेप्ट है, तो उसको हटा के जो इनकम है वो जोड़ना आप इनकम में, ठीक है, वही है। या फिर मैं अगेन से इसको एक्सप्रेस करने का एक और तरीका लिख सकता हूँ कि total expenditure minus total minus total receipt, और ब्रैकेट में लिख दूँ रेसीट है उसके रेसीट के, या फिर ऐसे करके टोटल रेसीट, या फिर वही माइनस वही सिंपल, चाहे मैं कैसे लिख दूँ एक्सप्रेस करने के डिफरेंट तरीके, लेकिन आप समझ गए कि क्या है। फिस्कल डेफिसिट जो होता है राजकोषीय घाटा, ये गवर्नमेंट की बोरोइंग्स को दिखाता है, इट शोज दी गवर्नमेंट की बोरोइंग, ध्यान रखना, अगर आपसे पूछ ले कि कौन सा डेफिसिट गवर्नमेंट की बोरोइंग्स को दिखाता है तो ये फिस्कल डेफिसिट होता है। और प्राइमरी डेफिसिट की अगर बात करें प्राथमिक घाटे की, तो जब आप फिस्कल डेफिसिट में, राजकोषीय घाटे में इंटरेस्ट पेमेंट घटा देंगे, इंटरेस्ट पेमेंट्स, इंटरेस्ट जो भी आपने लोन लिया था उसमें आप इंटरेस्ट भर रहे होंगे, उसको हटा दीजिए, वो प्राइमरी डेफिसिट आ जाएगा, प्राथमिक घाटा। क्लियर है यहाँ तक सभी को? कोई डाउट बताइए जल्दी से। फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं डिमांड एंड सप्लाई, यानी कि माइक्रो इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट। डिसइन्वेस्टमेंट किस में आएगा बताइए जल्दी से, डिसइन्वेस्टमेंट किस में आएगा? डिसइन्वेस्टमेंट मतलब गवर्नमेंट ने अपनी शेयर होल्डिंग बेच दी है किसी कंपनी में, यानी अपने एसेट को बेच दिया है, यानी उसका एसेट कम हो गया है। जब भी एसेट वैसेट की बात आती है तो हम कैपिटल वाले साइड में आते हैं, कैपिटल। अब क्योंकि उसको डिसइन्वेस्टमेंट करके कुछ कमाई हुई होगी उसने, शेयर होल्डिंग जैसे नहीं आप अपना घर बेच दो तो अभी तो घर बेच के ठीक है तुम्हें चालीस पचास लाख रुपए मिल जाएगा, लेकिन तुमको ही पता है कि अब तुम्हारी लंका लगेगी, है कि नहीं? तो जो तुमने डिसइन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है, डिसइन्वेस्टमेंट, वो तुमने अपने एक एसेट को बेच दिया है, तो इसलिए वो कैपिटल रिसीट में आएगा, ठीक है, बिल्कुल सही है सभी को। अगर मदर गवर्नमेंट जॉब में है तो जीडीपी में इंक्लूड करेंगे, बिल्कुल करेंगे, लेकिन जो घर घरेलू काम होते हैं वो इंक्लूड नहीं होते हैं। रेमिटेंस किस में आएगा? रेमिटेंस किसी में नहीं आएगा अमन जायसवाल, वो हम जब बैलेंस ऑफ पेमेंट देखेंगे तो उसमें आएगा रेमिटेंस। जो बाहरी की इनकम होती है, इंटरनेशनल जो इनकम होती है वो इसमें नहीं होती है, डोमेस्टिक इनकम में ये सब हम देख रहे हैं बजट वाला, ठीक है, वो सब हम देखेंगे जब बैलेंस ऑफ पेमेंट देखेंगे। रेमिटेंस हो गया, बाहर से इन्वेस्टमेंट आ रहा है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, वो सब किस में आता है। क्लास कब तक चलेगी? क्लास अब नहीं रुकेगी बेटा, क्लास अब जो है चलती रहेगी, अभी रुकने के आसार तो नहीं लग रहे हैं दूर दूर तक अभी हाल फिलहाल तो। चलिए स्टार्ट करते हैं डिमांड एंड सप्लाई। चलो तो डिमांड एंड सप्लाई, डिमांड होती क्या है? मांग। मांग क्या होती है इकोनॉमिक्स में? मांग का मतलब क्या होता है इकोनॉमिक्स में? मांग होता है कि किसी भी चीज़ की को खरीदने की, जिस खरीदने की आपकी इच्छा, एक सेकंड रुको, किसी भी चीज़ को खरीदने की इच्छा, ईगरनेस होनी चाहिए आपको, ठीक है, उसको खरीदने की औकात होनी चाहिए आप पे, यानी अफोर्डेबिलिटी होनी चाहिए, और उसको खरीद के आपकी यूटिलिटी कंप्लीट हो रही है, उसको बोलते हैं इकोनॉमिक्स में डिमांड। ईगरनेस मतलब आपकी इच्छा, ठीक है। अफोर्डेबिलिटी का मतलब है कि आप उसको अफोर्ड कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे कोई चीज़ दिखी कि मान लेते हैं कि रॉल्स रॉयस मुझे को दिखी, अरे क्या कार यार, इच्छा तो बहुत है, यूटिलिटी भी बहुत है। यूटिलिटी का मतलब होता है, अभी बताते हैं यूटिलिटी क्या होता है। मतलब यूटिलिटी का मतलब है कि उससे आपकी कोई चाहत पूरी हो रही है, ठीक है, तो उससे आपको कुछ कुछ अनुभूति, परम आनंद की अनुभूति हो रही है, ठीक है, उससे आपकी कुछ सेटिस्फैक्शन कंप्लीट हो रही है। यूटिलिटी का मतलब है सेटिस्फैक्शन, ठीक है। लेकिन क्या उसे खरीदने की मेरी औकात है? ना, अफोर्डेबिलिटी नहीं है, तो डिमांड उसको कंसिडर नहीं किया जाएगा इकोनॉमिक्स में, ठीक है। तो इसको बोलते हैं डिमांड इन द इकोनॉमी. अब हम प्लॉट करेंगे demand curve and supply curve. Demand curve को अब हम पढ़ेंगे, डिमांड कर्व। तो डिमांड कर्व ये बोलता है कि, या फिर ये पढ़ता है कि किस तरह से जब हम प्राइस में चेंजेस करते हैं किसी चीज़ के, तो किस तरह से डिमांड में चेंज होते हैं वो पढ़ते हैं। जैसे कि मान लेते हैं कि कोई किसी चीज़ के प्राइस आज दस रुपये हैं तो मैं चीज़ डिमांड कर रहा हूँ वन के जी। किसी चीज़ के प्राइस आज बीस के जी हो गए तो मेरी डिमांड कम हो जाएगी। जैसे मान लेता हूँ यहाँ पे मैं बीस रुपये इस तरह से प्लॉट कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं प्राइस लिख लिया बीस रुपये, ठीक है, twenty rupees, ten rupees, thirty rupees, इस तरह से। ये वन के जी, टू के जी और थ्री के जी, ठीक है। तो जब दस रुपये प्राइस था तो मैं तीन किलो डिमांड कर रहा था, तीन किलो डिमांड कर रहा था। जब बीस रुपये प्राइस हुआ, हुआ तो मैं दो किलो डिमांड कर रहा हूँ। जब तीस रुपये प्राइस हुआ तो जब मैं सिर्फ एक किलो डिमांड कर रहा हूँ। यानी कि जो डिमांड कर्व है कुछ इस तरह का बनेगा, यानी कि जो डिमांड कर्व होता है ये नेगेटिव स्लोपिंग बनता है, यानी कि ये डिमांड और प्राइस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन दिखाता है। और ये ये बोलता है कि keeping other factors constant, keeping ये सॉरी जो चीज़ें आप कर रहे हो, कीपिंग अदर फैक्टर कांस्टेंट करना मतलब कि आपकी इनकम अगर मान लो कि प्राइस बढ़ गया लेकिन इनकम भी बढ़ गई तो आप तो अपना डिमांड कम ही नहीं करोगे, तो वो चीज़ वो चीज़ एक्सक्लूड कर देना, ठीक है। इनकम आपकी ये कांस्टेंट मानी जाएगी, इनकम हो गया या फिर आपके डिज़ायर्स, मान लो पहले आप किसी चीज़ की टमाटर की बड़ी इच्छा कर रहे थे, आज टमाटर की आपके अंदर इच्छा ही ख़त्म हो गई, पता नहीं आपका एक सब्जी में सड़ा टमाटर पड़ गया तब से आपका मन ही नहीं होता टमाटर खाने का, तो आपकी इच्छा ही ख़त्म हो गई, तो वो भी नहीं, ठीक है कि यार कि मतलब उस केस में तो क्या प्राइस भी कम हो रहा है लेकिन आप आप डिमांड भी कम कर रहे हो, तो ये तो मतलब डिमांड वाली जो थ्योरी डिमांड कर रहे हो तो गलत साबित हो जाएगा। तो इसलिए वो डिमांड कर बोल रहा है कि बस प्राइस ही चेंज होगा और कुछ नहीं, तुम्हारी इनकम नहीं चेंज होगी, तुम्हारी डिज़ायर नहीं चेंज होगा, और प्राइस ऑफ जो अदर गुड है, प्राइस ऑफ अदर गुड्स वो भी नहीं। अदर गुड मतलब मान लेते हैं कि अदर गुड का मतलब है जैसे फॉर एग्जांपल मैं केचप खा रहा हूँ, केचप का प्राइस बहुत बढ़ गया, बहुत बढ़ गया, इतना बढ़ गया कि अब टमाटर ही ले लेते हैं यार, इससे अच्छा तो क्या ही केचप खाएंगे, ठीक है। तो मैंने केचप ले लिया, भले टमाटर की प्राइस बढ़ रही है लेकिन उसकी क्योंकि कम बढ़ रही है तो मैं ले रहा हूँ, तो मतलब कि उसकी डिमांड मैं इंक्रीज़ कर रहा हूँ। प्राइस बढ़ रहा है तभी तो भी डिमांड इंक्रीज़ हो रही है, मतलब डिमांड कर तो फेल हो जाएगा, तो इसीलिए प्राइस ऑफ अदर गुड वो कांस्टेंट रखो। या फिर मान लेते हैं कोई substitute good, good other good दो तरह के हो सकते हैं, एक तो कॉम्पिटिटर हो सकता है गुड, उसका कॉम्पिटिटर हो सकता है, अगर कॉम्पिटिटर का प्राइस बढ़ेगा तो इसका डिमांड बढ़ जाएगा, समझ रहे हैं आप। और अगर मान लो कि एसोसिएटेड गुड है, एसोसिएट गुड मतलब कॉम्प्लीमेंट्री गुड, मतलब जैसे कि अगर मान लो कि मोमोज़ की चटनी, तो अगर मोमोज मोमोज़ का दाम बढ़ जाएंगे, ठीक है, या फिर मोमोज़ के दाम घट जाएंगे तो चटनी की डिमांड भी बढ़ जाएगी। मोमोज़ के दाम घटेंगे तो मोमोज़ की डिमांड बढ़ेगी और उसकी चटनी की भी डिमांड बढ़ जाएगी, समझ रहे हैं आप। तो चटनी की डिमांड बढ़ रही है, क्यों बढ़ रही है? उसके प्राइस चेंज पे ना, उसका जो जो उसका एसोसिएटेड गुड है, जो उसका एकदम कॉम्प्लीमेंट्री गुड है, उसके प्राइस, तो वो सारी चीज़ें आपने कांस्टेंट रखनी है। सप्लाई कर्व क्या बोलता है? सप्लाई कर्व ये बोलता है, सप्लाई कर्व is ये पॉजिटिव स्लोपिंग होती है। सब डिमांड जो हम देखते हैं कंज्यूमर के साइड से देखते हैं, और कंज्यूमर हमें हमेशा क्या चेक करता है? अपनी अफोर्डेबिलिटी, अफोर्डेबल है कि नहीं। सप्लाई होती है प्रोड्यूसर के साइड से, और प्रोड्यूसर अपना क्या चेक करता है? प्रॉफिट, उसको प्रॉफिट होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो इसी वजह से जब प्राइस बढ़ता है, चलो प्लॉट ही कर देते हैं इसको, ठीक है, मान लेते हैं वही दस रुपये, बीस रुपये, तीस रुपये, वही सेम केस ले लेते हैं, एक किलो, दो किलो और तीन किलो। आज दस रुपये प्राइस है, तो वो क्या सोचेगा जो प्रोड्यूस कर रहा हूँ? अगर मैं मान लो कि टमाटर प्रोड्यूस करता हूँ, अरे क्या यार दस रुपये मिलेगा, एक ही किलो प्रोड्यूस करो, जो जिसमें दाम अच्छा मिले वो करो, ठीक है। बीस रुपये प्राइस हुआ, ज़्यादा प्रोड्यूस करो, तीस रुपये प्राइस हो और ज़्यादा प्रोड्यूस करो, यानी कि इस तरह कर्व बनेगा। यानी जो सप्लाई कर्व होता है वो पॉजिटिव स्लोपिंग बनता है, पॉजिटिव स्लोपिंग, ठीक है। बट एक्चुअल में ऐसी चीज़ें एग्जिस्ट तो करती नहीं है कि मतलब तीस रुपये अगर मान लो कि तीस रुपये मिल रहा है और बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है वो, तो अगर बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है तो मार्केट में ज़्यादा आएगा, तो अपने आप उसकी धीरे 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 डिमांड भी घटने लगेगी। तो बिल्कुल ऐसा ही होता है, और चीज़ें, हर चीज़ का जो प्राइस है वो इक्विलिब्रियम पे एग्जिस्ट करता है। ये डिमांड कर्व हो गया, सप्लाई कर्व हो गया, दोनों जहाँ दोनों मीट करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल हो सकता है कि ना तो तीस रुपये प्राइस रहेगा, क्योंकि तीस रुपये में तीस रुपये प्राइस हो जाएगा तो डिमांड बहुत कम हो जाएगी, लेकिन प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो चीज़ें बीच में कहीं सेटल डाउन कर जाती हैं, उसको हम पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम बोलते हैं, ठीक है। शिफ्ट क्या होता है? Shift in demand and supply curve, shift in demand curve, shift in demand curve, ये है डिमांड कर्व, ठीक है। मान लो कि मैं प्राइस को कांस्टेंट कर दूं, अब अभी क्या कर रहा था मैं, अभी प्राइस चेंज कर रहा था, बाकी अदर फैक्टर कांस्टेंट है, अब प्राइस को कांस्टेंट कर दो, वहीं चिपका दो प्राइस को, चिपका दो तो जरा। हमारी एक मैडम हुआ करती थी हिंदी की, रमा मैडम ना उनका नाम था उनका, एकदम से पता नहीं इनको क्या होता था, बोलती थी खड़े तो हो जाओ जरा, याद तो कर लो जरा, ठीक है। तो वैसे ही प्राइस को कांस्टेंट कर तो दो जरा, और बाकी अदर जो फैक्टर्स हैं उनको वेरिएट करो। मैंने प्राइस को कांस्टेंट कर दिया, वो बीस रुपये किलो ही मिल रहा है अभी, क्या टमाटर, ठीक, लेकिन लेकिन मेरी इनकम बढ़ गई, मेरी डिमांड बढ़ जाएगी, ये डिमांड कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, डिज़ायर मेरी बढ़ रही है इसके लिए, टमाटर के लिए, पता नहीं क्यों। एक ऐसा टमाटर पड़ा, टमाटर जब मैं खा रहा था उसी समय उसका मैसेज भी आ गया, ठीक है, तो पता नहीं टमाटर से एक अलग ही अटैचमेंट हो गया, राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। मान लेते हैं कि प्राइस फॉर अदर गुड, या फिर मान लेते हैं मेरी डिज़ायर घट गई, ठीक है, जब मैं खा रहा था टमाटर तभी उसका कॉल आया, <laughs> तभी मतलब उसका मैसेज आया, क्या मैसेज आया कि we should end it now. क्या मतलब, मतलब आपके दोस्त का मैसेज आया कि अब we should end now the preparation of government job, क्योंकि अब हो नहीं रहा है, ठीक है। तो उससे क्या है, टमाटर से एक अलग मतलब वो डर सा बैठ गया, वहम बैठ गया, इसलिए टमाटर की इच्छा ही खत्म हो गई खाने की। लेफ्ट वर्ड शिफ्ट मतलब कि जब मैंने प्राइस को कांस्टेंट किया तो जो शिफ्ट हो रहा है डिमांड कर्व में, राइट वर्ड होगा या लेफ्ट वर्ड होगा? राइट वर्ड तब होगा जब डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, और लेफ्ट वर्ड तब होगा जब डिमांड घटेगी। अब डिमांड कब घटेगी कब बढ़ेगी इतना तो आपका खैर अंदाज़ा लगा ही सकते हैं, है ना। इतने तो बच्चे नहीं हैं कि अगर आपको बोलूँ कि अगर मान लो इनकम बढ़ रही है तो आपकी डिमांड भी बढ़ेगी उस चीज़ की, अगर प्राइस कांस्टेंट है तो, ठीक है। Price for other good competitive, अगर मान लेते हैं कॉम्पिटिटिव जो गुड है उसका प्राइस बढ़ रहा है, उसका प्राइस बढ़ रहा है, डिमांड कर्व राइट वर्ड शिफ्ट होगा। क्यों? क्योंकि अगर उसका प्राइस बहुत बढ़ रहा है, उसका प्राइस बहुत बढ़ रहा है, तो मैं उसको कंज्यूम ना करके अब इसी को कंज्यूम करूँगा, क्योंकि इसका प्राइस तो उतना ही है, कांस्टेंट है प्राइस। अगर मान लो इसका एसोसिएटेड गुड का प्राइस बढ़ रहा है, उसका इस, उसका बढ़ रहा है, तो इसका डिमांड कम हो जाएगा, क्योंकि यार उसका प्राइस बढ़ रहा है, जब उसका बढ़ रहा है तो इसका मैं फिर क्या ही करूँगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लेते हैं कि मैं जो बटर का यूज़ करता हूँ वो बटर का यूज़ मैं ब्रेड, ब्रेड के साथ ही, ब्रेड के साथ ही करता हूँ। ब्रेड का प्राइस बढ़ रहा है तो यार ब्रेड मैं क्यों खरीदूँ यार। वैसे तो यहाँ पे प्राइस कांस्टेंट है अगर देखें तो इस केस में तो प्राइस अगर कांस्टेंट है, ठीक है, मान लेते हैं ब्रेड का प्राइस, चलो प्राइस तो यहाँ पे नहीं लेते हैं तो ठीक है, ठीक है, प्राइस को हम हटा देते हैं, बाकी सारी चीज़ें इनकम ले लेते हैं, डिज़ायर ले लेते हैं, सारी चीज़ें। देन आपका शिफ्ट, अ, जो हो रहा है उसको हम बोलते हैं शिफ्ट इन डिमांड कर्व। तो राइट वर्ड शिफ्ट अगर इंक्रीज हो रहा है, लेफ्ट वर्ड शिफ्ट। इसी को राइट वर्ड को ही हम आउटवर्ड बोल देते हैं, आउटवर्ड बोल देते हैं शिफ्ट, और लेफ्ट वर्ड को ही हम इनवर्ड शिफ्ट बोल देते हैं। Is that clear? अब कुछ हमारे सामान ऐसे होते हैं जिन पे कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता है प्राइस का, मतलब पता नहीं क्या हो गया। जैसे कि एप्पल हो गया, एप्पल का जितना प्राइस बढ़ता है उसका और डिमांड बढ़ता है, जितना प्राइस बढ़ता है और डिमांड बढ़ता है, ठीक है। ऐसे मान लेते हैं गेहूं है, वीट है, इसका प्राइस बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, लेकिन लोग उतना ही डिमांड करते रहते हैं। क्यों? यहाँ पे ये एक स्टेटस सिंबल था, ठीक है, ये बना देते हैं, सेव बना देते हैं कैसे कटा हुआ, ठीक है, सेव हो गया। ये हो गया आपका एक स्टेटस सिंबल को है, ये स्टेटस सिंबल दिखा रहा है ये वाला जो गुड है आपका। ये क्या है? नेसेसिटी है, नेसेसिटी है, बेसिक नेसेसिटी है, नहीं खाएंगे तो कैसे चलेगा। नॉर्थ इंडिया में तो भाई हमारा रोटी चलता है, दोनों, दोनों ही ऐसे हैं जहाँ पे डिमांड ये सप्लाई अप्लाई सब फेल हो जाता है कर्व। इनको बोलते हैं वेबलेन एंड गिफेन गुड्स। ये वाला जो स्टेटस सिंबल दिखाते हैं इनको वेबलेन बोलते हैं, और ये जो नेसेसिटी होते हैं गिफेन गुड बोलते हैं। याद कैसे रखेंगे भाई? ये लोग क्या करते हैं, एप्पल फ़ोन लेके ऐसे वी विक्ट्री का साइन बनाते हैं। जब कोई महँगी चीज़ ले लेते हैं तो लोग विक्ट्री का साइन बनाते हैं, वी, ऐसे करके याद रख लो, ठीक। Now what is price elasticity, मूल्य लोच क्या होता है ये मूल्य लोच? तो प्राइस इलास्टिसिटी की अगर बात करें तो ये बोलता है कि किस तरह किसी चीज़ के change in price, change in price affects, किस तरह से किस प्रपोर्शन में जो चेंज इन प्राइस है अफेक्ट्स चेंज इन डिमांड। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कोई चीज़ होती है, कोई चीज़ होती है किसी, जैसे मान लेते हैं कि मान लेते मान लेते मान लेते हैं कि कोई चीज़ होती है, जैसे मान लो कि बहुत ही नेसेसिटी है, मतलब आप कुछ भी हो जाए आप इसको तो ले, लेके ही रहोगे, आप उसको लेके ही रहोगे, ठीक है। तो उसके केस में क्या ज़रा सा प्राइस चेंज होगा, फ़र्क पड़ेगा आप पे? हम्म, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपकी डिमांड उतनी रहेगी। अगर मान लो जैसे गिफेन गुड ले लेते हैं, गेहूँ वेहूँ हो गया, प्राइस बहुत बढ़ जाए, गेहूँ का रोटी खाना बंद कर दोगे? हम्म, प्याज खाना बंद कर सकते हो थोड़ा सा, थोड़े, थोड़े टाइम के लिए, टमाटर कम कर सकते हो, लेकिन क्या गेहूँ खाना बंद कर दोगे? हम्म। यानी कि इसका जो प्राइस चेंज हो रहा है, चाहे मैं जितना प्राइस चेंज कर लूँ, ये प्राइस हो गया, ये डिमांड हो गया, उसमें तुम्हारे चेंज ही नहीं हो रहा, यानी इलास्टिसिटी ज़ीरो है, इलास्टिसिटी ज़ीरो है। लेकिन मान लो कि किसी चीज़ का चेंज, प्राइस चेंज किया, डिमांड में चेंज आया, डिमांड में चेंज आया, इलास्टिक है, इलास्टिक है, प्राइस मैंने चेंज किया उतने पोर्शन, डिमांड में बहुत भयंकर चेंज आया, इलास्टिसिटी ज़्यादा है। जैसे कि मैंने तुम्हें झापड़ मारा, कोई रिस्पॉन्स नहीं तुम्हारा, शांत खड़े हो, रिस्पॉन्स ज़ीरो, इलास्टिसिटी ज़ीरो। मैंने तुम्हें झापड़ मारा, ठीक है, तुमने बोला बेटा कायदे में रहना, समझ रहे हो, तो मतलब थोड़ा सा इलास्टिसिटी हुई। मैंने तुम्हें एक और मतलब फिर झापड़ मारा एक स्टूडेंट को, तुम्हारी फिर उसने क्या बोला, हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी, अभी उठाए अभी हम <laughs> अपने उतारे जूता अभी, तो ये क्या हो गया, ज़्यादा इलास्टिसिटी। फिर मैंने एक केस में एक झापड़ मारा और बैक मुझे वापस मिल गया फिर से, यह है कि एक्सट्रीम इलास्टिसिटी। समझ आ गया? बिल्कुल आ गया होगा। तो जैसे कि आप डिफरेंट तरह की इलास्टिसिटी होती हैं कि आप प्राइस में जितना भी चेंज कर लो डिमांड ना चेंज होने वाली, this is called as perfectly elastic, इसको बोलते हैं परफेक्टली इलास्टिक, ठीक है। तुम प्राइस में ज़रा सा भी वो मतलब करो और वो मतलब डिमांड चाहे जितना चेंज कर लो वो आपका, अ, डिमांड चेंज ना होने वाली है, ठीक है। ये होता है परफेक्टली इलास्टिक। एक होता है परफेक्टली इन इलास्टिक कि तुम प्राइस में जितना चेंज कर लो डिमांड वहीं की वहीं खड़ी है, ठीक है, डिमांड जो है इस तरह से खड़ी, that is called as perfectly inelastic. यहाँ पे आपका प्राइस है, ठीक है, प्राइस, प्राइस पहले इतना था, इतना, इतना, ये क्या है परफेक्टली इनइलास्टिक, इनइलास्टिक। यहाँ पे क्या किया आपने, प्राइस को चेंज किया बट डिमांड वहीं की वहीं की वहीं पे है, ठीक है, डिमांड आपकी वहीं पे वहीं खड़ी हुई है। यहाँ पे क्या है, आई होप मैंने उल्टा तो नहीं बोल दिया ना, मतलब परफेक्टली इन इलास्टिक में क्या है कि आपकी जो डिमांड है वो चेंज नहीं हो रही प्राइस के चेंज होने पे भी। यहाँ पे क्या हो रहा है कि जरा सा प्राइस चेंज होने पे डिमांड बहुत भयंकर चेंज हो रही है। एक बार मैं फिर से इसको रिपीट कर देता हूँ ताकि कन्फ्यूज़न ना हो, अगर हो गया है तो, कि अगर कोई चीज़ मेरी ज़रूरत की नहीं है, मेरी कोई चीज़ ज़रूरत की नहीं है, ठीक है, उसका प्राइस मान लेते हैं थोड़ा सा भी अगर बढ़ जाएगा तो उस पर, उसके डिमांड पे बहुत ज़्यादा इलास्टिसिटी देखने को मिलेगी, यानी उसको मैं कंज्यूम करना बंद कर दूंगा। तो मैंने देखा जरा सा प्राइस चेंज में कितना भयंकर इलास्टिसिटी हुई, जरा सा झापड़ मारने में कितना भयंकर रिस्पॉन्स दिया उसने। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जैसे कि ये, ये मैं बोल सकता हूँ किसके साथ केस होता है, वेबलेन गुड्स के साथ। वेबलेन गुड हो गया, गिफेन गुड हो गए, इनमें क्या है कि इनमें चाहे तुम प्राइस जितना चेंज कर तो डिमांड ना चेंज होने वाली, डिमांड वहीं की वहीं खड़ी हुई है, ठीक है। ये परफेक्टली इलास्टिक और परफेक्टली इन इलास्टिक होती हैं। ऐसे ही होती है हमारी relatively elastic, relatively price elastic, और एक होती है रिलेटिव, रिलेटिवली प्राइस इनइलास्टिक। इसका है मतलब है कि रिलेटिवली प्राइस इलास्टिक, जरा सा तुमने प्राइस में चेंज किया, मान लो ये पी वन प्राइस है द-, दस रुपये किलो में गेहूँ कुछ मिल रहा था और उसका तुमने मतलब ये इसको पी वन कर लेते हैं नीचे वाले को और ऊपर वाले को पी टू कर लेते हैं, ठीक है, कि पहले दस रुपये किलो था अभी बीस रुपये किलो हुआ या फिर पंद्रह रुपये किलो हुआ, जरा सा चेंज किया लेकिन डिमांड में भारी वो देखने को मिला, भारी गिरावट, ठीक है। तो इसको यहाँ पे कर लेते हैं ये चीज़ ऐसे करके, ये जो चीज़ है ये है हमारा पी वन और ये है पी टू। कितना चेंज किया था, बस थोड़ा सा चेंज किया था, लेकिन डिमांड में कितना चेंज हो गया नीचे, ये डिमांड में कितना भयंकर चेंज हो गया। ये इसको बोलते हैं परफेक्टली, सॉरी रिलेटिवली, परफेक्टली तो होता है एकदम स्ट्रेट लाइन बनती है, स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगी तो perfectly elastic, straight vertical line बनेगी तो perfectly in inelastic. Relatively price inelastic का मतलब क्या है कि बहुत जब भयंकर तुम प्राइस में चेंज करोगे तब कहीं जाके थोड़ा सा आपका डिमांड में चेंज आएगा। ये देख रहे हो डिमांड में चेंज कितना आया, इत्तू सा आया, प्राइस में चेंज, चेंज कितना आया, इतना सा आया। समझ गए सभी लोग? किसी को कोई डाउट यहाँ तक हो तो बता दीजिए जल्दी से, किसी को कोई डाउट तो नहीं है? हम्म? अब आ जाते हैं मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम पे। ये क्या चीज़ होती है? जैसे कि अभी मैंने बोला कि, अ, जरा सा प्राइस चेंज करने पे क्या रिस्पॉन्स आया डिमांड पे, that is called as, uh, interest, uh, elasticity, ठीक है, इसको बोलते हैं इलास्टिसिटी। ऐसे ही जॉन मेनार्ड केन्स साहब ने अपनी किताब जनरल थ्योरी ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट में, इनकी किताब थी एक जनरल थ्योरी ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, sorry not unemployment, employment होगा, ठीक है, जनरल थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इसमें इन्होंने चर्चा करी थी मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम की is a metric that measures how sensitive consumption is to increase in income. MPC is the proportion of an increase in pay that a consumer would spend on goods and services as opposed to saving. Proportion of an increase in pay spent on goods and services. नहीं समझे तो आप समझो कि आपकी मैंने प्राइस, आपकी इनकम चेंज, आपकी इनकम चेंज पे क्या रिस्पॉन्स आ रहा है आपकी कंजम्पशन पे। जैसे कि आप पहले खर्चा करते थे कि कोई उपभोग करते थे चीज़ों का, पाँच हज़ार रुपये चीज़ों का उपभोग करते थे जब आपकी इनकम हुआ करती थी बीस हज़ार रुपये, मैंने इनकम बढ़ा दी तीस हज़ार से। अब आपका जो चेंज आया ना, जो चेंज आया सात हज़ार का, फिर जो भी चेंज आया due to increase in income, जो भी चेंज आया that is called as marginal propensity to consume. Is that clear? Clear है यहाँ तक सभी को? तब मैं स्पेकुलेटिव डिमांड पे आऊँ अगर ये क्लियर हो तो। इसमें कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं था, ठीक है, कि कितना चेंज आ रहा है कंजम्पशन पे as compare as oppose to change in the income. तो मतलब इस तरह से अगर मैं एक्सप्रेस करना चाहूँ एमपीसी को तो change in consumption due to change in income, this is called as this. और इसकी अगर हम वैल्यू बात करें तो ये ज़ीरो टू से लेके इन्फिनिटी तक जाती है, ठीक है, या फिर ये माइनस वन से लेके इन्फिनिटी तक जा सकती है आपकी, माइनस वन टू इन्फिनिटी तक ये जा सकती है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम की वैल्यू, ठीक है। और ये कुछ इस तरह से इसका कर्व बनता है कि जब हम इनकम इंक्रीज करेंगे, जब इनकम इंक्रीज करेंगे तो कंजम्पशन भी बढ़ेगा, इनकम इंक्रीज पे कंजम्पशन भी बढ़ता है, तो ये डायरेक्टली पॉजिटिवली स्लोपिंग आपका कर्व बनता है, ठीक है, change in consumption upon change in income. अब आते हैं स्पेकुलेटिव डिमांड फॉर मनी। ये हमारा लास्ट कॉन्सेप्ट इस पर पूरे डिमांड और सप्लाई वाला जो पूरा कॉन्सेप्ट इस पर हम आखिरी चीज़ पढ़ रहे हैं, that is speculative demand for money. ये क्या होता है? बहुत आसान है, पैसे को होल्ड करने की इच्छा, इसको बोलते हैं speculative demand for money. Speculative demand for money is a term from Keynesian, and ये भी जॉन मेनार्ड केनेस साहब ने दिया था। It describes the desire to hold money for the purpose of investing in assets. मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, बहुत आसान है, बहुत इंपॉर्टेंट भी है। इसका मतलब बस तुम एक चीज़ दिमाग में अपने बिठा लो कि स्पेकुलेटिव डिमांड का मतलब है पैसा रखने की प्रवृत्ति, बस पैसा रखने की प्रवृत्ति, प्रवृत्ति, ठीक है। दो केस दे रहा हूं, बताना किसमें ज़्यादा प्रवृत्ति होगी। Low interest rate, low interest rate ब्याज की दरें कम हो चल रही हैं, हाई इंटरेस्ट रेट किसमें ज़्यादा रहेगी?
होल्ड करने, इसमें रहेगी। यानी कि मैं ये बोल सकता हूँ, क्यों रहेगी वो समझ लेते हैं पहले। अब मेरे पास कुछ पैसा पड़ा हुआ है पचास हज़ार रुपये, ठीक, रेट चल रहा है कम, रेट चल रहा है कम मतलब कि अगर मैं किसी को पैसे दे दूंगा, लो बेटा पचास हज़ार रुपये लो, ठीक है, और रेट चल रहा है मान लेते हैं कि दो परसेंट का ब्याज की दरें चल रही हैं दो परसेंट की, तो मैं दो परसेंट के लिए अपना पचास हज़ार रुपये रिस्क में थोड़ी ना दूंगा किसी को कि लो भाई पचास हज़ार, एक तो रिस्क उठाना है पैसा देना तो, और ऊपर से दो परसेंट मिलना है उसमें, तो मैं पागल थोड़ी ना हूँ, मैं रुकूंगा भी, मैं पैसे को होल्ड करूँगा, मैं ये उस पर्टिकुलर टाइम का इंतज़ार करूँगा जब इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएंगे। इसी को कहीं कहीं बॉन्ड प्राइसेस भी लिखा जाता है, ठीक है। तो बॉन्ड प्राइसेस जब वो हो जाएंगे, इन्फ्लेट कर जाएंगे, तब उसमें मुझे अच्छा इंटरेस्ट रेट मिलेगा। जब हायर हो जाएगा तब मैं पैसा डालूंगा। तो अब कुछ लोगों को लगता है अच्छा तब पैसा डालेंगे, मतलब अब स्पेकुलेटिव डिमांड आई होगी ना, स्पेकुलेटिव डिमांड तो अब कम होगी। स्पेकुलेटिव डिमांड का मतलब पैसा रखने की प्रवृत्ति। इस केस में पैसा ज़्यादा रख रहा था मैं, तो इस केस में हाई स्पेकुलेटिव डिमांड होगी, हाई स्पेकुलेटिव डिमांड। और क्योंकि इस केस में मैं पैसा कम रख रहा हूं इसलिए लो स्पेकुलेटिव डिमांड, यानी कि इंटरेस्ट रेट और स्पेकुलेटिव डिमांड दोनों उल्टा चलते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक। और केने साहब ने दिया था, कॉन्सेप्ट खत्म। अब हम लास्टली पढ़ लेते हैं types of concept, flow and stock concept, और उसके बाद क्वेश्चंस लगा लेंगे। टाइप्स ऑफ मार्केट पढ़ते हैं कि कितने तरह की बाजार के प्रकार होते हैं। मोनोपोली होती है एकाधिकार, जहाँ पे only one, only one producer होता है, किसी भी चीज़ का सिर्फ एक ही प्रोड्यूसर है, वही प्रोड्यूस कर रहा है, और यहाँ पे एंट्री बैरियर होता है, एंट्री बैरियर होता है, कोई घुस नहीं सकता इतनी आसानी से। अगर घुस सकता आसानी से तो भाई उसकी मोनोपोली कैसे रहती है जिसकी मोनोपोली है। जैसे कि गवर्नमेंट की मान लेते हैं कि एटॉमिक एनर्जी को प्रोड्यूस करने में उसकी मोनोपोली है, कुछ अंबानी के पास है जितना पैसा उड़ाने के पास वो एटॉमिक एनर्जी सेक्टर में नहीं घुस सकते हैं। गवर्नमेंट की है मोनोपोली, यानी गवर्नमेंट ने क्रिएट कर रखा है एंट्री बैरियर, वही एक ही प्रोड्यूसर है, वह भारत सरकार, और वही क्या होगी, प्राइस डिसाइडर। अगर मान लो कि, मान लो ठीक है कि आज सिर्फ को कोई एक सब्जेक्ट मान लेते हैं जीके, ठीक है, तो जीके पढ़ाने वाला सिर्फ एक ही टीचर है, सिर्फ एक ही टीचर है, तो एंट्री बैरियर है, और वो चाहे तो वो प्राइस जितना भी रखे, है ना, वो प्राइस चाहे जितना भी रख ले, वो क्या है कि फिर <laughs> क्यों, क्योंकि कोई है ही नहीं, लोगों के पास ऑप्शंस नहीं है, तो इसलिए मोनोपोली हो गई उसकी, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि मतलब ऐसा होता नहीं है, क्यों नहीं होता है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि और भी होंगे, क्योंकि ओपन मार्केट है। अब गवर्नमेंट ने तो वहाँ पे लगा रखा है एंट्री बैरियर कि कोई आ नहीं सकता है, है ना, तो वो इस फिर इसलिए नहीं आ सकते, गवर्नमेंट ने रूल्स एंड रेगुलेशन बना रखे हैं, है ना, लेकिन हाथ पैर हर कोई चलाता है। तो उसी तरह अगर हम बात करें ओलिगोपोली, अल्पाधिकार, इसमें क्या होता है, फ्यू फर्म्स हैं, ठीक है, फ्यू फर्म्स हैं, कुछ फर्म्स हैं जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, फ्यू फर्म्स। जैसे कि एग्जांपल अगर हम बात करें तो इंडिया में टेलीकॉम सेक्टर, टेलीकॉम सेक्टर हो गया, कुछ ही तो हैं, एयरटेल है, जियो है, आपके पास इससे ज़्यादा कोई ऑप्शन है? वी आई जो वोडाफोन आइडिया चल रहा है, इक्का दुक्का होंगे बस। तो यानी कि कुछ फर्म्स हैं जो ऑपरेट कर रहे हैं, तो यानी कि यहाँ पे एंट्री बैरियर तो है लेकिन थोड़ा ज़्यादा नहीं, ठीक है। यानी कि यहाँ पे लिमिटेड एंट्री है, मतलब एंट्री बैरियर है या फिर उतनी आसान एंट्री नहीं है, ठीक है, उतनी आसान एंट्री नहीं है। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन क्या होता है? एकाधिकार बाजार। यहाँ पे क्या है, सिर्फ कुछ फर्म है, वहाँ पे सिर्फ एक फर्म था। यहाँ पे क्या है कि बहुत सारे हैं, मैनी प्रोड्यूसर्स, ठीक है, मैनी सेलर या फिर many producers and many buyers, बहुत सारे बायर भी हैं। तो फिर और इसमें भी यही होता है, परफेक्ट कंपटीशन में भी यही होता है। यहाँ पे भी मैनी प्रोड्यूसर होते हैं या फिर मैनी मतलब सेलर्स होते हैं और मैनी बायर्स होते हैं। तो फिर अंतर क्या होता है दोनों में? अंतर ये होता है कि यहाँ पे लोग होमोजीनियस प्रोडक्ट बेचते हैं, होमोजीनियस प्रोडक्ट्स, सेम प्रोडक्ट्स हैं, कुछ अंतर नहीं है। यहाँ पे होमोजीनियस नहीं होते हैं, ठीक है, कुछ ना कुछ प्रोडक्ट में सिमिलर प्रोडक्ट होंगे, सिमिलर होंगे, बट कुछ ना कुछ डिफरेंशिएटर होगा, सिमिलर बट डिफरेंट, ऐसे करके हम बोल सकते हैं इसको। जैसे कि टूथपेस्ट आपका कोलगेट भी बेचता है, क्लोजअप भी, और मुझे पता नहीं दोनों सेम कंपनी तो नहीं, लेकिन मान लेते हैं अलग है, क्लोजअप है और कोलगेट है, दोनों ही टूथपेस्ट बेच रहे, कुछ अलग तो नहीं है। लेकिन एक कोलगेट बोलता है कि हमारा मीठा बहुत है, क्लोजअप बोलता है कि ठंडक का एहसास तुम्हें दिलाएँगे, ठीक है। फिर हमारा पतंजलि आता है कि हम नीम और नींबू मिर्च डाल के बनाएँ इसको, तो हैं तो सेम चीज़, लेकिन कुछ ना कुछ डिफरेंट है, प्रोडक्ट होमोजेनस नहीं है, ठीक। और यहाँ पे बहुत सारे प्लेयर हैं, जैसे कि पतंजलि है, कोलगेट है, ये वो, कितने कितने प्लेयर्स हैं, है ना, ठीक। परफेक्ट कंपटीशन में अगर हम बात करें तो वो जैसे कि एग्रीकल्चरल मार्केट हो गई यहाँ पे, ठीक है, एग्रीकल्चर की मार्केट हो गई, ठीक है, एग्रीकल्चर मार्केट, मंडी, मंडी में आप जाते हैं, बगल में जो टमाटर रखे बाकी दूसरे वाले के टमाटर में कुछ अंतर है क्या? नहीं अंतर है, ठीक है, that is called as perfect competition, ठीक है। जैसे कि मान लेते हैं लैपटॉप मार्केट, लैपटॉप को आप किस में रखेंगे? लैपटॉप में क्या है कि कुछ फर्म्स हैं, डोमिनेंट फर्म्स हैं, उसको हम लैपटॉप को ओलिगो और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के, मतलब यहाँ पे क्या है कि मोनोपोली, मोनोपोली स्थापित करने के लिए कंपटीशन हो रहा है, मोनोपोली स्टैब्लिश करने के लिए जो कंपटीशन हो रहा है that is called as monopolistic competition, एकाधिकार मोनोपोली बनाने के लिए। तो लैपटॉप मार्केट को हम ओलिगोपोली और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के बीच में रख सकते हैं, बिकॉज देखें तो हम एप्पल है, लेनोवो है, एचपी है, डेल है, ठीक है, दो तीन और होंगे, यानी कि लिमिटेड फ्यू फर्म्स है, है ना, लेकिन उतने भी कम नहीं है ओलिगोपोली जितने भी, तो उसको हम ओलिगोपोली में रफली रख सकते हैं। तो आई होप ये भी क्लियर होगा। नाउ कमिंग, ये पहले बताइए सबको क्लियर है कि नहीं है, सभी को यहाँ तक क्लियर है कि नहीं? फिर हम आते हैं लास्ट चीज़ पे एंड देन, या तो फिर आप पहले क्वेश्चन लगाइए, फिर आते हैं इस पे फ्लो एंड स्टॉक कॉन्सेप्ट पे। पहला क्वेश्चन है the tax imposed on goods imported and exported out of India is called as. दूसरा क्वेश्चन ये when expenditure When expenditure exceeds revenue, the budget is said to be. And for economics, dash refers to the amount of product or services that people are both willing and able to buy. The interest rate at which RBI overnights, ये यार अभी किया नहीं हम लोगों ने, इसको स्किप करेंगे आप, ठीक है, ये अभी हमने किया नहीं है। मनी एंड बैंकिंग और market structure which is dominated by only a small number of firms is called as, पता ही जल्दी से स्टार्ट करें। A market structure which is dominated by only a small number of firms, कुछ ही फर्म्स हैं, ओलिगोपॉली। कीवर्ड आपने मिलेगा पक्का। परफेक्ट कंपटीशन में होमोजेनस प्रोडक्ट कीवर्ड होगा, मोनोपोली में एंट्री बैरियर कीवर्ड होगा या फिर सिर्फ एक ही फर्म में इस तरह से कीवर्ड होगा। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में क्या होगा, सिमिलर बट डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट होगा, ठीक है, मेनी सेलर मनी बायर होंगे। फिफ्थ अभी करना नहीं है। For economics dash refers to the amount of product और service that people are both willing and able, इच्छा भी है, ठीक है, एबल भी, औकात भी है, अफोर्डेबिलिटी भी है, है ना। और यूटिलिटी देखो मैं आपको समझाना भूल गया, अभी यूटिलिटी पे भी आते हैं, ठीक है। Option number A demand, because utility भी एक फैक्टर होता है। When expenditure exceeds the revenue, खर्चे ज़्यादा हो रहे हैं इनकम से, तो क्या होगा, डेफिसिट होगा, घाटा होगा, ठीक है। The tax imposed on goods imported into and exported, import export में जो टैक्स लगता है that is called as customs tax, custom duty. Flow and stock concept देख लेते हैं, उसके बाद यूटिलिटी पे आते हैं, ठीक है, बिकॉज वहाँ पे मुझे आपने मार्जिनल यूटिलिटी, उपयोगिता बस समझाना है। फ्लो एंड स्टॉक कॉन्सेप्ट क्या होता है, तो फ्लो, फ्लो वो कॉन्सेप्ट होता है which is, it is referred to a quantity, referred to a quantity measured over a period of time, measured over a period of time. वहीं अगर हम बात करें स्टॉक कॉन्सेप्ट की, तो इट इज़, मतलब वही सेम चीज़ यहाँ पे आप लिख लेना, refer to a quantity measured over, it is measured over a point of time, not a period of time. जैसे कि एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ तो मशीनरी हो गई, ठीक है, किसी कंपनी की मशीनरी या फिर उसके जो टूल्स हो गए वो हो जाएंगे स्टॉक कॉन्सेप्ट। फ्लो कॉन्सेप्ट में अगर बात करूँ एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे कि वर्किंग कैपिटल हो गया, ठीक है, वर्किंग कैपिटल हो गया किसी कंपनी का। जैसे कि आ, मैं आ, मैं फॉर एग्जांपल <laughs> किसी भी कंपनी का मान लो मशीनरी टूल्स देखना चाहता हूँ कितना यूज़ करता है, तो मैं किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे जाऊँगा, मेजर कर लूँगा, पता चल जाएगा। बट अगर बट अगर मुझे वर्किंग कैपिटल की भाई कितना कमा रहा है, कितना इसमें वो हो रहा है, मतलब कितना पैसा, कितना इन्वेंट्री पड़ा हुआ है, इन्वेंट्री को भी इसी में रख सकते हैं, ठीक है। इन्वेंट्री जो हो गई, इन्वेंट्री का मतलब क्या होता है, कितना माल पड़ा हुआ है। <laughs> मतलब मान लो मैं टी शर्ट का धंधा करता हूँ, ठीक है, तो मेरे टी शर्ट कितनी पड़ी हुई हैं मेरे बैक एंड में, वो इन्वेंट्री कहलाती है, ठीक है। मान लो मेरी अगर इन्वेंट्री खाली हो रही है दी बहुत तेज़ी के साथ, उसका मतलब है मेरी सेल अच्छी हो रही है काफ़ी, मेरी भरी पड़ी इन्वेंट्री मतलब सेल उतनी अच्छी हो नहीं रही है, ठीक है, समझ रहे हैं आप इन्वेंट्री।
तो मतलब फॉर एग्जांपल उसकी किसी उसकी जगह की मुझे इन्वेंट्री देखनी है तो मैं ऐसे थोड़ी ना कभी जाऊंगा और देखूंगा इसमें इन्वेंट्री तो खाली पड़ी है, मतलब बहुत सेल हो रही है, तुरंत ऐसे नहीं बोला जा सकता है। उसको over a period of time measure किया जाएगा कि हर दिन इतना इन्वेंट्री खाली हो रहा है, मतलब कि है कि हाँ इतना इन्वेंट्री इनका खाली हो रहा है, इतनी सेल हो रही है। तो जिसको हम एक पॉइंट ऑफ टाइम पे नहीं, पीरियड ऑफ टाइम पे मेजर करते हैं, that is called as flow concept. ठीक है, अब आ जाते हैं जो यहाँ पे मैं यूटिलिटी समझाना चाह रहा था। यूटिलिटी का मतलब होता है उपयोगिता। ठीक है, तो इसी तरह होती है हमारी मार्जिनल यूटिलिटी। ये क्या होती है मार्जिनल यूटिलिटी? मार्जिनल यूटिलिटी होती है कि कितना एक तरह से वन यूनिट किसी भी चीज़ की वन यूनिट कंजम्पशन की वजह से, एक यूनिट कंजम्पशन की वजह से कितने ही मुझे सेटिस्फैक्शन मिली, मुझे यूटिलिटी प्राप्त हुई, इसको बोलते हैं मार्जिनल यूटिलिटी। ठीक है, जैसे कि मुझे बहुत ज़ोर की प्यास लगी थी, प्यास थी, पानी वाली प्यास, तो वो बहुत ज़ोर की प्यास मैंने एक गिलास, जब पहला गिलास मैंने पिया तो मेरी प्यास बुझी, बड़ा मज़ा आया उसको पी के, क्या मज़ा आया, वो पानी नहीं वो कुछ और ही लगा, मतलब था पानी ही वो, लेकिन मतलब पानी से भी बढ़ के लगा वो। फिर जब दूसरा गिलास लिया, हम्म, उतना नहीं मज़ा आया। तीसरा गिलास, ना ना ना, उतना और कम मज़ा आया। यानी कि धीरे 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 यूटिलिटी घट घटती जाएगी with that one additional unit of consumption of any particular product और सर्विस। ठीक है, that is called as marginal utility. एक एडिशनल यूनिट से कितना आपका सेटिस्फैक्शन, कितनी यूटिलिटी घट रही है, that is called as marginal utility. अभी आते हैं मुद्रास्फीति पे, that is called as inflation. ठीक है, इन्फ्लेशन, लिक्विडिटी ट्रैप, उस पर भी आएंगे, लिक्विडिटी ट्रैप पे। ठीक है, अगर मैं ना कराऊँ तो एक बार वो करवा, चलो या तो चलो मैं यहीं करवा देता हूँ लिक्विडिटी ट्रैप, अब बोल ही दिया तो। लिक्विडिटी ट्रैप का मतलब होता है, एक सेकेंड, लिक्विडिटी ट्रैप इकोनॉमी में बहुत ही गंदी सिचुएशन होती है, बहुत बहुत गंदी सिचुएशन होती है। ये लिक्विडिटी ट्रैप वो सिचुएशन होती है जब जो लोग होते हैं, पीपल, लोग ना तो नीदर, ना तो वो कंज्यूम करते हैं, ना तो स्पेंड करते हैं, और ना वो सेविंग, मतलब कि ना वो इन्वेस्ट करते हैं, not saving, invest करते हैं। वो क्या करते हैं, बस अपने पास पैसा पड़ा रहने देते हैं। ऐसी सिचुएशन होती है कि गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ होती हैं, आरबीआई चाहे करे चाहे गवर्नमेंट करे, उनकी पॉलिसीज़ एकदम इनएफेक्टिव हो जाती हैं ऐसी सिचुएशन पे। क्योंकि कुछ ऐसी सिचुएशन बनती है कि लोगों को लगता है कि नहीं, अभी जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं चुनाव आ रहे हैं, लोगों को लगा नहीं यार चुनाव के बाद तो ये ये बहुत मार्केट भागेगी, मार्केट भागेगी। अब सरकार बोल रही है कि जो हम इंटरेस्ट रेट हैं बहुत दे रहे हैं, आओ पैसा डिपॉजिट करो बैंक में, ना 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 हम तो डिपॉजिट ही नहीं करेंगे। तो ये एक ऐसी सिचुएशन होती है कि गवर्नमेंट की इंटरेस्ट रेट बढ़ते रहते हैं, इंटरेस्ट रेट बढ़ा रही है, फिर भी लोग इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। इंटरेस्ट रेट गवर्नमेंट कम कर रही है कि चलो भाई लो, लोन लो आके हमसे लो, पैसा इन्वेस्ट करो, कंज्यूम करो, मार्केट में पैसा डालो, खर्च करो, लेकिन ना वो करते ही नहीं है। तो ऐसा जो सिचुएशन आ जाता है इकोनॉमी में उसको बोलते हैं लिक्विडिटी ट्रैप।
ठीक, क्लियर? यानी कि ऐसी सिचुएशन में कोई भी, बिल्कुल कोई भी लिक्विडिटी का फ्लो नहीं होगा, ठीक है, कोई भी लिक्विडिटी का फ्लो नहीं होगा, लिक्विडिटी एकदम जम जाएगी। लिक्विडिटी क्या होती है अभी समझेंगे, लिक्विडिटी आपको और बेटर समझ में आएगा जब मैं आपको अभी मॉनेटरी एग्रीगेट्स पढ़ाऊंगा कि लिक्विडिटी क्या होती है, क्या चीज़ होती है लिक्विडिटी। आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। अब ब्रेक चाहिए क्या? जाओ ना यार, ले लो दो ईयर्स का ब्रेक। अच्छा थोड़ा सा ये पढ़ लेते हैं फिर ब्रेक ले लेते हैं, ठीक है। इन्फ्लेशन पढ़ लेते हैं देन ब्रेक ले लेते हैं। Is that clear? Inflation के बाद पक्का। बिल्कुल लिक्विडिटी ट्रैप हो गई है, पैसा ट्रैप हो गया, पैसा निकल ही नहीं रहा उस ट्रैप से। इसको हिंदी में बोलते हैं मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति होती क्या? मुद्रा की स्फीति, general increase in general inflation is increase in general level of prices, general level of prices, चीज़ों के दाम बढ़ जाना। सिंपल भाषा में आज से दस साल पहले जो बिस्किट पाँच रुपए का मिलता था आज दस रुपए का मिलता है, तो जो चीज़ दाम बढ़ गया ना उसको बोलते हैं इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन दो तरह का हो सकता है, एक सेकंड रुकिएगा, चलो दो तरह के बाद में पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ऑफ मनी इल्यूजन पढ़ लेते हैं बिकॉज आपको अच्छे समझ में आएगा मनी इल्यूजन का कॉन्सेप्ट। ये हमारे एक इकोनॉमिस्ट थे इरविन फिशर, उन्होंने दिया था, ठीक है, इरविन फिशर जी थे, उन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया था धन भ्रम की अवधारणा को। जैसे कि यहाँ पे आप पिक्चर देख पा रहे हैं कि ये जो है एम्प्लॉयर है, मतलब किसी कंपनी का मालिक है, और ये एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है, ये लोग इसकी कंपनी में काम करते हैं। तो इसने बोला कि हम तुम्हारा आज से पाँच परसेंट वेज वेज हाई करेंगे। ये लोग बोले हुर्रे, क्या हुआ, मज़ा आ गया एकदम, ठीक है, अब तो आज तो जो है खूब पैसा स्पेंड करेंगे, ठीक। यहाँ पे इसने बोला एक परसेंट वेज हाई करेंगे, लोगों ने कहा बू क्या हो गया, <laughs> मतलब कुछ नहीं, मतलब लोगों ने एकदम वो नहीं थम दिखाया नीचे करते हुए। तो लेकिन एक्चुअल में ये बंदा अच्छा है एज़ कंपेयर टू दिस बंदा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इन्फ्लेशन है पाँच परसेंट का, तो जो आपका पाँच परसेंट का हाइक हुआ ना, मतलब समझ लीजिए ज़ीरो परसेंट हाइक हुआ। यहाँ पे इन्फ्लेशन है ही नहीं ज़ीरो परसेंट, जो कि किसी इकोनॉमी में बहुत ही मतलब रेयर ही है, ठीक है, इन्फ्लेशन तो होता ही है। एक परसेंट है, मतलब एक्चुअल में एक परसेंट वेज हाइक है। समझो इसको कैसा, मान लो कि मेरी इनकम दस हज़ार है, आज से पाँच साल पहले मेरी इनकम दस हज़ार थी, ठीक है, तो मैं पाँच हज़ार खर्च कर पा रहा था, या फिर ठीक है मेरी इनकम दस हज़ार थी, ठीक है, आज मेरी इनकम बीस हज़ार है, दिख तो रहा है कि मेरी इनकम दोगुना हो गई है, लेकिन जो चीज़ों के दाम हैं वो भी तो दोगुने हो गए होंगे या फिर वो तिगने हो गए होंगे। तो उस केस में मेरी जो एक्चुअल इनकम है वो बढ़ी नहीं, घट गई है। घट गई है क्यों? क्योंकि अगर मैं दस हज़ार में पहले पूरे खर्चे करने के बाद भी, पूरे खर्चे करने के बाद भी दो हज़ार रुपये बचा लेता था, आज मैं पूरे खर्चे करने के बाद मेरे से बस एक हज़ार रुपये बचते हैं, जबकि मैं उतना ही खर्चे कर रहा हूँ जितना पहले कर रहा था। अगर मैं पहले एक रिन साबुन खरीदता था, ठीक है, एक मैं नहाने वाली खरीदता था, एक मैं बिस्किट का पैकेट, एक वो मैं ख़रीद लेता था रात में अगर कभी थोड़ा सा मान लो कि दुख वगैरह पीड़ा हुई, ठीक है, तो उसका सेवन कर लिया, ठीक है, मतलब कि कोल्ड ड्रिंक का। तो ये सारी मैं करता था और अभी भी मैं उतना उतना ही करता हूँ, लेकिन बचता है एक हज़ार रुपये। क्यों? क्योंकि चीज़ों के दाम बढ़ गए। तो एक्चुअल में आपका वेज हाइक नहीं हुआ, कम हो गया। ये बोला था मनी इल्यूजन कॉन्सेप्ट दिया था इरविन फिशर कि लोगों को इल्यूजन है, मतलब इल्यूजन का मतलब जो एक्चुअल में चीज़ है वो दिख नहीं रही है, बस वही है, कुछ और नहीं है। ये किस वजह से हुआ? इन्फ्लेशन की वजह से हुआ, मुद्रास्फीति। तो मुद्रास्फीति कितनी खतरनाक चीज़ है आप समझ पा रहे होंगे। इसी की चर्चा हमने करी थी नॉमिनल और रियल जीडीपी में कि भाई अगर कंट्री की रियल जीडीपी आपको चेक करनी है तो इन्फ्लेशन घटाओ, इन्फ्लेशन को हटाओ, बिकॉज चीज़ों के दाम भी तो बढ़ गए हैं, ठीक है। तो वो चीज़ है होती है, ठीक है। अभी आते हैं कि कारण क्या होते हैं, कॉजेज़ क्या होते हैं इन्फ्लेशन के। तो कॉजेज़ होते हैं एक तो डिमांड साइड से, ठीक है, डिमांड डिमांड पुल, और दूसरा होता है कॉस्ट पुश। चीज़ों के दाम बढ़ रहे हैं, हो सकता है डिमांड बढ़ रही हो, मेरी इनकम बढ़ रही हो, मेरी अगर इनकम बढ़ रही तो मैं डिमांड ज़्यादा नहीं करूँगा, करूँगा तो मेरी इनकम बढ़ रही हो, ठीक है, कंट्री में प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, लोगों की आय बढ़ रही है, इसलिए डिमांड ज़्यादा हो रही है। दूसरा है कि चीज़ों के दाम बढ़ रहे हैं, चीज़ों के दाम बढ़ रहे हैं, चीज़ों के चीज़ों के दाम किसी कारणवश बढ़ सकते हैं, जो उनके फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। अपने फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पीछे देखे थे ना, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप। तो मान लेते हैं कि आज लेबर सस्ते मिल नहीं रही है, या फिर मान लेते हैं कि बिस्किट बना बिस्किट जो बनाने की मशीन थी वो आज महंगी मिलती है। क्यों महंगी मिलती है? क्योंकि लोहे की बनती है मशीन वो, और लोहा हो गया महंगा, लोहा हो गया महंगा क्योंकि हम लोहा इंपोर्ट करते थे दूसरे देश से। मान लो कि फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि इसराइल से इंपोर्ट करते थे, इसराइल में मान लो कि युद्ध छिड़ गया सब, या फिर ये रशिया यूक्रेन से करते थे, तो वहाँ पे युद्ध छिड़ गया काफ़ी ज़्यादा। जैसे चलो अपने बेटे का एग्जाम्पल ले लेते हैं, हाल फिलहाल कल ही बेचारा हारा है पाकिस्तान, ठीक है। तो पाकिस्तान में गेहूँ के दाम बढ़ गए, गेहूँ के दाम इसलिए नहीं बढ़ गए, लोगों की इनकम बढ़ गई। वहाँ कहाँ लोगों की इनकम बढ़ रही है, ठीक है। तो वहाँ पे इसलिए जो है गेहूँ के दाम बढ़े क्योंकि रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर हो गया, तो वो जो इम्पोर्ट करता था अब वो मिल नहीं रहा है, तो इसलिए दाम बढ़ गया। तो वैसे ही कोई फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन अगर इंक्रीज़ कर गया, जैसे मैंने मेरे मैंने बिस्किट बनाता हूँ, मेरा जो मशीनरी है वो लोहे का लोहा अब इंपोर्ट हो, हो नहीं पाता, तो मशीन महंगी हो गई, मशीन महंगी हो गई तो महंगा हो गया। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि आ, जो ये चिप्स लगती है ना, चिप्स लगती हैं मोबाइल फ़ोन्स में या फिर जो भी टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस होती हैं, ये सब जो हम लिथियम आयन बैटरीज ये सब जो होती हैं, ये मोस्टली सेमी कंडक्टर वगैरह हम यहाँ से इंपोर्ट करते हैं चाइना से। चाइना बंद कर दें तो जो मोबाइल मोबाइल वगैरह के या फिर टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस के जो दाम बढ़ेंगे वो किस वजह से बढ़े, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गया। तो इस तरह से हमारा इन्फ्लेशन किसी भी कारणवश हो सकता है, ठीक। अब हम मेजर कर, कैसे करते हैं इन्फ्लेशन को, मुद्रास्फीति का मापन कैसे करते हैं, तो इसके डिफरेंट टूल्स हैं। एक होता है डब्ल्यू पी आई जिसको बोलते हैं wholesale price index, wholesale price index, और दूसरा होता है consumer price index, consumer price index. यहाँ पे हम क्या चेक करते हैं, होलसेल, और यहाँ पे हम कंज्यूमर के साइड से इन्फ्लेशन को चेक कर रहे हैं, कंज्यूमर को कितने में मिल रहा है उस साइड से अगर हम चेक कर लेते हैं तो हम सीपीआई मेजर कर लेते हैं, उसको हम सीपीआई बोल देते हैं। और अगर हम होलसेल के साइड से देख लेते हैं तो हमें होलसेल प्राइस इंडेक्स देखने को मिल जाता है, ठीक। अब हम देखते हैं डब्ल्यू पी आई का बेस ईयर क्या है, बिकॉज इनमें हम बेस ईयर को रखते हैं। बेस ईयर यहाँ पे 2011-12, सेम यहाँ पे भी बेस ईयर है 2011-12, ठीक है। इसको पब्लिश कौन करता है? इसको पब्लिश करता है ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइज़र, जो कि ministry of commerce and industry के अंडर में आता है, ministry of commerce and industry. इसको अगर हम बात करें पब्लिश करता है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। पहले इसका नाम सी एस ओ होता था, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, बट अभी एन एस ओ है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, जो कि मॉस्पी के अंडर आता है। मॉस्पी मतलब ministry of statistics and programme implementation. W P I की अगर बात करें तो ये वेटेज ज़्यादा देता है मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को यानी होलसेल के साइड से चेक कर रहा है ना, तो मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को ही देगा। एंड और ये no weightage to services, services को कोई वेटेज नहीं देता है। तो अगर हमें सर्विसेज साइड से इन्फ्लेशन, क्योंकि जो हमारी आरबीआई होती है फिर आ, कोई भी हमारी सरकार नीति बनाती है, आरबीआई नीति बनाती है, तो वो चेक करती है किसके साइड से इन्फ्लेशन ज़्यादा हो रहा है, तो वो चेक करने के लिए सारी चीज़ें ये डिफरेंट तरह के मेजरमेंट टूल्स बनाती है हमारी जो गवर्नमेंट है। तो no weightage to no weightage to services. तो अगर हमें मान लो कि आरबीआई को या फिर गवर्नमेंट को चेक करना है कि सर्विसेज साइड से कितना ज़्यादा इन्फ्लेशन हुआ है, तो वो डब्ल्यूपीआई नहीं देखेगी, वो डब्ल्यूपीआई नहीं देखेगी, वो क्या देखेगी, सीपीआई, क्योंकि डब्ल्यूपीआई में तो सर्विसेज है ही नहीं, ठीक है। सीपीआई में अगर बात करें तो ये फूड आर्टिकल्स को हाईएस्ट वेटेज देता है, फूड आर्टिकल्स को हाईएस्ट वेटेज देता है, सर्विसेज को भी देता है, सर्विसेज को देता है, बट फूड आर्टिकल्स को हाईएस्ट देता है, ये चीज़ ध्यान रखना है आपको, ठीक। बेस ईयर देख ले कौन पब्लिश करता है और वेटेज किसको दिया जाता है। अब आ जाते हैं लास्ट होता है जो हमारा IIP, index of industrial production इसको बोलते हैं। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और एक चीज़ ध्यान रखना, सीपीआई डिफरेंट टाइप्स का होता है, यहाँ पे मैं वो अलग अलग टाइप लिखवा नहीं रहा हूँ, जैसे CPI agriculture labour, CPI rural, CPI urban, ठीक है, सीपीआई इंडस्ट्रियल लेबर, तो वो सीपीआई होता है। मतलब डिफरेंट साइड से अगर आपको चेक करना है, लेबर के साइड से, एग्रीकल्चरल लेबर के साइड से, रूरल में चेक करना है, अर्बन में चेक करना है, तो अलग अलग सीपीआई होते हैं। जो हमारी आरबीआई होती है, आरबीआई इसी को, आरबीआई यूजेस सीपीआई, एक होता है सीपीआई कंबाइंड, सीपीआई कंबाइंड उसको यूज़ करती है आरबीआई इन्फ्लेशन को कैलकुलेट करने के लिए, अपनी मौद्रिक नीति बनाने के लिए, मॉनेटरी पॉलिसी बनाने के लिए आरबीआई यूजेस सीपीआई कंबाइंड, ठीक है। आईआईपी की अगर बात करें तो अगर हमें इंडस्ट्रीज़ के साइड से चेक करना है, आईपी क्या होती हैं, ये अपना 80% वेटेज जो होती हैं, सॉरी 40% जो वेटेज होती हैं, ठीक है, आईआईपी जो होती हैं अपना 40% वेटेज 8 कोर इंडस्ट्रीज़ को देती हैं। हमारी इकोनॉमी में 8 कोर इंडस्ट्रीज़ हैं। कोर इंडस्ट्रीज़ वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, जिन पे बाकी इंडस्ट्रीज़ भी कहीं ना कहीं डिपेंडेंट हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ, जैसे हमारा मान लेते हैं कि क्रूड ऑयल हो गया, ठीक है, क्रूड ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गई, ठीक है, सीमेंट हो गया, ठीक है, फर्टिलाइज़र हो गए, फर्टिलाइज़र पे पूरा हमारा एग्रीकल्चर मेनली डिपेंड करता है, ठीक है, रिफाइनरी प्रोडक्ट हो गए, ठीक है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हो गए, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, ठीक है, कोल हो गया, ये सब जो होते हैं हमारे 8 कोर इंडस्ट्रीज़ में आते हैं। तो 8 आईआईपी में क्या है, इन 8 कोर इंडस्ट्रीज़ का 40% वेटेज है। तो अगर हमें 8 कोर इंडस्ट्रीज़ के साइड से इन्फ्लेशन चेक करना है तो हम आईआईपी को देख लेंगे। Now coming on to the types of inflation, different types के होते हैं, creeping, walking, running, galloping, hyper. Creeping मतलब रेंगता हुआ इन्फ्लेशन है, नहीं बहुत कम इन्फ्लेशन इकोनॉमी में 3 से 4% का है। वॉकिंग होता है कि ठीक है चल रहा है इन्फ्लेशन, यानी थोड़ा सा ज़्यादा है क्रीपिंग से। रनिंग का मतलब बहुत भयंकर रूप से भाग रहा है इन्फ्लेशन, 10 टू 20% है। गैलोपिंग का मतलब बहुत ही भयंकर भाग रहा है, मतलब एकदम गैलोप कर रहा है, ठीक है, 20 टू 100%। और अगर 100% से ज़्यादा है तो उसको हम बोलते हैं हाइपर इन्फ्लेशन, ठीक है। किसी भी कंट्री के लिए इन्फ्लेशन इज़ लाइक नमक, ज़रूरी है, लेकिन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आउट ऑफ कंट्रोल निकल जाएगा तो भी ख़राब होता है। अब कैसे ये कंट्रोल अंट्रोल होता है वो सब हम पढ़ेंगे, but before that deflation, disinflation, stagflation, कुछ क्वेश्चंस, फिर ब्रेक और उसके बाद देखेंगे डिफ्लेशन और डिसइन्फ्लेशन में क्या अंतर होता है। देखिए, इन्फ्लेशन का उल्टा होता है डिफ्लेशन, इन्फ्लेशन का उल्टा यानी कि ऑपोजिट होता है डिफ्लेशन, यानी कि decrease, decrease in general level of prices, general level of prices, यानी चीज़ों के दाम घट रहे हैं, जो कि यूजुअली होता नहीं है, ठीक है, उसको डिफ्लेशन बोलते हैं। But disinflation is a type of inflation, ये इन्फ्लेशन ही है, ठीक है, अ टाइप ऑफ इन्फ्लेशन क्या है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि इन्फ्लेशन की जो रेट है वो घट रही है, वो जो दर है वो घट रही है, डिक्रीजिंग रेट ऑफ इन्फ्लेशन, इसको बोलते हैं डिसइन्फ्लेशन। जैसे कि मान लेते हैं कि पिछले महीने 3% इन्फ्लेशन, मान लेते हैं 5% इन्फ्लेशन था, आज 4% हो गया, फिर 3% हो गया, इन्फ्लेशन तो अभी भी है ना। अगर मान लो कि चीज़ों के दाम घट रहे हैं, घट रहे हैं, यानी कि ए-, 1% से 2% से घट गए, उसको बोलेंगे डिफ्लेशन। चीज़ों के दाम तो अभी भी 5% से बढ़ रहे हैं, 4%, 3%, लेकिन जो रेट ऑफ इन्फ्लेशन है वो घट रहा है, that is called as disinflation.
स्टैगफ्लेशन क्या होता है, मुद्रास्फीतिक मंदी क्या होती है। तो फिलिप्स जी एक आए हमारे, ठीक है, फिलिप्स जी आए और उन्होंने कर्व दिया, फिलिप्स कर्व बोलते हैं उसको। इन्होंने ये बोला कि अगर कंट्री में इन्फ्लेशन होगा, मुद्रास्फीति होगी, हाई जितना होगा उतना ही अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि जो बेरोजगारी होगी वो कम होगी। तो इन्फ्लेशन का मतलब अच्छा, मतलब इन्फ्लेशन ज़्यादा तो अनएम्प्लॉयमेंट कम, यानी कि अगर इन्फ्लेशन ज़्यादा तो अनएम्प्लॉयमेंट कम, इन्वर्टेड, अ, ये रिलेशन बनेगा। लेकिन फिर स्टैगफ्लेशन जैसी एक सिचुएशन आती है जहाँ पे फिलिप्स का जो कर्व है वो फेल हो जाता है, फिलिप्स की थ्योरी फेल हो जाती है। Stagflation is a situation in economy, ठीक है, a situation in an economy जहाँ पे इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है और बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहा है और अनएम्प्लॉयमेंट भी बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहा है, नहीं एम्प्लॉयमेंट घट रहा है हम बोल सकते हैं, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी भी बढ़ रही है दबा के। ये किसी कंट्री के लिए ख़राब सिचुएशन होती है स्टैगफ्लेशन वाली, कि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, यानी फिलिप्स कर्व फेल हो जाता है स्टैगफ्लेशन में। कुछ क्वेश्चन करिए, देन हम टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट देखेंगे, सारी चीज़ें उसके बाद, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट इसी के हमारा अगला ही टॉपिक है, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट के बाद क्या है, क्वेश्चन है, चलो ये खत्म ही कर लेते हैं लाइन से, फिर मनी एंड बैंकिंग हमारा एक अगला एकदम पूरा नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ठीक है, मनी एंड बैंकिंग, और उसके बाद हमारा मेजर कंपोनेंट खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो lack of financial discipline by the government can lead to, अगर सरकार द्वारा वित्तीय अनुशासन की कमी दिखाई जाती है तो खर्चा बढ़ेगा, इन्फ्लेशन दोनों बढ़ जाएगा अगर ढंग से काम ना किया गवर्नमेंट ने। अभी हम देखेंगे गवर्नमेंट कैसे काम करती है, कैसे हमारी आरबीआई काम करती है इस आरबीआई इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये नहीं करना है अभी क्योंकि हमने अभी मॉनेटरी पॉलिसी नहीं पढ़े हैं, जब हम पढ़ लेंगे तो ये क्वेश्चन आपके लिए एकदम लप्पू सा क्वेश्चन हो जाएगा। Which of the following statement is true regarding disinflation, CPO 2022 में सवाल है। अपस्फीति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है ये बताइए। और if there is a lack of money supply, ये वाला क्वेश्चन, यानी यदि वस्तुओं और सेवाओं की आपूर्ति की तुलना में धन आपूर्ति की कमी है तो संभावित परिणाम क्या होंगे। चलिए तो sir highest weightage, highest weightage किसको मिलता है? हाईएस्ट वेटेज इसमें इसको मिलता है रिफाइनरी को, इसका हाईएस्ट वेटेज होता है, ठीक है, हाईएस्ट वेटेज इसका होता है आपका, ठीक है। और लोवेस्ट फर्टिलाइज़र कहाँ गया, इसका लोवेस्ट होता है, इसका लोवेस्ट वेटेज होता है आईआईपी में, ठीक है। एट कोर इंडस्ट्रीज़ का जो होता है तो सबसे ज़्यादा रिफाइनरी प्रोडक्ट का, सबसे कम फर्टिलाइज़र का। आ, तो डिसइन्फ्लेशन क्या है? Scenario where inflation due to inflation, नहीं नहीं नहीं, ओवरऑल इंक्रीज इन प्राइसेस, ये तो इन्फ्लेशन हो गया सिंपल है। Decrease in the rate of inflation, decrease in the rate of inflation in a specific period, right.
If there is a lack of money supply in comparison to the supply of good, तो मनी सप्लाई की कमी है as compare to supply of goods and then the supply, then the possible sequence of would be. अगर पैसा ही नहीं लोगों के हाथ में, ठीक है, पैसा सर्विसेज तो खूब हैं, खूब चीज़ें आ रही हैं, खूब बन रही, खूब चीज़ें, खूब बिस्किट आ रहे हैं, पैसा ही नहीं हाथ में नहीं है, तो ये लोग क्या बोलेंगे, भाई दस नहीं पाँच ही में ले लो यार, भाई दो ही रुपये में ले लो, ले तो लो कम से कम। डिफ्लेशन, चीज़ों के दाम घट जाएंगे, ठीक है। Ronald Reagan, the fortieth president of US, sign the largest tax cut in the history of their country in 1981। Which economic theory was this policy centred around? कौन सा होगा? लैफर्स। क्यूजनेट अभी हमने नहीं पढ़ा है, लॉरेंस अभी नहीं पढ़ा है, आगे पढ़ेंगे लॉरेंस के बारे में भी, इंपॉर्टेंट है। लैफर ने तो ये बोला था ना कि बेटा गवर्नमेंट को बोला था कि बेटा ढंग से इंक्रीज़ करना टैक्स, ज़्यादा इंक्रीज़ करोगे तो रेवेन्यू घटने लगेगा। तो रोनाल्ड रेगन ने कहा तो चलो हम टैक्स रेट फिर कम कर देते हैं, लगता है तभी रेवेन्यू घट रहा है, ठीक है। चलिए तो अभी हम स्टार्ट करते हैं अनएम्प्लॉयमेंट और बस बेरोजगारी, उसके बाद बस ब्रेक और मनी एंड बैंकिंग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। बेरोजगारी हमारी कई तरह की हो सकती है, बेरोजगारी कई तरह की हो सकती है। ये पांच तरीके होते हैं: स्ट्रक्चरल संरचनात्मक, एजुकेटेड शिक्षित, साइक्लिकल चक्रीय, फ्रिक्शनल घर्षणात्मक, डिस्गाइज प्रच्छन्न बेरोजगारी। स्ट्रक्चरल होती है जब एक स्किल गैप होता है, ठीक है, यानी हम ये बोल सकते हैं कि जो स्किल गैप की वजह से जो आप अनएम्प्लॉयड हैं उसको हम स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट बोलेंगे। जैसे कि इसमें ये होता है कि जो कंपनी जिस स्किल की डिमांड कर रही है वो स्किल आप उसको दे नहीं पा रहे हैं, इसलिए गैप है। For example, for example technological advancement हो जाए, टेक्नोलॉजी की वजह से जो, अ, अ, वो अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगा वो स्ट्रक्चरल संरचनात्मक बेरोजगारी होगी। क्यों? क्योंकि नई टेक्नोलॉजी जो आ गई है, मान लेते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उसको चलाने के लिए सुचारू रूप से आपके पास ज्ञान की कमी है और वो जो स्किल की कमी है उसकी वजह से जो आप अनएम्प्लॉयड बैठे हुए हैं स्ट्रक्चरल होगा। एजुकेटेड भी कुछ सिमिलर है स्ट्रक्चरल की तरह, बट सेम नहीं है। एजुकेटेड में क्या होता है कि ये मेनली इंडिया जैसी कंट्रीज़ में देखने को मिलता है जहाँ पे लोगों के पास एजुकेशन है, एजुकेटेड लोग हैं, लेकिन अनएम्प्लॉयड बैठे हुए हैं फिर भी। जब भी आपसे एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में पूछेगा तो फॉर श्योर वो एजुकेशन का मेंशन करेगा। अगर वो मेंशन नहीं करता है, वो सिर्फ स्किल गैप की बात करता है, तो स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट होगा। साइक्लिकल होता है, चक्रीय होता है, जब एक पीरियड ऑफ टाइम पे एक पर्टिकुलर, ठीक है, मैं बोल सकता हूँ एक particular, particular period of, uh, year में जब, या फिर पर्टिकुलर पीरियड ऑफ ईयर या फिर डेकेड में अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होता है, उसको हम साइक्लिकल बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल है रेसेशन की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना। मंदी के स-, समय में जो बेरोजगारी होती है वो साइक्लिकल होती है। जैसे कि कोविड के समय में मंदी आ गई थी, तो इसमें होता क्या है कि सबकी जॉब चली जाती है, लेकिन वो कुछ टाइम के लिए जाती है, फिर से लोगों की जॉब आ जाती है। और फिर से ऐसे होता क्या है कि दस, आठ, दस साल में एक बार ऐसा टाइम आता है जब कुछ ऐसा बहुत बड़ा हो जाता है, रिसेशन हो जाता है, पूरी ग्लोबल इकोनॉमी में ही लोगों की जॉब चली जाती है, सबकी जॉब चली जाती है, उसको रिसेशन बोलते हैं। लेकिन वो पूरे टाइम के तो लिए तो रहती नहीं, एक साइकिल, साइकिल का जो पहिया होता है चलता रहता है, चलता रहता है, ठीक है। तो उसी तरह से होता है साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट, ये पूरे टाइम नहीं रहेगी, एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ ईयर के टाइम पे ये आ जाता है। और इसी का एग्जाम्पल होता है आपका सीजनल, इसी का एक सब टाइप हम बोल सकते हैं सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट। जैसे कि अभी, अ, त्योहारों का टाइम है, तो त्योहारों में मेले लगते हैं, दिया वाले जो हैं, इन सबको जॉब मिल जाएगी, मतलब इन, इनका अच्छा काम बढ़ जाएगा। जो झालर वगैरह बेचते हैं, जो पटाखे बेचते हैं, उनका एकदम अच्छा व्यापार बढ़ जाएगा, लेकिन उसके बाद फिर से व्यापार चला जाएगा। या फिर मान लेते हैं वो होली में कलर्स का काम करते हैं, तो अभी तो अभी उनके पास अच्छा खासा काम है, होली के जब कलर बेचेंगे तब उनके पास अच्छा काम होगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि एक साइकिल आती है, उस समय उनके पास काम होता है, फिर चला जाता है, आता है चला जाता है, आता है चला जाता है, that is called as cycle चलती रहती है, साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। तो साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट एक बड़े टर्म, बड़े सेंस में यूज़ करते हैं, उसका एक सब टाइप है सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट। फ्रिक्शनल क्या है, घर्षणात्मक क्या है कि जब आप जॉब स्विच करते हैं, ठीक है, जब आप एक जॉब से दूसरी जॉब पे जाते हैं तो उस टाइम बीच में जो आप अनएम्प्लॉयड थे वो फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट कहलाता है। या फिर बेटर जॉब पर्सपेक्टिव के लिए जो आप जॉब स्विच कर रहे हैं, जैसे कि मान लेते हैं आप में से काफ़ी लोग, अ, जैसे कि हैं, मुझे पता है पर्सनली कि वो लोग जॉब में हैं किसी में, ठीक है, तो उन्होंने अभी लीव ले रखी है ताकि वो बेटर, मान लेते हैं कि वो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में जा सकें, ठीक है। तो इसलिए इस टाइम पे जो वो अनएम्प्लॉयड है ना, उसको फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट बोल देंगे, घर्षणात्मक, क्योंकि वो बेटर जॉब के लिए जो जॉब स्विच का, अ, टाइम पीरियड है बीच में, उसको फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। सर आएगा किस तरह से भाई, हम सारी चीज़ें आपको समझाए दे रहे हैं, इतने भी आप वो तो है नहीं, बच्चे तो है नहीं कि वो आपको पूरा मैं डेफिनेशन लिखाऊँ तभी वहाँ पे आप कर पाएंगे, चीज़ें आप समझ रहे हैं। स्किल गैप कीवर्ड मिलेगा, स्ट्रक्चरल में एजुकेटेड में एजुकेशन मिलेगा, साइक्लिकल में ये पीरियड ऑफ टाइम इस तरह से मिलेगा, और फ्रिक्शनल भी आप समझिए। डिसगाइज्ड होता है कि दिख तो रहा है कि ये एम्प्लॉयड है बट एक्चुअल में वो अनएम्प्लॉयड है। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है इंडिया, इंडिया में हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर, ठीक है। याद करिए सबसे शुरू में ही आज के लेक्चर में मैंने आपको ये बोला था कि हमारे भारत में एग्रीकल्चर सेक्टर है जो प्राइमरी सेक्टर का एक कंपोनेंट है, वो सबसे ज़्यादा लोगों को अनएम्प्लॉ-, एम्प्लॉयमेंट देता है, एम्प्लॉयमेंट रोजगार, लेकिन सबसे कम कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में, ग्रो-, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में। क्यों? क्योंकि लोग उतनी प्रोडक्टिविटी निकाल ही नहीं रहे एग्रीकल्चर से। ये एक फील्ड है, मान लेते हैं एक हेक्टेयर की, इसमें ज़रूरत है कि तीन लोग लगेंगे और ये मान लेते हैं कि एक क्विंटल गेहूँ निकल आएगा इससे, लेकिन लगे कितने हुए हैं, पाँच लोग लगे हुए हैं, ये मतलब लगे हुए हैं खुरपी उरपी लेके लगे हुए हैं। इनको अगर हटा दें इन दोनों को तो कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं, तो भी वही एक क्विंटल गेहूँ ही निकलेगा। तो ये दोनों डिसगाइजली अनएम्प्लॉयड निकले, ये तो दिख तो रहे हैं एम्प्लॉयड लेकिन डिसगाइजली अनएम्प्लॉयड हैं, अनएम्प्लॉयड हैं ये, यानी इनकी जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी होगी इस केस में दैट विल बी ज़ीरो।
मार्जिनल प्रोडक्टिविटी इन दोनों की जीरो है, कुछ प्रोडक्शन नहीं कर रहे हैं एक्चुअल में देखा जाए तो। ये क्लियर हो गया सारे टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। अब बस क्वेश्चन कर लीजिए इक्का दुक्का, एंड देन इसके बाद will start money and banking, और ये मेन कंपोनेंट है, उसके बाद खत्म हमारा, उसके बाद 5 year plan and then over. जल्दी से बताइए। एम जी नरेगा 2005 प्रोवाइड्स कितने दिन का? 100 दिन का। What is the purpose of licensing policy in India? Bharat में लाइसेंसिंग नीति का उद्देश्य क्या है? ठीक है, और विच टाइप ऑफ, तो लाइसेंसिंग का क्या है ये बताइए। और जल्दी से चलो मैं ब्रेक आपको दे देता हूँ, अपने हिसाब से इन क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो और फिर मैं आके इनके आंसर्स बताऊंगा और फिर मनी एंड बैंकिंग स्टार्ट करूँगा। ठीक है, यहीं से आपका ब्रेक भी स्टार्ट होता है, तो आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और ब्रेक। ठीक, क्वेश्चन अपने हिसाब से पॉज करके देख लेना। ठीक है, हम जा रहे हैं, मिलेंगे बाद में। ठीक है, मतलब मिलते हैं कितने मिनट बाद? दो मिनट, दो मिनट से ज़्यादा का ब्रेक नहीं होगा। ठीक है, दो मिनट से ज़्यादा का ब्रेक नहीं होगा। और ये मनी एंड बैंकिंग बताने की ज़रूरत है नहीं, मैंने, मैंने शुरुआत में क्लास के बोला था। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है नेशनल इनकम का, बजट वाला जो कैपिटल, कैपिटल और वो रेवेन्यू वाला देखे, और तीसरा ये है मनी एंड बैंकिंग। ये मिस कर दिया तो मतलब तुम्हारा एक इकोनॉमी का पिलर कमज़ोर और एक कमज़ोर तो पूरा इकोनॉमी वाला डूब जाएगा तुम्हारा। ठीक, चलिए थैंक यू।
उम्मीद करता हूँ मेरी वॉइस आ रही आ रही होगी अभी, एक बार कंफर्म कर देना। चलिए स्टार्ट करते हैं, दो मिनट हो गया बिल्कुल। हम्म, तो which of the following institutions conducts the survey on employment and unemployment?
तो आंसर क्या होगा? Which of the following institution conducts the survey on employment and unemployment? तो एन एस एस ओ होता है, नेशनल सैम्पल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, ये कैलकुलेट करता है डेटा। भगवती कमेटी अनएम्प्लॉयमेंट पे बनी थी, option number A. Which type of unemployment is mostly found in urban area? Urban area में किस तरह से देखने को मिलेगा आपको? Educated unemployment, option number A, ठीक है। What is the, what is the purpose of licensing policy in India? ये जब मैं आपको इंडस्ट्रियल पॉलिसी पढ़ाऊंगा ना तो वहाँ पे समझ में आएगा। आंसर इसका होगा to promote the regional equality. समझ में आए तो ठीक, ना समझ में आए तो कोई दिक्कत नहीं, आखिरी में अभी पढ़ेंगे इंडस्ट्रियल पॉलिसी भी। स्टार्ट करते हैं मनी एंड बैंकिंग। सर आप क्या खा रहे हैं? कुछ नहीं भाई, कुछ भी तो नहीं। स्टार्ट करते हैं मनी एंड बैंकिंग, ठीक है। हाँ, रीजनल इक्वालिटी सही है सभी का। रट्टा मारो जिंदाबाद। नहीं रट्टा नहीं मारना है, अभी सीखेंगे, ठीक है। चलो तो अभी वॉइस आ रही होगी ना। ना आरबीआई एंड बैंकिंग। सबसे पहले हम पढ़ेंगे बैंकिंग के बारे में, और सबसे पहले हम पढ़ेंगे आरबीआई के बारे में। क्यों पढ़ेंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में? क्योंकि ये देश का वो हमारा बैंक है जो बाकी बैंक्स को रेगुलेट करने का काम करता है। अभी आरबीआई सबसे इंपॉर्टेंट बैंक है हमारे कंट्री का, तो इसके बारे में पढ़ना तो बनता ही है। तो सबसे पहली बात तो ये आरबीआई हमारा स्टैब्लिश हुआ था आरबीआई एक्ट ऑफ 1934 से, ठीक है। आरबीआई एक्ट ऑफ 1934 से इस्टेब्लिश हुआ था, और ये बैंक इस एक्ट से इस्टेब्लिश हुआ था जो 1934 का एक्ट था, लेकिन इस्टेब्लिश कब हुआ था? फर्स्ट अप्रैल 1935 को, 1935 को 1 अप्रैल को इस्टेब्लिश हुआ था। ये एक्ट आया था 1934 का, उससे हुआ था, बट एक्चुअल में डेट है फर्स्ट अप्रैल 1935। ये इस्टेब्लिश हुआ था हिल्टन यंग कमीशन एक बना था 1926 में, हिल्टन यंग कमीशन बैठा था, उसके रिकमेंडेशन पे, उस कमीशन ने रिकमेंडेशन दिया था कि इस तरह का एक सेंट्रल बैंक होना चाहिए, तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को सेटअप किया गया। तब इसका जो हेड ऑफिस था या फिर इसका हेडक्वार्टर था दैट वाज कैलकाटा, बट अभी प्रेजेंट डे में अगर हम बात करें तो कहाँ पे है? मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। इसके जो पहले गवर्नर थे that was Osborne Smith, Osborne Smith, but he was not Indian. तो इंडियन जो हमारे पहले थे that he was a C D Deshmukh, ठीक है, सी डी देशमुख। बात अगर करें इसके फंक्शंस की कि इसका फंक्शन क्या है, तो इसके कई सारे फंक्शन हैं, जैसे कि जो ये हमारा आरबीआई है ये करेंसी बनाता है हमारे देश की, जो कि लीगल टेंडर होती हैं। और ध्यान रखना, करेंसी बनाता है बट एक्सेप्ट, एक्सेप्ट एक रुपये का सिक्का, एक्सेप्ट रुपीज़ वन का जो कॉइन होता है, इसको बनाने का काम करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार। बट बाकी जो करेंसीज हैं वो आरबीआई बना, एक तरह से उनको, उनके लिए रिस्पॉन्सिबल है और आरबीआई की तरफ से वो एज अ लीगल टेंडर जारी होती हैं। तभी उसमें आप कोई मिनिस्टर के साइन नहीं देखोगे, उसमें आप आरबीआई के गवर्नर के साइन देखोगे कि मैं धारक को इतने रुपए अदा करने के, के लिए उत्तरदायी हूँ, ठीक है, लीगल टेंडर है। अब क्योंकि वो लीगल टेंडर है, उसको कोई लेने से रेफ्यूज़ नहीं कर सकता उस करेंसी को, तो ऐसी करेंसी को हम बोलते हैं फिएट मनी या फिर फिएट करेंसी। ऐसी मनी को हम क्या बोलते हैं? फिएट मनी, ध्यान रखना। कुछ और फॉर्म्स भी होते हैं हमारे मनी के, जैसे प्लास्टिक मनी एक होती है हमारी। प्लास्टिक मनी क्या होती है? एक हॉट मनी होती है। तो ये क्या होती है? तो फिएट मनी तो आप समझिए। प्लास्टिक मनी में आ जाते हैं हमके जैसे क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जिस जो प्लास्टिक के बने हुए हैं सिंपल तौर से बोलें तो। हॉट मनी क्या है? जो हॉट है नहीं, वो मनी जो स्टॉक में इन्वेस्ट करी गई है, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करी गई है, डिपॉजिट की गई है। हम अभी देखेंगे जब इन्वेस्टमेंट पढ़ेंगे तो वहाँ देखेंगे कि वो मनी जो बहुत ही जल्दी इधर से उधर हो सकती है उसको बोलते हैं हॉट मनी। ठीक, क्लियर हो गया। तो लीगल टेंडर क्या होता है और कैसे करेंसी प्रिंटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसको हम बोलते हैं, याद रखिएगा अब वेरी इंपॉर्टेंट है, lender of last resort. RBI को बोला जाता है लेंडर ऑफ लास्ट रिसॉर्ट। इसका मतलब ये है कि जब बैंकों को कहीं से पैसा नहीं मिलेगा तो वो इसके पास जा सकते हैं, आरबीआई के पास। आरबीआई बैंकों को पैसा देता है, बैंकों से पैसा लेता है, डायरेक्टली पब्लिक से डील नहीं करता है। हम लोग जाके आरबीआई में पैसा डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है, और या फिर उससे लोन ले सकते हैं। हमें जो लोन लेने जाना है तो बैंकों के पास जाना होगा, जैसे एसबीआई हो गई, पीएनबी हो गई, एचडीएफसी हो गई। तो इनको रेगुलेट करने का काम जो है वो भी हमारा आरबीआई करता है, यानी कि इसको हम बैंक ऑफ बैंक्स के नाम से भी जानते हैं। सभी बैंकों की बैंक है, यानी इनको रेगुलेट करने का काम करता है। ये बना तो आरबीआई एक्ट ऑफ 1934 से था, लेकिन इसका जो रेगुलेशन का काम है ना वो देखता है आपका एक, अभी हम एक्ट देखेंगे national regulation act. But before that एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि किन किन बैंकों को ये रेगुलेट करता है, फिर किन बैंकों का ये बैंक है। तो आरबीआई एक्ट था हमारा 1934 का, ठीक है। इस एक्ट ने बैंक्स को दो कैटेगरी में बांटा, शेड्यूल्ड बैंक्स और non scheduled banks. Scheduled and non scheduled. Scheduled वो बैंक्स जो आरबीआई एक्ट के सेकंड शेड्यूल में मेंशन्ड है, दूसरे जो शेड्यूल है उसमें मेंशन्ड है। इनको भी दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक तो कॉमर्शियल और दूसरी कोऑपरेटिव, ठीक है। तो जो हमारी आरबीआई है वो शेड्यूल्ड जो बैंक्स है उन पे अपनी नज़र रखता है, ठीक है, उनके लिए बैंक ऑफ बैंक्स है ये। और कमर्शियल बैंक्स वो होती हैं जो भाई प्रॉफिट के मोटिव से मेन काम कर रही हैं, और कोऑपरेटिव ये हैं कि सहकारी बैंक होती हैं, मेन उनका मोटिव प्रॉफिट नहीं होता है, होता है तभी सस्टेन कर पाएंगी, लेकिन कमर्शियल में मेन प्रॉफिट होता है, ठीक है। बट इनका जो रेगुलेशन होता है, इनका जो रेगुलेशन होता है वो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट आया था 1949 में, उसके थ्रू होता है, ठीक है। बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट आया था 1949 से उन्नीस सौ उनचास। ये बेसिक चीज़ें हम पढ़ रहे हैं जो आरबीआई से कुछ छोटे मोटे क्वेश्चन बन जाते हैं वो पढ़ रहे हैं। बाकी अभी मेन जो मनी एंड बैंकिंग का जो कॉन्सेप्ट है, समझने वाला कॉन्सेप्ट, वो तो अभी आगे आएगा, जहाँ हम C R R, S L R, bank rate, repo rate, M S F, L A F, monetary policy tool, ये पढ़ेंगे, मेन तो वो है, ठीक है। ये क्या है कि थोड़े से रटना टाइप, रटने वाले टाइप चीज़ें हैं, तो इनको भी हमें देखना है। तो मैं बहुत ज़्यादा बिना इधर उधर के एक्सप्लेनेशन के साथ ये चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है, कि इनको याद कर लो। बाकी क्योंकि अगर म- <laughs> इतने दिनों में जो मैंने इकोनॉमिक्स करवाई थी उसको अगर मैंने मुझे कंसाइज करना है तो फिर उसी तरह से होता है। अगर मैं ये भी समझाने लगूँ शेड्यूल्ड कॉमर्शियल क्या होती हैं, इसके एग्जांपल्स और कोऑपरेटिव, तो फिर वो रेलेवेंट रहेगा नहीं, ठीक है, रिवीजन के पर्पज़ से। तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 से ये रेगुलेट होती हैं, ठीक है। और अगर बैंक बात करें इनका नेशनलाइजेशन कब हुआ था, जो हमारी बैंक है राष्ट्रीय बैंक, अगर बात करें नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक्स, तो 14 बैंक्स हमारी नेशनलाइज हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में और 6 बैंक्स हुई थी 1980 में, 1969 में हुई थी 14 और 6 बैंक्स हुई थी 1980 में। क्लियर, ठीक। अब पढ़ लेते हैं थोड़ा सा आरआरबी के बारे में, उसके बाद अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देखेंगे। आरआरबीज़ यानी कि हमारी जो रीजनल रूरल बैंक्स होती हैं। आरआरबीज़ की अगर बात करें तो ये 1975 में स्टैब्लिश हुई थी, बट ये नॉन स्टैट्यूटरी बेसिस पे स्टैब्लिश हुई थी। आरआरबी एक्ट था 1976 का, समझे आप। अगर आपने इकोनॉमिक्स सॉरी पॉलिटी की क्लास ली होगी तो आप समझ गए होंगे कि जब कोई चीज़ एक्ट से बनाई जाती है तो वो स्टैट्यूटरी होती है। जैसे कि नीति आयोग स्टैट्यूटरी नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल तो छोड़ ही दो क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन नहीं है। स्टैट्यूटरी इसलिए नहीं बिकॉज आपके स्टैट्यूट में लॉ में मेंशन नहीं है, राइट। लेकिन अगर हम बात करें जो आर आर बीज़ है हमारी, तो मतलब ये अगर आर बी एक्ट है तो ये स्टैट्यूटरी है, लेकिन 1975 में नॉन स्टैट्यूटरी तौर पे बनी थी और फिर एक्ट आ गया था। अगर यहाँ बात करें किस के रिकमेंडेशन में बनी थी तो नरसिम्हन वर्किंग ग्रुप, ठीक है, नरसिम्हन वर्किंग ग्रुप के रिकमेंडेशन पे इनका गठन हुआ था। फर्स्ट आरआरबी अगर बात करें तो ये थी हमारी प्रथम ग्रामीण बैंक जो कि उत्तर प्रदेश के मुरादा, मुरादाबाद डिस्ट्रिक्ट में सेटअप करी गई थी, प्रथम ग्रामीण बैंक। इनकी अगर बात करें तो रेगुलेट करता है इनको, these are regulated by RBI that is Reserve Bank of India, but supervised by, ठीक है, सुपरवाइज्ड बाय नाबार्ड। नाबार्ड के बारे में अभी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें अगर हम शेयर होल्डिंग की बात करें आर बी, इसमें आर आर बीज़ में, रीजनल रूरल बैंक्स में, तो 15% होती है स्टेट गवर्नमेंट के पास, ठीक, 50% होती है इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, सेंट्रल गवर्नमेंट, और जो बची रिमेनिंग कितनी हुई, पचास पंद्रह पैंसठ, यानी पैंतीस बच गई, थर्टी फाइव परसेंट होती है कोई बैंक जो इसको स्पॉन्सर करेगी, वो कोई भी बैंक स्पॉन्सर कर सकती है, because, uh, central state government के पास तो नॉलेज नहीं है ना बैंक चलाने की, वो तो जो S B I, P N B इन सब के पास है, तो उनको बोलेगी आओ स्पॉन्सर करो इस बैंक को, ठीक है। बाकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देखते हैं, जैसे कि हमारा सबसे पहले NABARD, national banking, national bank for agricultural and rural development, इसका फुल फॉर्म होता है। बारह जुलाई यानी ट्वेल्व जुलाई नाइनटीन एटी टू को इस्टेब्लिश हुई थी बी शिवरमन कमेटी के रिकमेंडेशन पे। कौन सी कमेटी? बी शिवरमन कमेटी के उसमें रिकमेंडेशन पे। नाबार्ड अभी हम जब, अ, फाइनेंस इंस्टीट्यूशन देखेंगे तो देखेंगे वहाँ पे, मतलब जब माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन देखेंगे कि नाबार्ड ने एक S H G bank linkage programme चलाया था, तो अब उसको अभी नहीं देख रहे हैं, आगे देखेंगे, ठीक है। तो नाबार्ड कब स्टैब्लिश हुआ, किस कमेटी के रिकमेंडेशन पर स्टैब्लिश हुआ। सेबी की चर्चा कर लेते हैं, securities and exchange, uh, board of India, ये स्टैब्लिश हुआ था बारह अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को, but as a non statutory body. As a statutory body establish हुआ था नाइनटीन नाइन्टी टू में, स्टैट्यूटरी बैकिंग मिली थी इसको, तो स्टैब्लिश लेकिन एक्चुअल में बारह अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को ही हुआ था। सिडबी की अगर बात करें, securities and securities and industrial development bank of India, SIDBI. तो सेबी में हाँ ध्यान रखना, सेबी की चेयरमैन कौन अभी करंट में, ये बताइए। और इसका हेडक्वार्टर तो आपको पता होना चाहिए मुंबई में है, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें सिडबी की, तो ये जो सिडबी है ये इस्टेब्लिश हुआ था दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे को और इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ में, ठीक है। ये बड़े फैक्चुअल टाइप के क्वेश्चन है, पूछ लेता है, इसलिए यहाँ पे मैं करवा रहा हूँ आपको। सेबी की अगर बात करें तो ये हमारा सेबी, ये जो कत फंक्शन क्या है इसका, to protect the interest of investors, ठीक है, to protect the interest of interest of investor. जैसे कि अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको एग्जांपल दे रहा था कि किस तरह से जो इन्फ्लुएंसर्स हैं फर्जी की कुछ एडवाइस देते रहते हैं कि यहाँ इन्वेस्ट कर लो, वहाँ इन्वेस्ट कर लो, तो उन पे कैपिंग लगाने का काम इसने किया। क्यों? कि मतलब तुम ऐसे फर्जी कोई भी ऐसे एडवाइस नहीं दे पाओगे, लाइसेंस लो हमसे तभी ऑपरेट कर पाओगे। क्यों सेबी ने किया? क्योंकि उसे पता है कि नहीं तो इंटरेस्ट जो इन्वेस्टर है उसका पैसा ये लोग डुबा देंगे, तो उनके इंटरेस्ट में उसने ये काम किया, ठीक है। चेयरमैन की अगर बात करें तो Madhabi Puri Buch, Madhabi Puri Buch first women chairman and first non I S chairman, ठीक है। I R D I की बात करें, insurance regulatory and development authority of India, इसकी अगर बात करें तो स्टैब्लिश हुआ था नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, ठीक है। इंश्योरेंस वाला जो पूरा मार्केट होता है वो I R D I देखता है, कोई फर्जी का इंश्योरेंस ना चिपका दे आप पे, ये सारी चीज़ें देखना, ठीक। Micro finance institutions, M F Is, micro finance institution देख लें या फिर पहले वो देख लें मॉनेटरी पॉलिसी टूल देख लें। तो चलो पहले माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। तो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस क्या होते हैं हमारे, what are micro finance institutions? तो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन वो होते हैं जो चलो देख ही लेते हैं, फिर उसके बाद ये एसेट लाइबिलिटी देखेंगे वाला पर। थोड़ा सा स्टैटिक टाइप है, लेकिन समझने का प्रयास करिएगा। माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस, वो हमारे इंस्टीट्यूशंस जो माइक्रो फाइनेंस प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि हमारी जो बैंक्स हैं, सारी बैंक्स गांव-गांव में नहीं पहुंच सकती, इसलिए हमारी देश में आर आर बीज़ को सेटअप किया गया, रीजनल रूरल बैंक्स को सेटअप किया गया, ठीक। वैसे और पेनिट्रेशन क्रिएट करने के लिए और जन जन तक पहुंचने के लिए और ऐसे लोगों तक पहुंचने के लिए जो बैंकिंग सर्विसेज को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उनको छोटा लोन लेना है, छोटी उनकी इनकम है, छोटा लोन लेना है, तो ऐसे लोगों के लिए माइक्रो फाइनेंस सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए, छोटी फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस को सेटअप किया गया है। दीज प्रोवाइड फाइनेंशियल सर्विसेज। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर मैं आपको बोलूँ बंधन बैंक, ठीक है, इंडिया में जो बंधन बैंक है वो कैसी बैंक है, वो आपका एक माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। तो provide financial services to low income individual, to whom, to low income individual. ये होते हैं हमारे माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस। इसमें से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस निकलते हैं और ये मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि जो आपका अब सी जी एल मेंस होगा या फिर CHSL Mains होगा या फिर जो आप आगे एग्जाम अभी देने वाले हैं उसमें इस पर क्वेश्चन ज़रूर बनेगा। ये चीज़ मैंने आपको अभी जो सी पी ओ का एग्जाम हुआ था, एम टी एस का, उसमें ये बात बोली थी और क्वेश्चन आपको देखने को मिला। अभी फिर से आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो इसको अच्छे से समझिएगा ध्यान से। अच्छा कॉन्सेप्ट है। प्रोवाइड ये फाइनेंशियल सर्विसेज करता है लो इनकम इंडिविजुअल्स को जिनकी इनकम कम है। किस लिए काम करता है? ताकि हमारे देश में फाइनेंशियल इंक्लूजन हो सके, ठीक है, ताकि हमारे देश में फाइनेंशियल इंक्लूजन हो सके। अब ये फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या होता है? फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब होता है घर घर तक, हर जन तक फाइनेंशियल सर्विसेज पहुंचे, ठीक। इसकी सबसे पहले शुरुआत करी थी मोहम्मद यूनुस ने, इसका कॉन्सेप्ट दिया था। बांग्लादेश के रहने वाले थे, बांग्लादेश ग्रामीण बैंक करके इन्होंने सेटअप की करी थी, जिसके लिए इनको 2001 में नोबेल प्राइज़ भी मिला इकोनॉमिक्स में। मोहम्मद यूनुस ने ये कॉन्सेप्ट दिया था। माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो यहाँ कुछ कैपिंग होती है। और हाँ, first in India, first micro finance institution in India, उसका नाम बताइए जल्दी से कमेंट में, एस से नाम स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे एक कैपिंग होती है हर चीज़ में कि उस लोन को माइक्रो फाइनेंस लोन कंसिडर किया जाता है लेस देन जो एक लाख का होता है, लेस देन वन लाख, उसको माइक्रो लोन बोलते हैं, ठीक है। This is known as micro loan. Household जो ये लोन ले रहा है वही लोन ले सकता है जिसकी इनकम जो है household with income less than three lakh, with income less than three lakhs, और मैक्सिमम टेन्योर जिसके लिए लोन लिया जा सकता है वो है तीन साल। यहाँ जो लोन दिया जाता है माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन के द्वारा, ये कोलेट्रल फ्री होता है। कोलेट्रल क्या होता है? कोलेट्रल का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो गिरवी रखी जाती है, तो यहाँ पे गिरवी नहीं रखना होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे profit is not the motive, profit motive नहीं है, financial inclusion motive, profit is not the motive, ठीक। और यहाँ पे जो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हैं उनको 75% ऑफ जो कैपिटल है एज एसेट मेंटेन, मतलब 75% ऑफ जो उनके कैपिटल एसेट्स हैं उतना ही वो लोन दे सकते हैं। 75% ये याद रखिएगा जो रिक्वायरमेंट होती है, पहले 85% होती थी, बट आरबीआई ने इसको चेंज करके 75% ऑफ एसेट्स कर दिया है, ठीक है। फर्स्ट माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन की अगर बात करें, फिर इस तरह से आपसे पूछ सकता है, first SHG in India self help group, this is your Seva bank, establish in the year 1974। ये एक तरह की पहली एसएचजी भी है, सेल्फ हेल्प ग्रुप भी है इंडिया में। अब अगर हम बात करें सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होते हैं, तो ये माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस के पार्ट होते हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप हो गया हमारे, जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप्स हो गए। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में अगर बात करें तो मेंबर्स की आपको वो भी पता होनी चाहिए कि कितना वो होता है, लिमिट कितनी होती है, तो 10 से लेके 20, मिनिमम 10 और मैक्सिमम 20। यहाँ पे होता है 4 से 10। यहाँ पे क्या आते हैं, मेनली लो इनकम इंडिविजुअल जो आते हैं, लो इनकम इंडिविजुअल आते हैं, आपस में एक पूल क्रिएट करते हैं और इन, अ, अपना जो जितना भी सेविंग वगैरह पूल करते हैं, जिसको भी ज़रूरत होती है उसी हिसाब से लोन वगैरह देते हैं। जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप में क्या होता है, थोड़ा सा बिजनेस पर्पज से आते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सात आठ लोगों ने मिलकर सोचा कि चलो ठीक है कुछ पैसा जोड़ते हैं और पापड़ का बिजनेस शुरू करते हैं, तो जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप हो गया, ठीक है। तो लिमिट याद रखिए कितनी होती है। और पहला एसएचजी कौन सा था हमारे देश का, this is, this was Seva bank. ये होते हैं हमारे माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस के बारे में सारी चीज़ें। अब हमारे एन बी एफ सीज़ क्या होते हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज़। तो ये वो कंपनीज़ होती हैं जो, ये भी आपका, ये वो कंपनीज़ होती हैं जो डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकती, या तो अभी डिमांड डिपॉजिट मैं बोलूँगा तो आपको समझ नहीं आएगा, है ना। तो चलो इसको होल्ड करते हैं, अभी एन बी एफ सीज़ को होल्ड करते हैं। एन बी एफ सीज़ में जब ये डिमांड डिपॉजिट, टाइम डिपॉजिट जब आपको पढ़ा दूंगा तब इस पे आते हैं, ठीक है, एन बी एफ सीज़ पे, तब आप ज़्यादा बेटर तरीके से समझ पाएंगे, ठीक। अभी आते हैं बैंक्स। अब यहाँ से मेन चीज़ चालू हो रही है। अब जो यहाँ से एक भी चीज़ आपने अगर स्किप करी बीच में तो आपकी सारी चीज़ें जाएंगी, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। बिल्कुल पापड़ एक एग्जाम्पल हो सकता है, बिल्कुल ठीक है, बजाज फाइनेंस हम, ठीक। अब यहाँ से आप एक भी चीज़ को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपका पूरा बैंकिंग, मनी एंड बैंकिंग जाएगा ना, तो सी आर आर समझ में आएगा, ना एस एल आर समझ में आएगा, ना रेपो, रिवर्स रेपो, एम एस एफ, कुछ समझ नहीं आएगा। और अगर ये समझ गया ना एसेट लायबिलिटी, सब समझ में आ जाएगा। एसेट क्या होती है, लायबिलिटी क्या होती है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ठीक। ये कोई बैंक है, ठीक, ये है बैंक, ठीक है, मान लेते हैं ये परमार बैंक, ठीक है। तो इस बैंक में ऐसे चलो नॉर्मल एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है, एसबीआई कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आप गए, आपने कुछ पैसा डिपॉजिट किया, ठीक, ये पर्सन ए है, इसने कुछ पैसा डिपॉजिट किया, लो एसबीआई पैसा डिपॉजिट कर लो, इस पर एसबीआई को कुछ इंटरेस्ट रेट देना होगा इसको। जब ये पैसा मांगेगा तो इसको पैसा लौटा के भी देना होगा। ऐसा तो है नहीं कि उसने पैसा डिपॉजिट कर दिया तो उनको खैरात में दे गया। वो तो जैसे फॉर एग्जांपल आपने जिस बैंक में आपका पैसा डिपॉजिट होगा तो आप कभी भी जाके एटीएम से निकाल सकते हो, उस पर आपको इंटरेस्ट रेट भी मिलता है। या फिर अगर आपके घर में किसी ने एफडी करवा रखी हो, अगर आपको पता हो फिक्स डिपॉजिट, तो उसमें इंटरेस्ट रेट मिलता रहता है कुछ ना कुछ, और वो पैसा आपको वापस भी मिल जाता है मैच्योरिटी पे। ये तो पर्सन एक ही बात हो गई। पर्सन बी की अगर बात करें तो बैंक, जो बैंक्स होती हैं क्या करती हैं, यही काम है इनका, पैसा डिपॉजिट करवाना और उसी पैसे को लोन में उठा देना। जो पर्सन बी आएंगे भागते हुए, लोन दे दो, लोन दे दो, बाइक लेनी केटीएम वाली छपरी है ना, इम्प्रेस करना है, ठीक है। तो ये जो लोन का पैसा लेने आया तो ये खुद कहाँ से बना रहा है पैसा, ये जो पैसा आया इसी को उठा के दे दिया, ये लो ले जाओ, ठीक। तो बैंक ये इतना पुण्य का काम क्यों कर रहा है कि इसको ले रहा है और इसको बोल रहा है ठीक है जब तुम आओगे तो हम तुमको दे देंगे, तुम्हें इंटरेस्ट भी देंगे, और इसको वो दे दिया कि लो तुम हमसे ले जाओ लोन। पुण्य का काम नहीं कर रहा है, प्रॉफिट का काम कर रहा है। प्रॉफिट होता कहाँ से है? इसने जो पैसा डिपॉजिट करवाया बैंक पे, तो बैंक ने बोला कि हम तुमको फॉर एग्जांपल मान लेते हैं पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट की दर से तुम्हें पैसा देंगे। जो ये लोन लेना है इससे बोला ये इधर सुनो आठ परसेंट चाहिए, ये लोन ले रहे हो ना आठ परसेंट चाहिए, ये जो बीच का तीन परसेंट है ना ये है बैंक का प्रॉफिट। इसी पे वो अपने खर्चे, सारे खर्चे, सबका स्टाफ का सैलरी, सब कुछ इसी से वो निकालेगा तीन परसेंट से। ये तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, ठीक। समझ में आई कि बैंक में चीज़ें काम करती कैसे हैं, ठीक है। अब जो बैंक है उसके लिए जो मैंने पैसा डिपॉजिट करवाया, ठीक है, जो मेरे डिपॉजिट्स थे वो लायबिलिटी होंगे, और जो लोन में पैसा दिया किसने, बैंक ने, वो उसका एसेट होगा। क्यों? क्योंकि उस लोन पे उसको ब्याज मिल रहा है इसलिए एसेट है, और मैंने जो डिपॉजिट करवाया वो लायबिलिटी इसलिए क्योंकि उसको वो चुकाना है और उस पैसे पे मुझे वो ब्याज भी कॉन्टिन्यूसली देता रहे मुझे, तो उसके लिए लायबिलिटी है। डिपॉजिट दो तरह के हो सकते हैं, एक वो डिपॉजिट जो कभी भी मैं मांग सकता हूँ उससे कि जैसे कि जब मैं एटीएम गया मैंने निकाल लिया तुरंत, वो डिपॉजिट्स कहलाते हैं डिमांड डिपॉजिट्स। और वो डिपॉजिट जो कि एक पर्टिकुलर टाइम पे मैच्योर होते हैं उनको बोलते हैं टाइम डिपॉजिट या फिर टर्म डिपॉजिट, टाइम या फिर टर्म डिपॉजिट। जैसे कि एफडी हो गई फिक्स डिपॉजिट, आरडी हो गई रिकरिंग डिपॉजिट। ऐसा नहीं कि जब मन आया तब ले आया एफडी से, अगर लेने भी गए भी तो उसमें फ़ाइन लगेगा।
क्योंकि वो एक पर्टिकुलर टाइम पे मेच्योर होती हैं। तो दोनों है डिपॉजिट, दोनों लाइबिलिटी है, लेकिन दो तरह के डिपॉजिट है। तो समझ गया डिमांड डिपॉजिट क्या होता है, टाइम डिपॉजिट क्या होता है। डिमांड डिपॉजिट में जो हमारा सेविंग्स का पैसा पड़ा हुआ है, सेविंग बैंक, सेविंग अकाउंट जो है, या फिर करेंट अकाउंट। करेंट अकाउंट जो बिजनेस जो लोग करते हैं वो मेंटेन करते हैं करेंट अकाउंट, जिन पर उनको ज़ीरो परसेंट रेट मिलता है, कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये ये बैंक की एसेट और बैंक की लाइबिलिटीज़ ये हैं सारी, क्लियर। अब जब ये समझ गए तुम तो C R R S L R तुम्हारे लिए कुछ नहीं है, मैं बता रहा हूँ। सी आर आर का मतलब होता है कैश रिजर्व रेशियो, ठीक है, और एस एल आर का मतलब होता है statutory liquid ratio, statutory liquid ratio. अब क्यों कुछ नहीं है तुम्हारे तुम्हारे लिए ये, अगर तुम्हें समझ में आ गया, क्योंकि अब मुझे तुम ये बताओ कि मैंने बैंक के पैसा, मान लो बैंक को एक महीने में सौ, मान लेते हैं कि एक करोड़ रुपए, वैसे तो काफ़ी आता है, लेकिन मान लेते हैं एक हमारी ब्रांच उसको एक करोड़ रुपए डिपॉजिट हुआ, तो ये बैंक क्या चाहेगी कि मैं पैसे को रखे रहूँ अपने पास या इस पैसे को लोन में घुमा दूँ, लोन में घुमा दूँ, जितना लोन में घुमाएगा उतना ज़्यादा उसको प्रॉफिट मिलेगा। तभी तुम जाओ, जैसे हमारे यहाँ का ब्रांच मैनेजर क्या है, कैसी है, ठीक है, मैडम जी जब जाओ पॉलिसी बेचती रहती हैं, मतलब बंदा जा किसी और के लिए रहा है, मैडम पॉलिसी चिपकाने लगती हैं। देखिए जीवन ज्योति बीमा योजना, इसके तहत आपको इतना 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 और इतना इतना मिल जाएगा। मैडम को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है कि क्या जो बंदा आया उसकी वो प्रॉब्लम क्रिएटर खड़े हैं लोग, मैडम पॉलिसी चिपकाने में लगी बिजी हैं। क्यों? क्योंकि उनको कमीशन मिलता है उस पर। तो मेन ये है कि बैंक का जो प्रॉफिट है वो जो पैसा घुमाएगा जितना ज़्यादा उतना ही उसका बनेगा। तो वो पैसा अपने पास क्यों रखना चाहेगा, क्यों अपने अकाउंट वहाँ पैसा होल्ड करना चाहेगा? वो तो वही बोलेगा ना, आओ जल्दी दिए, तुम भी लो, तुम भी लो, जब तुम सात परसेंट नहीं दे सकते छः परसेंट पर ले जाओ तुम, यही तो बोलेगा ना। लेकिन मान लो कि एक पर्सन है रामू, जिसने बैंक बैंक में पैसा डिपॉजिट किया था, अभी रामू गया, पैसा दो, हमें पैसे की नीड है, बैंक के पास तो पैसा है ही नहीं। उस बैंक ने बोला पैसा नहीं हमारा। रामू ने कहा क्या पैसा नहीं, मारेंगे आप, पैसा दो हमारा। <laughs> तो क्यों बोला रामू ने? क्योंकि उसका हक है, क्योंकि उसका पैसा है वो। तो अब ये बैंक के अगर पास पैसा नहीं है तो रामू जाएगा श्यामू के पास और श्यामू से बोलेगा श्यामू तुम भी बेटा चले जाओ बैंक, बैंक के पास पैसा नहीं, क्या बोलते हो श्यामू, वो सबको बता देगा, ठीक है। इस तरह से धीरे धीरे रिमर फैल जाएगा और बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स कर सकता है। बैंकिंग या फिर इन जनरल अगर हम बात करें तो बैंकिंग सर्विसेज पे लोगों का भरोसा उठ सकता है, वो फिर बैंकिंग सिस्टम पर रिलाई नहीं करेंगे, वो फिर किसी और कहीं और पैसा डिपॉजिट करेंगे या फिर किसी और से पैसा लेंगे, वो बैंकिंग सिस्टम ख़राब हो जाएगा। पूरा बैंकिंग सिस्टम अगर ख़राब हो गया तो पूरी कंट्री की इकॉनमी तक डूब सकती है। इसलिए आरबीआई बोलती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बोलती है, सुनो बैंक्स, सुनो बैंक्स ध्यान से कि जो भी पैसा आ रहा है उसका certain percentage as cash maintain करके रखो ताकि कैश कोई मांगने आए तो तुम्हारे पास हो, और सर्टेन परसेंटेज तुम कुछ और रूप में मेंटेन कर सकते हो जिससे तुमको कुछ पैसा भी मिलता रहे, इतना तुम्हारा वो भी ना हो, लेकिन वो तुरंत पैसे में कन्वर्ट भी हो जाए। हम्म, तो कैश में जो मेंटेन करना है उसको कैश रिजर्व रेशियो बोलते हैं। और जो कुछ अदर चीज़ में इन्वेस्ट कर सकता है, जैसे कि गोल्ड हो गया, गवर्नमेंट सिक्योरिटी के रूप में, ताकि वो तुरंत अगर जब मान लो कि ये तो हो गया कि अगर मान लो कोई एकदम से मांगना है, लो लो पैसा लाओ, तुम्हारे पास कैश पड़ा होना चाहिए। मान लो एकदम से कोई अपनी एफडी तोड़वाने हैं, काफ़ी लोग आ गए, तो उतना पैसा तो तुम्हारे पास होगा नहीं, तो तुम भी अपने गोल्ड और गवर्नमेंट सिक्योरिटी बेच देना तब, ठीक है। ऐसा नहीं कि सबको लोन है, पूरा पैसा लोन में तुमने घुमा दिया। अब मान लो तुमसे तुम उसने वो लोन तुमसे एक साल के लिए, एक साल के लिए लेके गया था, ज़बरदस्ती तो तुम उसे करोगे नहीं कि नहीं नहीं हमें तो लोन चाहिए छः महीने में चाहिए क्योंकि हमारे लोग तो मांग रहे हैं। तो बोलेंगे हमारे लोग मांग रहे हैं, मतलब क्या हुआ, तभी तो हम तुमसे लिए थे, हम बगल वाले छुन्नू जी साहब से नहीं लिए थे, वो भी तो लोन दे रहे थे, तो तभी तो तुम्हारे पास आए थे कि तुम कुछ रिलायबल हो, भरोसेमंद हो, तुम्हारे में भरोसा नहीं तो फिर हम तुम्हारे पास क्यों आएंगे, हम छुन्नू जी के पास ही लोन लेंगे, सिंपल। टर्मिनोलॉजी पता है क्या यूज़ होती है C R S L R में, कि ये वो पैसा है, वो कैश का पैसा है जो बैंक्स आरबीआई के पास डिपॉजिट करते हैं, आरबीआई के पास डिपॉजिट करते हैं, और उनको ये मेंटेन करना पड़ता है हर, ये मान लो हर फोर्टनाइटली बेसिस पे आरबीआई बोलता है, हर बैंक पे जाता है, ए, तुम्हारे पास सीआरआर इतना है ना, फोर, फोर पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब अगर मान लो कि जैसे मान लेते हैं फाइव परसेंट सीआरआर चल रहा है, तो अगर मान लेते हैं कि एक करोड़ पैसा आया किसी के पास, तो उसका जो फाइव परसेंट है उसको कैश के फॉर्म में मेंटेन करना पड़ेगा। मान लेते हैं स्टैट्यूटरी लिक्विड रेशियो फोर पॉइंट फाइव परसेंट चल रहा है, तो उसका फोर पॉइंट फाइव परसेंट एज, देखो ये इसमें कैश भी आता है, लेकिन कैश में क्यों रखेगा बैंक, पागल थोड़ी ना है, कैश में उसको रिटर्न नहीं मिलेगा, गोल्ड में गवर्नमेंट सिक्योरिटी में कुछ तो रिटर्न मिलेगा। समझ आ गया सभी को C R R S L R अच्छे से कायदे से? कोई ऐसा जिसको ये समझ ना आया हो? हम्म, आरबीआई के पास डिपॉजिट ये करता है, आरबीआई के पास साहिल, आरबीआई के पास, ठीक है। सीआरआर में नो इंटरेस्ट रेट, यहाँ पे कोई इंटरेस्ट रेट नहीं मिलता, ठीक है, क्योंकि कैश में है ये पूरा, कैश में क्या इंटरेस्ट रेट मिलेगा, कोई ब्याज नहीं है इसमें। ऑल क्लियर, ओके क्लियर हो गया। अब बढ़ते हैं एलएएफ के पास, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, ये क्या होती है? तो बैंक्स को पैसे की ज़रूरत पड़ती है, जैसे हमें पैसे की ज़रूरत पड़ती है, बैंक भागते हैं, बैंक लोन दे दो। बैंक को ज़रूरत पड़ गई तो किस लिए ज़रूरत पड़ सकती है? हो सकता है कि उसको, अ, जो आरबीआई आती है ना हर फोर्टनाइटली बेसिस पे कि दिखाओ दिखाओ अपनी, जैसे हमारे टीचर नहीं आते, दिखाओ अपनी नोटबुक दिखाओ, होमवर्क करके लाए कि नहीं लाए, और नहीं लाते थे तो पेल देते थे। वैसे ही ये आरबीआई जाता है बैंक के पास, दिखाओ अपने C R R S L R maintain किए हो कि नहीं, और जानता है अगर नहीं करेंगे तो पेल देगा ये आरबीआई, इसलिए वो आरबीआई के पास चले जाते हैं, लोन दे दो ना थोड़ा सा। तो या फिर मतलब ये एक तो तरीका, दूसरा और भी कई काफ़ी सारे, अ, पर्पसेस होते हैं जिसकी वजह से बैंक जाता है आरबीआई के पास लोन लेने। वो हमारे पास तो आएगा नहीं ना लोन लेने, ठीक है, तो वो लोन लेने जाता है। तो उसके तीन तरीके होते हैं। एक होता है बैंक रेट पे लोन दे देता है आरबीआई इसको, एक होता है रेपो रेट, एक होता है रिवर्स रेपो रेट।
Reverse repo. Bank rate क्या है? जब बैंक लंबे समय के लिए लॉन्ग टर्म लोन लेती हैं और यहाँ पे कोलेट्रल फ्री लोन देता है, कोलेट्रल फ्री लोन मिलता है बैंक्स को आरबीआई की तरफ से, मतलब कोई गिरवी नहीं रखना होता है। रेपो में क्या होता है, ये ओवरनाइट एक तरह के लोन्स होते हैं, बहुत ही शॉर्ट टर्म लोन होते हैं। ये भी डिफरेंट तरह के होते हैं, लेकिन डिफरेंट टाइप्स हमें समझने नहीं है। ओवरनाइट लोन्स होते हैं और इसमें कोलेट्रल देना पड़ता है, गिरवी देना पड़ता है, कोलेट्रल इसमें रखना होता है। रिवर्स रेपो में अगर बात करें तो रिवर्स रेपो में आरबीआई बोलता है बैंक से कि हमारे पास पैसा अपना डिपॉजिट कर दो, यानी आरबीआई बैंक से लोन लेता है, लेकिन एक्चुअल में आरबीआई बैंक से लोन नहीं लेता है। वो ये बोलता है कि तुम हमारे पास पैसा डिपॉजिट कर दो, हम तुमको अच्छा इंटरेस्ट रेट देंगे। वो ऐसा क्यों बोलता है वो भी अभी समझेंगे जब हम मॉनेटरी पॉलिसी टूल पढ़ेंगे। वो ये हम वही पढ़ रहे हैं, लेकिन जब हम पढ़ेंगे इन्फ्लेशन होता है तो क्या करता है आरबीआई, डिफ्लेशन होता है तो क्या करता है, समझ रहे हैं आप। तो रेपो का मतलब क्या होता है, रीपर्चेज एग्रीमेंट या फिर रीपर्चेज ऑब्लिगेशन, इसका फुल फॉर्म होता है। इसको रीपर्चेज ऑब्लिगेशन क्यों बोलते हैं? जब ये लोग लोन लेने जाते हैं आरबीआई से, तो आरबीआई ये बोलता है कि कोलेटरल के तौर पे, गिरवी के तौर पे तुम हमसे पैसे तो लिए जा रहे हो, गवर्नमेंट सिक्योरिटी डिपॉजिट करते जाओ, ठीक है। और मान लो कि तुमने, जैसे मान लो तुमने हमारे पास वर्थ रुपीज़ एक करोड़ की गवर्नमेंट सिक्योरिटी तुमने हमको दी, वर्थ रुपीज़ एक करोड़, ठीक है, जिनकी वर्थ इतनी है, तो हम तुमको, हम तुमको मात्र अस्सी लाख का लोन देंगे, अस्सी लाख का लोन देंगे। जब तुम हमें ये पैसा लौटाने आओगे ना, ठीक है, आ, ठीक है, जब तुम हमें पैसा लौटाने आओगे, ठीक है, तो एक तरह से, एक सेकेंड, यहाँ पे जैसे एक गवर्नमेंट सिक्योरिटी दी किसने, बैंक ने, किसको दी, आरबीआई को दी। ये एट अ डिस्काउंटेड रेट देता है। डिस्काउंटेड रेट मतलब जैसे कि फॉर एग्जांपल अस्सी लाख का ही दिया, ठीक है, या फिर मान लेते हैं इसको, कैसे मैं आपको समझाऊँ, रुको थोड़ा सा मुझे सोचने दो कैसे मैं आपको समझाऊँ बेटर तरीके से। हम्म, हम्म, हम्म। ठीक, तो अस्सी लाख रुपए मान लो, ठीक है, लोन दे दिया आरबीआई ने इसको, ठीक है। अब ये जब, ठीक है, ये ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी अगर मान लो कि बैंक नहीं अस्सी लाख रुपए चुका पाता है तो ये बेच देगा, तो उसका जो बीस रुपए, बीस लाख का जो प्रॉफिट है वो उसका एक तरह से वो प्रॉफिट हो गया। या फिर जब बैंक मान लेते हैं लोन इसको चुकाने वापस आएगा किसको, आरबीआई को, तो ये जो प्राइस है ना, क्योंकि उसको तो अस्सी लाख मिला था, क्योंकि उसको अस्सी लाख नहीं, अब ये जो तीनों गवर्नमेंट सिक्योरिटी हैं इसका जो प्राइस है ये चुकाना होगा किसको, ये चुकाना होगा आरबीआई को। तो ये जो डिस ये एक्चुअल में जो डिस्काउंटेड प्राइस पे जो ऑफर करी गई थी, ये है प्रॉफिट किसका, आरबीआई का। समझ में आया तो ठीक है, नहीं तो स्किप कर सकते हैं कि रीपर्चेज ऑब्लिगेशन का मतलब क्या है कि यहाँ पे जो government security as a collateral रखी जाती हैं, एट अ डिस्काउंट प्राइस दी जाती हैं, और वो जो बीच का जो मार्जिन होता है वो एक रेट होता है, और वो रेट को बोलते हैं रेपो रेट, ठीक है, रीपर्चेज ऑब्लिगेशन। तो यहाँ पे आप तीनों में डिफरेंस समझिए, इन दोनों को हम कलेक्टिवली, कलेक्टिव, कलेक्टिवली बोल देते हैं लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, ठीक है। अब यहाँ पे ओपन मार्केट ऑपरेशंस भी समझ लीजिए, ट्रेजरी बिल समझ लीजिए, उसके बाद एमएसएफ क्या होता है, देन मॉनेटरी पॉलिसी टूल को कैसे हमारी गवर्नमेंट यूज़ करती है, सॉरी आरबीआई यूज़ करती है to increase, to counter the inflation और डिफ्लेशन, वो भी पढ़ेंगे, ठीक। ओपन मार्केट ऑपरेशंस, इस पर्टिकुलर टूल का यूज़ करके गवर्नमेंट सिक्योरिटी को हमारी जो आरबीआई होती है वो बेचती या फिर खरीदती है, ठीक। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ की यहाँ पे इट इन्वॉल्व्स गवर्नमेंट सिक्योरिटी की बाइंग या फिर selling, this is called as open market operation, ठीक। जब गवर्नमेंट सिक्योरिटी को बाई करेगी आरबीआई, हमेशा ध्यान रखना इस चीज़ को कि जब भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी को बाई किया जाएगा तो अवज में उसके पैसा दिया जाएगा, ठीक है, पैसा दिया जाएगा। और जब सेल की जाएंगी गवर्नमेंट सिक्योरिटी, अगर मान लो कि मैं सेल कर रहा हूँ, गवर्नमेंट ये सिक्योरिटी है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, जी सेक है, जी सेक है, ठीक है, तो उसके वजह मैं पैसा लूँगा। ये चीज़ बस ध्यान रखना, आगे काम आएगी आपके ये, ठीक। तो अगर मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी दे रहा हूँ तो उसके आवाज़ में कुछ लूँगा और वो है पैसा, और अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटी ले रहा हूँ तो दूंगा कुछ और वो है पैसा। ट्रेजरी बिल क्या होते हैं, तो ये शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होती हैं, बस ऐसे समझ लो, शॉर्ट टर्म जी सेक्स होती हैं, शॉर्ट टर्म जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती हैं जिनका मैच्योरेशन पीरियड होता है, मैच्योरेशन पीरियड होता है, तीन तरह की होती हैं, एक तो 91 डेज़ की होती हैं, एक 182 डेज़ की होती हैं, और तीसरी होती हैं 364 डेज़ की। ये तीन तरह की मैच-, अ, ज-, ये ट्रेजरी बिल्स, टी बिल्स होते हैं। एमएसएफ क्या होता है, ये भी एक तरह के ओवरनाइट लोन्स हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा short term overnight loans to fulfil, to fulfil the liquidity requirements, to fulfil the liquidity requirements. जो बैंक होती है हमारी, जैसे मान लो कि, अ, रात भर के लिए लोन चाहिए, एक रात के लिए, ठीक है, कुछ मतलब बहुत ही शॉर्ट टर्म, बहुत ही इमरजेंसी टाइप जो लोन होता है वो एमएसएफ के अंदर आता है। ये जो होता है एलएएफ से 0.25%, इसी को हम 25 बेसिस पॉइंट के नाम से भी जानते हैं, हाई होता है। क्यों? क्योंकि आप ओवरनाइट ले जा रहे हो, एकदम से लो-, लोन लेने आओ, बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए लोन लेना आए हो, तो ये ज़्यादा होता है। बैंक रेट रेपो रेट में अगर बात करूँ तो बैंक रेट थोड़ा सा ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू रेपो का जो रेट होता है। कारण इसका ये होता है बिकॉज यहाँ पे बैंक्स ने कुछ आरबीआई ने कुछ कोलेटरल नहीं रखवाया है, तो अगर उसका पैसा डूब जाएगा तो फिर वो, अगर बैंक पैसा नहीं देगा तो उसका पैसा वो गया। फिर यहाँ पे क्या है कि उसके पास कुछ कोलेटरल है तो उसको बेच के वो पैसे को निकाल सकता है, ठीक। अब हम यहाँ पढ़ेंगे मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स को किस तरह से हमारी आरबीआई यूज़ करती है इन्फ्लेशन या फिर डिफ्लेशन को काउंटर करने के लिए। सबसे पहली सिचुएशन लेते हैं जहाँ पे हमारा इन्फ्लेशन इकोनॉमी में, मुद्रास्फीति हो रखी है इकोनॉमी में। इसका मतलब होता है इकोनॉमी में पैसा बहुत ज़्यादा है, इकोनॉमी में पैसा ज़्यादा है। अब हमें क्या करना है, इकोनॉमी में पैसे को कम करना है। अब इकोनॉमी में अगर मैं मुझे पैसा कम करना है तो मैं सीआरआर को क्या करूँगा, एसएलआर को क्या करूँगा, बैंक रेट को क्या करूँगा, रेपो रेट को क्या करूँगा, रिवर्स रेपो रेट को क्या करूँगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटी के साथ क्या करूँगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछता है। तो मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी को छोड़ के सबको बढ़ा दूंगा, सबको बढ़ा दूंगा। क्यों? यानी इंक्रीज कर दो, तो उससे क्या होगा, उससे मनी सप्लाई कम हो जाएगी। कैसे कम होगी वो समझो। C R R S L R मैंने रिक्वायरमेंट बढ़ा दी कि बैंक, सुनो अब तुम पाँच परसेंट नहीं, अब तुम्हें आज से दस परसेंट रखना होगा अपने पास, जितना भी पैसा आएगा दस परसेंट, यानी अब बैंक और कम पैसा लोन में घुमा पाएंगी, यानी इकोनॉमी में अब कम पैसा पहुंचेगा। Clear? Bank rate repo rate कम कर दिया, बैंक रेट और रेपो रेट को बढ़ा दिया, यानी कि अब बैंकों का आरबीआई से पैसा लेना हो गया महंगा। तो आरबीआई से पैसा लेना हो गया महंगा, तो वो भी बैंक भी अपनी ब्याज की दरें कर देंगी महंगी, यानी अब हम लोग लोन लेने के लिए उतने आतुर नहीं होंगे, क्योंकि हमें पता है ब्याज की दरें हैं महंगी, तो जब बहुत ही ज़रूरत का काम होगा तभी लोन लेंगे, यानी इकोनॉमी में नहीं पहुंचेगा पैसा। ठीक, उल्टा ले लेते हैं, मान लेते हैं कि बैंक उसने कम कर दिया, बैंक रेट रेपो रेट को कम कर दिया, इसका मतलब क्या हुआ, आरबीआई ने अगर कम कर दिया कि आओ हमसे पैसा और लो, और लो पैसा, जब और पैसा ये लेंगे हमसे कौन, बैंक, तो लोगों को भी खूब देंगे, यानी इकोनॉमी में पैसा बढ़ेगा। लेकिन वो हमें करना नहीं है क्योंकि इन्फ्लेशन इकोनॉमी में, तो हमें ऐसी इकोनॉमिक पॉलिसी लेके आनी है जो कि इकोनॉमी से पैसे को कम कर सके। तो सर अगर रेपो रेट जो होता है रिवर्स रेपो रेट का उल्टा है या फिर reverse repo rate repo rate का उल्टा है। रेपो रेट में क्या है कि बैंक आरबीआई के पास जा रही थी लोन लेने, रिवर्स रेपो रेट में आरबीआई बैंक के पास लोन लेने जा रहा है। लेकिन फिर मैंने तुम्हें एक चीज़ बताई थी कि एक्चुअल में वो लोन नहीं है, होता क्या फिर, तो कायदे से आपको ये लगना चाहिए कि रेपो रेट बढ़ाएंगे तो फिर रिवर्स रेपो रेट घटाना चाहिए इन्फ्लेशन केस में, लेकिन ऐसा नहीं है, सब बढ़ेगा। कारण इसका ये है, रिवर्स रेपो रेट का मतलब ये है कि आरबीआई बैंक से बोलता है कि आओ और हमारे पास पैसे डिपॉजिट कर दो, तुम खूब पैसा हमारे पास डिपॉजिट कर दो। बैंक बोला क्यों? बोलता है तुम जितने में लोन में पैसा घुमा रहे हो, वैसे भी लोग ज़्यादा लोन वोन ले नहीं रहे इस समय, तो हमारे पास डिपॉजिट कर दो, हम तुमको अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट देंगे। तो बैंक बोलता है अच्छा ऐसा है क्या, तो जितना पैसा वहाँ डाल देगा, यानी अब उसके पास इतना पैसा नहीं बचा कि लोगों को दे। एक तरह से उसने क्या किया, एक तरह से उसने इकोनॉमी से पैसा खींच लिया आरबीआई ने। कैसे? उसने बोला हम तुम्हें ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देंगे अगर तुम हमारे पास पैसा रखोगे तो। यानी कि रिवर्स रेपो रेट इंक्रीज करने से क्या हुआ, इकोनॉमी से पैसा खींच गया, ज़्यादा नहीं पहुंचा। क्लियर? गवर्नमेंट सिक्योरिटी के साथ क्या करेंगे बताइए, जी सेक के साथ। तो मैंने तुम्हें ये बताया था कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी, मुझे पैसे को खींचना है तो मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी को सेल करूंगा। क्यों? मैं लोगों के हाथ में सिक्योरिटी थमा के पैसा ले लूँगा, क्योंकि हाथ में एक टाइम पे एक ही चीज़ हो सकती है, या गवर्नमेंट सिक्योरिटी या पैसा। तो अगर मैंने सेल कर दी गवर्नमेंट सिक्योरिटी तो अब मेरे हाथ में पैसा होगा, यानी जिसको दिया उससे मैंने पैसा ले लिया, यानी पैसे को खींच लिया। इस तरह की इकोनॉमिक पॉलिसी को बोलते हैं हॉकिश या फिर डियर या फिर टाइट मॉनेटरी पॉलिसी। कब अडॉप्ट की जाती है? जब इकोनॉमी में पैसा ज़्यादा हो, इन्फ्लेशन वाली सिचुएशन हो। इसका उल्टा डिफ्लेशन में कर देंगे, बताने की ज़रूरत है? बिल्कुल नहीं। ये मॉनेटरी पॉलिसी कौन डिसाइड करता है? एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बैठती है, वो डिसाइड करती है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी आरबीआई की तरफ से बैठती है, इसमें गवर्नमेंट का नहीं होता है कोई। छः सदस्य की होती है, सिक्स मेंबर्ड होती है, जिसमें कि आरबीआई का चेयरमैन भी इज़ अ मेंबर, आरबीआई का जो चेयर, सॉरी हाँ, आरबीआई का जो चेयरमैन है वो एक मेंबर होता है इसमें। ठीक, किसी को कोई दिक्कत यहाँ तक समझ में आ गया सभी को कैसा क्या लगाएंगे? और इसका उल्टा होता है डॉविश मॉनेटरी पॉलिसी, ठीक है, इसका ऑपोजिट होता है, ऑपोजिट होता है डॉविश। तो अगर मान लो कि डिफ्लेशन या फिर इकोनॉमी में पैसा, जैसे मान लो है फेस्टिव सीजन है, फेस्टिव सीजन में मान लो कि और, और, और डिमांड बढ़ानी है, और डिमांड बढ़ानी है, ठीक है, तो आरबीआई क्या करेगी? आरबीआई करेगी कि सीआरआर एसएलआर सब कम कर देगी, बैंक रेट कम कर देगी, ताकि बैंक के पास ज़्यादा पैसा हो जाए। बैंक के हाथ में ज़्यादा पैसा होगा तो लोगों के हाथ में भी ज़्यादा पैसा होगा, सिंपल। लिक्विडिटी ट्रैप एक ऐसी सिचुएशन होती है कि जहाँ पे चाहे कुछ भी कर ले आरबीआई, लोग कुछ करते ही नहीं है, लोग अपने पास पैसे रखे हो ना तो कंजम्पशन कर रहे हैं ना से बैंक में पैसा डिपॉजिट कर रहे हैं, पता नहीं क्या, तो लिक्विडिटी ट्रैप वो सिचुएशन होता है, लिक्विडिटी ट्रैप हो गई है, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे कि अगर एक आपसे पूछ लो फिस्कल पॉलिसी क्या होती है, फिस्कल पॉलिसी तो वो पॉलिसी जो गवर्नमेंट लेती है, फिस्कल पॉलिसी वो होती है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अडॉप्ट करती है इस इन्फ्लेशन वगैरह को सबको काउंटर करने के लिए। जैसे मान लेते हैं फिस्कल पॉलिसी के टूल हो गए मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी हो गई, या फिर टैरिफ हो गया, टैक्स हो गया, ठीक है, टैरिफ हो गया, ये सब। ये क्या होता है, जैसे मान लेते हैं टैक्स इंक्रीज कर दिया गवर्नमेंट को, अगर चाहिए कि लोगों के हाथों में पैसा ना बचे रहे ज़्यादा, टैक्स बढ़ा देगी गवर्नमेंट। टैरिफ क्या होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जो टैक्स लगता है उसको टैरिफ बोलते हैं, ठीक है। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में जो चीज़ों पे टैक्स लगता है उसको टैरिफ बोलते हैं, ठीक है। तो वो बढ़ा देगी तो उस उससे हो जाएगा। तो आप समझ पा रहे होंगे जो आरबीआई लेती है, देश की सेंट्रल बैंक लेती है, उसको बोलते हैं मॉनेटरी पॉलिसी टूल, और जो गवर्नमेंट लेती है उसको बोलते हैं fiscal policy. Is that clear यहाँ तक सभी को? किसी को कोई डाउट यहाँ तक? किसी को डाउट? हम्म, ओके। अब आते हैं क्वालिटेटिव टूल। जो अभी तक देख रहे थे ये सारे क्वांटिटेटिव टूल्स थे, ये सारे जो थे ये क्वांटिटेटिव टूल्स थे, कहीं ना कहीं क्वांटिटी पे डिपेंड हो रहे थे, five percent, three percent, four percent quantity पे डिपेंड हो रहे थे। अब यहाँ पे हम देखेंगे कुछ क्वालिटेटिव टूल्स होते हैं, जैसे कि change in marginal requirements, change in marginal requirements, या फिर एक होता है हमारा rationing of credit, rationing of credit, moral suasion, moral suasion, moral suasion मतलब स्यापा। स्यापा मतलब जैसे कि गवर्नमेंट या फिर अर्ज कर रही है सभी से, आरबीआई बोल रही है कि प्लीज़ उतना मतलब लोन लीजिए या फिर ज़्यादा लोन ना लीजिए, इस तरह का जो स्यापा कर रही है वो खुद से ज़्यादा नहीं कुछ कर रही है, तो उसको बोलते हैं मॉरल सुएशन। गवर्नमेंट जैसे आप हम लोग लोन लेने जाते हैं, ठीक है, तो उसमें ये होता है कि जितना हम कोलेटरल रख रहे हैं गिरवी का, जैसे मान लो एक लाख रख रहे हैं तो उसमें अस्सी लाख मिलेगा, अस्सी लाख रुपए लोन मिलेगा। ये होती है मार्जिनल रिक्वायरमेंट, ठीक है। तो गवर्नमेंट अगर मार्जिनल रिक्वायरमेंट बढ़ा दे कि अगर अस्सी, अगर अस्सी लाख का लोन लेना है तो दो, दो करोड़ तक का कुछ तुम गिरवी रखोगे तभी मिलेगा, तो क्या लोन लेंगे ज़्यादा लोग? नहीं लेंगे। यानी कि उसने क्या किया, मार्जिनल रिक्वायरमेंट को चेंज करके या फिर इंक्रीज करके क्या कर दिया, उसको कम कर दिया।
राशनिंग ऑफ क्रेडिट, इसका मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर सेक्टर में बैंक बोलेगा कि इंटरेस्ट रेट को कम कर दो, या फिर एक पर्टिकुलर सेक्टर में इंटरेस्ट रेट को ज़्यादा कर दो, क्योंकि अगर उसको आरबीआई को लगा, क्योंकि आरबीआई इन्फ्लेशन को देखता है, हमने देखा था सीपीआई कंबाइंड का यूज़ करता है हमारी जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है, तो उसको लगा कि यार ये मतलब डब्ल्यूपीआई को देखा, उसने देखा कि ये होलसेल के साइड से मैन्युफैक्चरिंग साइड से ज़्यादा है, तो वो ज़्यादा मतलब इन्फ्लेशन हो रहा है, तो बोलेगा यहाँ पे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट में तुम लोन दो ताकि लोग कम लोन लें और यहाँ पे कम इन्फ्लेशन रहे, ठीक है। और इन्फ्लेशन जैसे हमने बताया नमक की तरह होता है, ज़रूरी भी है लेकिन थोड़ा सा, तो अगर मान लो कि इकोनॉमी ग्रो नहीं कर रही है तो उस केस में हमारी जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी वो डॉविश मॉनेटरी पॉलिसी अपनाएगी, इंटरेस्ट रेट सब कुछ कम कर देगी, C R S L R कम कर देगी, बोलेगी और लोगों को लोन दो, सिंपल, ठीक है। तो ये क्वालिटेटिव टूल्स हैं, वो क्वांटिटेटिव टूल्स हैं, ठीक है। मॉनेटरी एग्रीगेट पे हैं, उससे पहले ये पढ़ लेते हैं जो हमने स्किप किया था, एनबीएफसी। तो एनबीएफसी जो होते हैं can not accept demand deposit, ध्यान रखना, ठीक है, can not accept demand deposit, यानी डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकते, यानी वो उस तरह के डिपॉजिट जहां लोग तुरंत आके अपना पैसा निकाल लें, वो तरह के डिपॉजिट ये एक्सेप्ट नहीं कर सकता है। और एक तरह का हमारा इंस्टीट्यूशन होता है N B F C, N B F C M F Is, इसको बोलते हैं non banking financial companies, micro finance institutions बोलते हैं इसको। ये हमारी एक मालेगाम कमेटी बनी थी 2010 में, उसने इसके सेटअप के रिगार्डिंग, ठीक है, हम्म, तो उसने इसके सेटअप के रिगार्डिंग बोला था कि एक तरह का एनबीएफसी सेटअप होना चाहिए, माइक्रो फाइनेंस, मतलब एक माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन सेटअप होना चाहिए एनबीएफसी के अंदर, और उसको बोलते हैं, मतलब किस कमेटी ने बोला था, मालेगाम कमेटी, ठीक है, मालेगाम कमेटी 2010, 2010 में, ठीक है। इसमें हमें इतना ही पढ़ने की ज़रूरत है, और तो कुछ इसमें ज़रूरत है नहीं उतना। एनबीएफसी में <laughs> can not accept demand deposit, और ये मालेगाम कमेटी याद रखिएगा। और अभी जब हम पढ़ेंगे बासेल नॉर्म्स तो वहाँ पे कुछ चीज़ अभी देखेंगे एनबीएफसी के बारे में, बाकी तो एक बार मैं और देख लेता हूँ एनबीएफसी तो कुछ नहीं है यहाँ पे छूट रहा है, एसएचजी भी हो गया, जेएलजी भी हो गया, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस पे सारी चीज़ें हो गई, सेबी ये सब हो गया, हम्म, सारी चीज़ें हो गई हैं, ठीक है। और इसमें ये चीज़, एक सेकेंड कहाँ गया, इसमें ये चीज़ ऐड कर सकते हो कि ये चेक इशू नहीं कर सकती हैं, can not issue checks, cheque भी इशू नहीं कर सकती हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा बस। और ये चीज़ ध्यान रखना कि ये रजिस्टर्ड होती हैं, ठीक है, these are registered under companies act के अंदर रजिस्टर्ड नहीं होती हैं, these are मतलब कंपनीज एक्ट है लेकिन 2013 वाला नहीं है, रजिस्टर्ड अंडर कंपनीज एक्ट 1956, उन्नीस सौ छप्पन का जो कंपनीज एक्ट है उसके द्वारा रजिस्टर्ड है उसमें, ठीक है। अभी आते हैं the very important concept and that is monetary aggregate. आपने ज़रूर देखा होगा M M naught, M one, M two, M three, M four, ये सब आपने देखे होंगे। इनको कहते हैं मॉनेटरी एग्रीगेट। तो ये हमारी कंट्री में लिक्विडिटी को एक्सप्रेस करने के डिफरेंट तरीके होते हैं और अभी आप सीखेंगे लिक्विडिटी क्या होती है, लिक्विडिटी लिक्विडिटी जो मैं बार बार कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हम इसके मॉनेटरी एग्रीगेट देखते हैं। एम नॉट है, एक एम वन है, एम टू है, एम थ्री है और एम फोर है। एम नॉट क्या होता है? ये होता है करेंसी इन यूज़, ठीक है, currency in use plus deposits with RBI, या फिर डिपॉजिट्स, हाँ deposits with RBI. M one क्या होता है? एम वन होता है एम वन को ले लो, एम नॉट को ले लो, यानी कि currency in use plus deposit with RBI plus demand deposit. M two क्या है? एम वन को उठा लो प्लस पोस्ट ऑफिस की जो सेविंग्स हैं उनको इंक्लूड कर लो। एम थ्री क्या है? एम वन को ले लो प्लस उसमें टाइम या फिर टर्म डिपॉजिट जोड़ दो। एम फोर क्या है? एम थ्री को उठा लो और उसमें all deposits with post office को जोड़ दो, मिल जाएगा आपको एम फोर, ठीक है, विद पोस्ट ऑफिस, ठीक है, विद पोस्ट ऑफिस। अब इसके डिफरेंट नेम्स होते हैं, जैसे कि हमें पता होना चाहिए कि एम नॉट को हाई पावर्ड मनी के नाम से जानते हैं इसको, ठीक है, high powered money. M one को हम एम वन और एम नौ एम टू को कलेक्टिवली बोलते हैं नैरो मनी, ठीक है, दोनों को कलेक्टिवली बोलते हैं नैरो मनी। एम थ्री और एम फोर को कलेक्टिवली बोलते हैं ब्रॉड मनी। और एम थ्री को ध्यान रखना, it is a measure of, ध्यान रखना अगर कभी इस तरह से पूछ ले measure which of the following is a measure of aggregate money, तो आपका आंसर एम थ्री होगा, ठीक। High powered money, narrow money, broad money, समझ गया, मेजर ऑफ एग्रीगेट मनी है ये चीज़। अब narrow money M M M one और एम टू क्यों बोल रहे हो और एम थ्री एम फोर को ब्रॉड मनी क्यों बोल रहे हो, और ये लिक्विडिटी क्या होती है? देखिए लिक्विडिटी का मतलब होता है पैसा, ऐसे समझ लो। लिक्विडिटी का मतलब एक तरह से पैसा, कैश। मेरे हाथ में दस हज़ार रुपये हैं, एक हाथ में, एक हाथ में है चेक दस हज़ार रुपये की। ज़्यादा लिक्विड कौन होगा? ज़्यादा लिक्विड कैश होगा। एक हाथ में मेरे पास कैश है, एक हाथ में मेरे पास चेक है दस हज़ार रुपये की, और तीसरा हाथ तो है नहीं मेरे पास, तो चलो मैं गले में लटका लेता हूँ दस हज़ार रुपये की सोने की चेन, ठीक। तीनों में लिक्विड ज़्यादा कौन होगा और सबसे कम कौन होगा? तो तीनों में सबसे ज़्यादा लिक्विड कैश होगा, कैश से ज़्यादा लिक्विड तो कुछ हो ही नहीं सकता है, ठीक, इकोनॉमी में। उसके बाद चेक होगा, बिकॉज चेक बैंक में जाऊंगा तुरंत पैसा आ जाएगा, इतना भी तुरंत नहीं, लेकिन हाँ कायदे से बोलना चाहिए तो गोल्ड ज़्यादा लिक्विड है चेक से। क्यों?
क्योंकि गोल्ड अगर मैं कहीं जाऊंगा, गोल्ड गोल्ड तुरंत दूंगा तुरंत पैसा आ जाएगा, चेक मुझे बैंक में लगाना पड़ेगा, वो फिर एक दो दिन में क्लियर होगी, समझ रहे हैं। तो सबसे कम लिक्विड कौन हुआ? चेक हुआ। सबसे ज़्यादा हुआ कैश, और बीच में कौन आया? गोल्ड चेन आ गई। तो लिक्विडिटी शायद आप समझ पा रहे होंगे लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है, ठीक है। अब आते हैं क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी। ये कुछ नहीं, इरविन फिशर जी ने दी थी, जिनके बारे में हमने मनी इल्यूजन का कॉन्सेप्ट पढ़ा था, उन्होंने दी थी। उन्होंने बोला था कि अगर इकोनॉमी में आप पैसा डाल दोगे, इकोनॉमी में पैसा बढ़ा दोगे तो चीज़ों के प्राइस ही बढ़ जाएंगे। सिंपल सी चीज़ उन्होंने बोली थी, लेकिन तब उस समय काफ़ी इंपॉर्टेंट थी कि आपने मनी सप्लाई एम अगर बढ़ा दिया तो उसका वेलोसिटी ऑफ सर्कुलेशन बढ़ जाएगा, जो कि बराबर होगा प्राइस के और जितना ट्रांजैक्शन हो रहा है। ये फॉर्म, ये इक्वेशन याद रखिएगा, M V is equals to P T, जहाँ पे एम दिखा रहा है आपके मनी सप्लाई को, वी दिखा रहा है velocity of circulation of money. What is velocity of circulation of money? कि पैसा जो है, मान लेते हैं एक दस रुपए का जो नोट है वो कितने हैंड्स एक्सचेंज कर रहा है, कितना सर्कुलेट हो रहा है, कितना घूम रहा है इकोनॉमी में, उसको बोलते हैं velocity of circulation of money. P है जनरल प्राइस लेवल, ठीक है, और टी है ट्रांजैक्शन कितना हो रहा है। ये दिया था इरविन फिशर जी ने। आगे है बेजल नॉर्म्स। बेजल नॉर्म्स ये इंटरनेशनल, ये बेजल एक सिटी है स्विट्ज़रलैंड में, जहाँ पे सिटी इन स्विट्ज़रलैंड, जहाँ पे कन्वेंशन हुआ था, बेसल कन्वेंशन, और इसमें ये 1974 में हुआ था, 1974 में, और by the group of ten, G ten जो कंट्रीज़ थी उनके द्वारा ये हुआ था 1974 में, कि बैंकिंग सिस्टम को कैसे और इम्प्रूव किया जा सकता है, बैंकिंग सिस्टम को और कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है। और ये यहाँ पे हमारा बेसल में ही इंटरनेशनल जो बैंकिंग एसोसिएशन है उसका भी हेडक्वार्टर है। तो बेसल नॉर्म्स में कुछ स्टैंडर्ड सेट किए गए कि देखिए बैंक्स जी, सुनिए ध्यान से, जब आप पैसा देते हैं तो आपके पास डिफरेंट तरह के लोग आते होंगे, ठीक है, और सबकी अलग पैसे देने की क्षमता, लौटाने की क्षमता होगी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लेते हैं कि कोई पर्सन ए आता है जो सैलरीड है, सैलरीड उसको सैलरी मिल रही, बी है धंधा करने के लिए, बिजनेस करने के लिए लिया जा रहा है और कोई ज़्यादा कोई बहुत बड़ा बिजनेस वाला नहीं है, ऐसे अभी जस्ट स्टार्ट करने वाला। सी है माल्या टाइप के लोग, माल्या टाइप के लोग मतलब इनका पास्ट रिकॉर्ड सही नहीं है, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ए लौटा देगा, कम चांसेस है कि बी लौटाएगा, और सी के तो बहुत ही कम चांसेस हैं, ठीक है। तो आप इसी तरह से अपने लोन को भी डिवाइड करो और, और इन पे रिस्क अटैच करो कि इस पे कितना रिस्क है, इस पे कितना रिस्क है, इस पे कितना रिस्क है। उसको बोलते हैं रिस्क टू, ठीक है, उसको बोलते हैं रिस्क टू वेटेड एसेट्स।
तो बेजल ने कुछ स्टैंडर्ड सेट किए। उसने ये बोला कि जो आपका कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है वो आठ परसेंट होना चाहिए, एट परसेंट होना चाहिए ऑफ रिस्क वेटेड एसेट्स का। रिस्क वेटेड एसेट मतलब आप जितना पैसा घुमाए हो उसमें से कैलकुलेट कर लो कितने में रिस्क है, उसका आठ परसेंट इस तरह से आपको मेंटेन करके रखना है या फिर आपको इतने में रिस्क लेना है। ये है capital to risk weighted ratio eight percent होता है आठ, मतलब, अ, ये नॉर्मल बैंक्स के लिए। और जो हमारे N B F C M F, M, M F Is होते हैं, non banking financial companies, micro finance institutions होते हैं, इनके लिए होता है फिफ्टीन परसेंट। यही चीज़ fifteen percent of risk weighted asset आपको मेंटेन करके रखना है। ये होता है इन लोगों के लिए रिस्क रिक्वायरमेंट। क्लियर है? अब आ जाते हैं एन पी एज और बैड बैंक्स क्या होती हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो एसेट हमने बैंक के पढ़े, एसेट बैंक के लिए क्या होता है, जो वो लोन में पैसा घुमाता है, यही होता है। लेकिन लोन में पैसा घुमाता है वो सारा लोन, जो लोन का पैसा है वो बैंक के पास वापस तो आता नहीं है, उसमें तो काफ़ी चला जाता है। तो तीन तरह के एसेट होते हैं। रेगुलर एसेट मतलब जिससे रेगुलर उससे इनकम आ रही है बैंक को, रेगुलरली जिसने लोन ले रखा है वो रेगुलरली इंटरेस्ट रेट पे कर रहा है। एक होते हैं हमारे स्ट्रेस्ड एसेट, कि आ नहीं रहा है, टाइम पे नहीं आ रहा है, कभी कभी आ जाता है कभी कभी नहीं। और तीसरा होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, वो एसेट जो परफॉर्म करना ही बंद कर दिया, कुछ नहीं आ रहा है, उसको फिर तीन कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं, सब स्टैंडर्ड, डाउटफुल और लॉस्ट एसेट। लॉस एसेट वो होता है भूल जाओ, राइट ऑफ कर दो उस लोन को, राइट ऑफ कर दो मतलब अब उसको हटा दो अपनी बुक से, मेंटे बुक से हटा दो, अब वो नहीं आएगा पैसा। सब स्टैंडर्ड और डाउटफुल थोड़ा आने की उम्मीद होती है। अब क्योंकि आने की उम्मीद होती है तो ऐसे इस उसको उस उम्मीद से बैड बैंक्स को सेटअप किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। ये बैड बैंक्स क्या होती हैं, नाम भले इनका बैड बैंक्स है लेकिन ये अच्छा काम करती हैं। इस बैंक के एनपीए को लेंगी, बोलेंगी कितना एनपीए दिखाओ तुम, किस किस ने ले रखा है, फिर अपने तरीके से ये उसको निकालेंगे उस पैसे को, जितना पैसा निकल आएगा उसमें कुछ कमीशन अपना काट के बैंक को लौटा देंगी, तो बैंक का भी प्रॉफिट, इनका भी प्रॉफिट। तो हमारी कंट्री ने, मतलब हमारी इंडिया ने अभी दो तरह की बैड बैंक सेटअप करी है, एक तो national asset reconstruction company N A R C और एक सेटअप करी है I D R C, Indian debt resolution company I D R C. ठीक है, तो बैड बैंक क्या होती हैं, जो एन पी ए या फिर स्ट्रेस्ड एसेट को लेके आती हैं, जो बैंक का होता है। ठीक है, इसी के लिए आपके कुछ एक्ट भी बनाए गए हैं। फिर क्वेश्चन करते हैं, एक तो इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड 2016 का, ठीक है, यानी कि अगर किसी ने मतलब किस तरह से आप पैसे को ले सकते हैं उसका पूरा इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, और एक है सारफेसी एक्ट, ठीक है, सारफेसी, ठीक है, एक्ट, ये 2002 का है, ठीक है।
ये 2002 का है, ठीक है, सारफेसी एक्ट। इसका फुल फॉर्म अगर बात करें तो बड़ा लंबा चौड़ा सा है कुछ, ठीक है, जैसे कि आई थिंक ये है कि securitization and reconstruction of financial assets and securities interest act, इस तरह से है, ठीक है। ये बैंक्स या फिर अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को अलाउ करता है कि जिसने भी जो भी गिरवी रख के लोन लिया था आप उसको ऑक्शन कर दो, उसकी नीलामी कर दो, उसको बेच दो रिकवर करने के लिए लोन के लिए, हम उसमें ज़्यादा टांग नहीं अड़ाएंगे, गवर्नमेंट बोलती है, ठीक है। तो ये होती है हमारी सारफेसी एक्ट के थ्रू ये पॉसिबल हो पाया। अब करिए क्वेश्चन को, which of the following is not a function of central bank of India, which of the following, जल्दी से करिए क्वेश्चन को, एक एक करके अटेम्प्ट करिए करिए। सारगेसी नहीं है प्रगति पांडे, सारफेसी है वो, ठीक है, SARFAESI. Not a function, it controls the money supply, it acts as a banker of the country, banker of bank of banks, bank, uh, lender of last resort, it accepts a deposit from public, गलत है, ठीक है, पब्लिक से डिपॉजिट नहीं एक्सेप्ट करेगी। Which of the following statement about the Reserve Bank of India is correct, RBI के संबंध में इनमें से कौन सा सही है? In 1931 the Indian Central Bank Inquiry Committee revived the issue of establishment of okay, the RBI is commenced operation in 1935, सही है, कौन सा इनकरेक्ट पूछा। 1929 द हिल्टन, गलत है ये, ठीक है, 1926 में बनी थी ये। A project for purveying micro credit by linking self help group, इसी की मैं बात कर रहा था। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए बैंक लिंकेज प्रोग्राम स्टार्ट किया था कि बैंक्स को सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के साथ लिंक किया था। नाबार्ड ने ये प्रोग्राम स्टार्ट किया था 1992 में, 1992 में। The micro finance movement in India was formally launched on a pilot basis by the dash and dash. तो इसको नाबार्ड ने लॉन्च किया था 1992 में, अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। A form of financial service which provides small loans and other financial services to poor and low income household is called as microfinance, commercial mortgage, invoice financing या फिर पर्सनल फाइनेंस। तो इसको बोलते हैं माइक्रो फाइनेंस, सूक्ष्म वित्त, ठीक है। The interest rate at which RBI provides overnight liquidity to banks, overnight liquidity क्या होगा आंसर? रेपो रेट कहाँ है repo rate? Option number, option number C, repo rate, ठीक। Who among the following formulates the monetary policy in India? कौन मॉनेटरी पॉलिसी मौद्रिक नीति बनाता है देश में? आरबीआई, नीति आयोग, फाइनेंस कमीशन या फिर मॉस्पी? आरबीआई बनाता है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बैठती है। अब पढ़ेंगे गरीबी के बारे में, 5 ईयर प्लान और ख़त्म हम लोगों का लेक्चर, ठीक है। सभी लोग एक लंबी गहरी सांस ले लेंगे, फिर स्टार्ट करते हैं पॉवर्टी, उसके बाद 5 ईयर प्लान और इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो 3-4 है हमारी, ठीक है, 5 मिनट का टॉपिक है और ख़त्म, ठीक है।
स्टार्ट करते हैं गरीबी, पोवर्टी। तो पोवर्टी की अगर बात करें तो इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं कि पोवर्टी एस्टिमेशन, इसका जो पोवर्टी, इसका एस्टिमेशन कब से चालू हुआ था, इसका थोड़ा बैकग्राउंड और फिर मतलब कि प्री इंडिपेंडेंस और पोस्ट इंडिपेंडेंस। तो अगर हम प्री इंडिपेंडेंस की बात करें, ठीक है, यानी इंडिपेंडेंस के समय की पहले की बात करें, तो सबसे पहले, सबसे पहले it was done by firstly Dada Bhai Naoroji ji ने। दादा भाई नौरोजी जी ने पोवर्टी लाइन अनऑफिशियल तौर से दी थी, लेकिन दी थी इन्होंने अपनी किताब poverty and un-British rule in India, जिसमें कि इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ की भी बात कही थी, ठीक। फिर इसके बाद हमारी बनती है एक नेशनल प्लानिंग कमेटी बाई, किसने बनाई थी बताइए? National planning committee by Subhash Chandra Bose ji. इन्होंने इस कमेटी का गठन किया। कब? इन द ईयर 1938, 1938 में। इसके बाद आता है हमारा बॉम्बे प्लान। बॉम्बे प्लान किस ईयर में आता है? ये आता है 1944, 1944 में, जिसमें कि हमारे कुछ इन्फ्लुएंशियल बिजनेसमैन लीडर्स ने इंडिया के डेवलपमेंट के लिए एक प्लान रखा था, जिसको बॉम्बे प्लान बोलते हैं, और इसमें उन्होंने पचहत्तर रुपये पर कैपिटा पर ईयर का एक मार्क सेट किया था। ये है प्री इंडिपेंडेंस के टाइम का। अब बात करते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस के टाइम पे क्या क्या हुआ पोवर्टी को लेके। तो पोस्ट इंडिपेंडेंस सबसे पहली जो हमारी कमेटी बनती है उसका नाम था दांडेकर और रथ कमेटी। दांडेकर एंड रथ कमेटी बनती है। इसने सबसे पहला असेसमेंट किया पोस्ट इंडिपेंडेंस पोवर्टी का वो करने के लिए, ठीक है, और इसने एनएसएसओ का डेटा यूज़ किया और इसने एक तरह से एक्सपेंडिचर बेस्ड पोवर्टी लाइन दी कि कितना लोग खर्च करते हैं तो उसके बेसिस पे आप पुअर या फिर आ, बोलोगे कि कोई पुअर है या नहीं है। एक्सपेंडिचर बेस्ड पोवर्टी लाइन दी इसने। फिर दूसरी कमेटी हमारी बनती है अलाग कमेटी। ये कमेटी बनती है 1971 में, 1971 में दांडेकर रथ। फिर आती है अलग कमेटी। ये जो कमेटी है बनती है 1979 में और इसने सबसे पहले न्यूट्रिशन बेस्ड पोवर्टी लाइन दी। कैसे? Nutrition based. फिर आती है हमारी तीसरी कमेटी जिसका नाम था लकड़वाला कमेटी, ठीक है, Lakdawala committee in the year 1993। इसने स्टेट वाइज पोवर्टी लाइन दी और पोवर्टी लाइन का इसका जो आधार था वो सीपीआई का डेटा था। CPI industrial worker, CPI agricultural labours, इसका इसने डेटा यूज़ किया इस पर्टिकुलर पोवर्टी लाइन को देने के लिए। फिर हमारी चौथी कमेटी यहाँ पे बनती है जिसका नाम था तेंदुलकर कमेटी।
तेंदुलकर कमेटी ने ये बोला कि जो बेसिक नीड्स होती हैं उसको चेक करिए, उसके बेस पे आप पॉवर्टी लाइन दीजिए, या फिर जो परचेजिंग पावर पैरिटी है उसके बेसिस पे। अब परचेजिंग पावर पैरिटी क्या होती है? परचेजिंग पावर पैरिटी का मतलब होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने दो कंट्री को लिया, यूएसए को और इंडिया को, मैंने एक सेम बास्केट ऑफ गुड लिया कि मैंने फॉर एग्जांपल एक सोप ले लिया, एक ऑयल ले लिया, एक कोई फूड आइटम ले लिया, ठीक है, तीनों चीज़ यहाँ पे और तीनों चीज़ें सेम वहाँ पे यूएसए में ली, तो उसको फिर मैंने कंपेयर करवाया, तो फिर मैंने देखा कि वही सेम चीज़ का जो प्राइस है यूएसए में ज़्यादा है और इंडिया में कम है। तो ये कॉन्सेप्ट हम जीडीपी में भी यूज़ करते हैं कि भाई पीपीपी टर्म्स में जीडीपी यूएसए की ज़्यादा लग सकती है, मतलब सॉरी वैसे ज़्यादा लग सकती है नॉमिनल टर्म्स में, लेकिन जब पीपीपी टर्म्स में बात करेंगे परचेजिंग पावर प्रायोरिटी के टर्म्स में, तो हमें पता चलेगा कि एक्चुअल में वहाँ पे चीज़ों के प्राइस ज़्यादा है, तो वहाँ की जीडीपी ऐसा नहीं कि ज़्यादा है, बट वहाँ पे प्राइस ज़्यादा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बताना चाहिए तेंदुलकर कमेटी। और तेंदुलकर कमेटी ने ध्यान रखना इन्हीं के बेसिस पे रिकमेंडेशन पे 2011-12 में, बिकॉज तेंदुलकर कमेटी की अगर बात करें 2009 में बनी थी, तो 2011-12 में पॉवर्टी लाइन दी गई। और ये पॉवर्टी लाइन के जो डेटा है आपको पता होना चाहिए, ये डेटा, सारे डेटा तो इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं बट ये इंपॉर्टेंट है। रूरल के लिए क्या थी पॉवर्टी लाइन और अर्बन के लिए क्या थी? तो रूरल की अगर बात करें तो आठ सौ सोलह रुपये महीने, eight sixteen rupees per month, और अर्बन के लिए बात करें तो हज़ार रुपये महीने, ठीक है, थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ। और इसमें यह भी फिर पता चला कि percentage of people below poverty line, BPL household, अगर हम बात करें पर्सन्स कितने हैं, तो दिस इज़ 21.9%, जिसमें कि रूरल में है 25.7%, ये डेटा है रूरल का, और जिसमें कि 13.7% है अर्बन का डेटा। ये डेटा आपको पता होना चाहिए जो 2011-12 के बेसिस पे था, ठीक है। और पॉवर्टी रेशियो कितना है इंडिया का, पॉवर्टी रेशियो ये निकल के आया 29.5%। पॉवर्टी रेशियो मतलब, या फिर इसको हम पॉवर्टी रेशियो मतलब हो गया कि कितने पुअर लोग हैं डिवाइड बाई टोटल पॉपुलेशन क्या है, ठीक है। पॉवर्टी रेशियो उससे निकल आता है। इसी को हम हेड काउंट रेशियो भी बोलते हैं। हेड काउंट रेशियो का मतलब होता है proportion of population living below poverty line, ठीक है। अभी आते हैं the last committee was the Rangarajan committee, ठीक है। The last committee is our Rangarajan committee, जो कि बनी थी इन द ईयर 2014, 2014 में। इसने डिफरेंट कैटेगरीज क्रिएट की थी, calorie based, protein based, fat based, इस तरह से, ठीक है। और इसने जो है मॉडिफाइड मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड की भी चर्चा करी थी, ठीक है, रेफरेंस पीरियड। तो इसे क्वेश्चन इसी तरह से दे देता है, ठीक है। और अब यहाँ पे थोड़ा सा लॉरेंस कर्व और गिनी कोफिशिएंट के बारे में बात कर लेते हैं। जो लॉरेंस कर्व है वो हमारा बताता है किसके बारे में, ये इनइक्वालिटी के बारे में बताता है, ठीक है, ध्यान रखना, इनइक्वालिटी के बारे में। गिनी कोएफिशिएंट जो है, गिनी कोएफिशिएंट बताता है भाई, ये लॉरेंस कर्व अगर हम बात करें तो कुछ इस तरह से बनता है, ठीक है, इस तरह से, ये मतलब लाइन ऑफ, इसको लाइन ऑफ इक्वालिटी बोलते हैं, ये जो लाइन है ना इसको लाइन ऑफ इक्वालिटी बोलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, लाइन ऑफ इक्वालिटी है। जो लोग इसके नीचे हैं, ठीक है, वो पुअर हो जाएंगे, ठीक है, मतलब इस तरह से, और ये अमीर हो जाएंगे। तो वो कितना डिफरेंस है वो हमें दिखाता है लॉरेंस कर्व, ठीक है, लाइन ऑफ इक्वालिटी ये है जो एकदम आ, बीच से पास हो रही है ओरिजिन से। गिनी कोएफिशिएंट क्या है? तो गिनी कोएफिशिएंट एक कोएफिशिएंट है जो कि इनइक्वालिटी या फिर इक्वालिटी को एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसका जो वैल्यू है वो जीरो से लेके वन तक वेरिएट करता है। जीरो का मतलब होता है परफेक्ट इक्वालिटी, जीरो का मतलब होता है परफेक्ट इक्वालिटी, और वन का मतलब होता है परफेक्ट इनइक्वालिटी, परफेक्ट इनइक्वालिटी। तो दोनों में से आप किसी एक को याद कर लो, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे। किसी एक को याद कर लो, जीरो या वन में कौन परफेक्ट इक्वालिटी या फिर कौन परफेक्ट इनइक्वालिटी है, ताकि आपको हमेशा के लिए याद रहे। क्वेश्चंस अटेम्प्ट करिए जल्दी से, ठीक है। ये पीडीएस वाला मत करिए, इंपॉर्टेंट नहीं, ये करिए। पॉवर्टी रेशियो कितना है अभी इंडिया का? Which of the following committees was formed to estimate poverty line in India? दो क्वेश्चंस करिए जल्दी से। Poverty ratio has decline to how much in 2011-12? तो अभी मैंने आपको बताया था कि पॉवर्टी रेशियो अगर इंडिया में बात करेंगे 2011-12 के बेसिस पे, तो तेंदुलकर कमिटी 21 परसेंटेज ऑफ, एक सेकेंड, तो पॉवर्टी रेशियो के वैसे परसेंटेज तो आपका 21.9 है, बट यहाँ पे क्या पूछ रहा है, पॉवर्टी रेशियो, तो ये तो 21.9 ही होगा इसका आंसर, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर होगा, 21.9%। Which of the following committees was formed to estimate poverty in India? तो अभी हमने देखा Tendulkar committee, option number D, ठीक है, आसान सा ही क्वेश्चन आएगा। तेंदुलकर कमिटी, अलग committee, Rangarajan committee, Dandekar and Rath committee. अभी आते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट्स। तो आप में से किसी का एक क्वेश्चन आया था जब मैं आपको बजट के बारे में पढ़ा रहा था, करंट अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, किससे रेमिटेंसेस किस में आएगा, तो अब आएगा रेमिटेंसेस आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट है भुगतान संतुलन में। तो जो हमारी कंट्री इंपोर्ट करती है, एक्सपोर्ट करती है, तो उसका पूरा जो ब्यौरा होता है वो बैलेंस ऑफ पेमेंट में मेंटेन किया जाता है। जिस तरह हमारे बजट के दो हेड होते हैं, करंट और कैपिटल, उसी तरह बैलेंस ऑफ पेमेंट वाला जो अकाउंट होता है उसमें दो हेड होते हैं, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट।
करंट अकाउंट में क्या क्या आता है, कैपिटल अकाउंट में क्या क्या आता है आपको पता होना चाहिए। तो करंट में आता है हमारे एक्सपोर्ट और import of goods, export and import of services, ठीक है। इनको हम विजिबल्स बोलते हैं और इनको हम इनविजिबल्स बोलते हैं, इनको टेंजिबल्स बोलते हैं, इनको इंटेंजिबल्स बोलते हैं, मैं बता चुका हूँ। तो जो भी ट्रेड हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज का, वो यूनिलेटरल ट्रांसफर्स, मतलब कि जो भी ग्रांट्स वगैरह दिए जा रहे हैं गवर्नमेंट के द्वारा, वो आते हैं आपके करंट अकाउंट में। And income receipts and payments, वो आते हैं इसमें आपके। कैपिटल अकाउंट में इन्वेस्टमेंट आ जाती हैं। इन्वेस्टमेंट दो तरह की होती हैं आपकी, F D I foreign direct investment, और दूसरी होती है F P I foreign portfolio, foreign portfolio investment, या फिर इसी को फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट भी बोलते हैं, F, F I I. F D I ध्यान रखना, एफ डी आई एक स्टेबल इन्वेस्टमेंट होता है किसी कंट्री के लिए, और एफ आई आई या फिर एफ पी आई एक तरह की हॉट मनी होती है, इसी को हम बोल सकते हैं हॉट मनी, ठीक, उतना, इतना स्टेबल नहीं होता है। कुछ बोरो किया, अब याद करिए जब हम लोग पढ़ रहे थे बजट वाला कैपिटल हेड, तो वहाँ पे भी जो लोन वगैरह बोरोइंग और लेंडिंग, लोन देना लोन लेना, वो कैपिटल हेड में आ रहा था। यहाँ पे भी वही है। वहाँ पे हम पढ़ रहे थे जो ग्रांट्स थे, वहाँ पे भी हम लोग पढ़ रहे थे कि जो ग्रांट्स थे, यानी कि एक कंट्री के द्वारा किसी दूसरे को दिए गए ग्रांट, यानी कि जो अनुमोदन थे, जो कि वापस लौटने की जिसकी उम्मीद नहीं होती, वो किस में आ रहे थे, रेवेन्यू साइड में। यहाँ पे भी तो करंट, यहाँ पे रेवेन्यू की जगह करंट अकाउंट है, तो वो वहाँ पे जा रहे हैं, ठीक है। तो अभी सेम ही है अगर हम देखें तो। और change in foreign exchange reserves, ये आपके आते हैं कैपिटल अकाउंट। बस आपको दो चीज़ें पता होनी चाहिए। दो चीज़ें क्या है, एक तो ये कि जो ट्रेड होता है गुड्स एंड सर्विसेज का वो करंट में जाता है, प्लस जो ग्रांट्स होते हैं वो इसमें आ जाते हैं। कैपिटल में अगर हम बात करें तो इन्वेस्टमेंट और बोरोइंग और लेंडिंग इसमें आती है। अगर मैं बात करूं जो बोरोइंग और लेंडिंग हुई है, जो उसका इंटरेस्ट है वो किस में जाएगा, वो करंट अकाउंट में जाएगा, जिस तरह हमारा वो रेवेन्यू साइड में जा रहा था बजट में, ठीक है, तो इंटरेस्ट इसमें आ जाएगा आपका, ठीक है। चलिए तो अभी आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं what is current account deficit. तो जैसे वहाँ पे हमने डेफिसिट पढ़ा था, जैसे वहाँ पे हमने बजट में पढ़ा था कि अगर हमारा एक्सपेंडिचर जो खर्चे हैं अगर वो प्राप्ति यानी रसीद से ज़्यादा हो जाएंगे तो डेफिसिट होगा। ऐसे ही करंट अकाउंट डेफिसिट होता है। करंट अकाउंट डेफिसिट का मतलब है कि जहाँ पे आपके डेफिसिट बढ़ गए। क्या चीज़, किसका डाउट आया सर, तो उसमें क्या ये इंक्लूड नहीं करेंगे क्या, किसको इंक्लूड नहीं करेंगे, हम्म, किसको इंक्लूड नहीं करेंगे? तो current account deficit, current account deficit यहाँ पे भी यानी एक तरह से क्या हो रहा है, सिंपल इंपोर्ट आपके ज़्यादा हैं एक्सपोर्ट से, ठीक है। इंपोर्ट जब ज़्यादा होते हैं एक्सपोर्ट से तो किसी भी कंट्री का करंट अकाउंट डेफिसिट हो जाता है, ठीक। ट्विन डेफिसिट क्या होता है? ट्विन डेफिसिट होता है जब किसी कंट्री को करंट अकाउंट डेफिसिट भी झेलना पड़ रहा है प्लस फिस्कल डेफिसिट, यानी उसका बजट भी घाटे में चल रहा है प्लस उसके इंपोर्ट भी ज़्यादा एक्सपोर्ट से। इस केस में क्या होगा, ट्विन डेफिसिट, दो दो डेफिसिट हैं, करंट अकाउंट और फिस्कल डेफिसिट। इंडिया ने बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस देखा था 1991 में, जब हमारे फॉरेक्स रिजर्व्स ख़त्म हो गए थे, मतलब मतलब ऑलमोस्ट ख़त्म हो गए थे फॉरेक्स रिजर्व्स।
फॉरेक्स रिजर्व्स की अगर बात करें, इसमें मेनली तीन चीज़ें आती हैं। एक तो फॉरेन करेंसी एसेट्स आते हैं, दूसरे गोल्ड रिजर्व्स आते हैं, ठीक है, गोल्ड किसी कंट्री के पास रिजर्व्स कितने वो आते हैं। फिर इसमें एस डी आर आते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट्स आते हैं, जिसमें कि पांच तरह की करेंसी से मिल के ये बनता है एस डी आर। और चौथा है हमारा R T P, that is reserve tranche position. इसका रिजर्व ट्रैंक पोजीशन का मतलब होता है कि हर कंट्री I am F यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में कुछ पैसा डिपॉजिट करके रखता है, उसको बोलते हैं रिजर्व ट्रैंक पोजीशन। तो ये हमारा काफ़ी कमज़ोर हो गया था। तो फिर वहाँ पे हमने इंट्रोड्यूस किए L P G reforms. L P G reforms हमें इंट्रोड्यूस करने पड़े बिकॉज हम I am F के पास लोन लेने हमें जाना पड़ा, और that was the only time जब हम लोन, लोन लेने गए आर बी आई के पास, और उसने हमें एक शर्त पे लोन दिया कि अगर हम अपनी जो इकोनॉमी है उसको लिबरलाइज करेंगे, ठीक है, उसको प्राइवेटाइज करेंगे, मतलब प्राइवेटाइज, प्राइवेट प्लेयर्स को भी खोले, मतलब प्लेयर्स को मौका देंगे खेलने के लिए, बिकॉज अभी तक हो क्या रहा था, हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट थी वो प्राइवेट प्लेयर्स को बहुत ही कम अलाउ कर रही थी, मतलब पूरा एक तरह से हम बोल सकते हैं ज़्यादातर सोशलिस्ट इकोनॉमी की तरफ हमारा ट्रेंड झुकाव था, जिसकी वजह से प्राइवेट प्लेयर उतना नहीं आ पा रहा था, इन्वेस्टमेंट बाहर देशों से नहीं आ पा रहा था। तो इसीलिए हमने कहा कि आप लिबरलाइज करिए, बा-, बाकी देशों से, बाहरी देशों से जब तक इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा तब तक आपके पास ये सब नहीं आएगा, आपका कैपिटल अकाउंट तगड़ा नहीं होगा। तो अगर आपको और अच्छा फॉरेक्स रिजर्व ला-, ले, रखना है अपने पास तो इन्वेस्टमेंट को और लीजिए, F D I, F P I, F, F I I, इनको और ज़्यादा लीजिए आप, ठीक है, तभी आपका ये और बेटर हो पाएगा, ठीक है। लिबरलाइज-, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड इसको जी को बोलते हैं क्या, ग्लोबलाइजेशन, ठीक, क्लियर है यहाँ तक सभी को। अब आते हैं कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। Current account of balance of payment does not include which of the following. तो करंट अकाउंट में इनमें से क्या नहीं आता है, investment, transfer payments, trade in goods या फिर ट्रेड इन सर्विसेज, बताइए जल्दी से। Which of the following items does not directly affect the current account balance of India. दो क्वेश्चंस के आंसर बताइए जल्दी से। और इस समय हमारे प्राइम मिनिस्टर कौन थे देश के, जब एलपीजी रिफॉर्म्स हुआ तो पीवी नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट थी, ठीक है, पीवी नरसिम्हा राव। और इस समय हमारे प्राइम मिनिस्टर थे कौन, मनमोहन सिंह जी, ठीक। चलिए आंसर दीजिए जल्दी से इन क्वेश्चंस के। अभिषेक ठाकुर, हाय प्रीति, अच्छा हाय लगेगी प्रीति की तुम्हारी, ध्यान रखना। Current account balance does not include, तो इन्वेस्टमेंट नहीं होंगी, ये कैपिटल अकाउंट में आएगा, ठीक है, ये कैपिटल साइड में जाएगा। Which of the following items does not directly affect the current account balance of India. इनमें से करंट अकाउंट बैलेंस को कौन अफेक्ट नहीं करता डायरेक्टली, तो, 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 तो कौन अफेक्ट नहीं करेगा, रेवेन्यू, रेवेन्यू वगैरह जो होता है ये सब आपका बजट में आता है, ये बैलेंस ऑफ पेमेंट में नहीं आता है, क्लियर। अगला है, अब आते हैं फाइव ईयर प्लान और लास्ट हमारा टॉपिक है ये।
किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई यहाँ अब तक कुछ balance of payment, current account deficit या फिर किसी में? और अगर हम बात करें तो ये यही सारी चीज़ें होती हैं जो हमें एक तरह से किसी कंट्री का बताती हैं कि उसका फॉरेन एसेट कितना क्या होगा, ठीक है। किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ तक? सर रेमिटेंसेस किसमें? रेमिटेंसेस इसमें आएंगे करंट अकाउंट में, ठीक है। रेमिटेंसेस इसमें आएंगे आपके करंट अकाउंट में। रेमिटेंसेस जिन लोगों को नहीं पता क्या होते हैं, तो जो भारत के नागरिक बाहर देशों में रह रहे हैं तो वो अपने घर में पैसे भेजते हैं, अर्न करते हैं, मान लेते हैं यूएसए में रहते हैं और डॉलर्स में अर्न करते हैं, तो जो डॉलर भेज रहे हैं ना, वो जो डॉलर है ना, वो आएगा करंट अकाउंट में। तो जो भी ट्रेड होता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट, तो वो सब फॉरेन करेंसी इन सब में होता है, तो वो सब बैलेंस ऑफ पेमेंट में मेंटेन होता है। तो अगर बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस हो गया था 1991 में हमारे इंडिया में, तो इसका मतलब है हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व्स ख़त्म हो गए थे कि हम इंपोर्ट जरा सा भी कुछ कर पाएँ। क्लियर? चलिए अभी आगे बढ़ते हैं और देखते हैं फाइव ईयर प्लान, पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो जल्दी से ये बेसिक क्वेश्चन कहाँ से दीजिए कि हम लोगों ने फाइव ईयर प्लान लिए कहाँ से। और एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए, अभी सीपीओ में क्वेश्चन पूछा गया इस बार कि फाइव ईयर प्लान को ही हम ट्वेंटी ईयर प्लान ही बोल सकते हैं, बिकॉज इसमें पाँच साल का तो प्लान होता ही था, साथ साथ बीस साल का भी एक मोटा मोटा हम लोग टारगेट लेके चलते थे कि भाई हमारा इतना टारगेट है, ठीक है। फाइव ईयर प्लान ये हमारा यूएसएसआर, जो अर्स्टवाइल यूएसएसआर यानी कि जो अभी प्रेजेंट टाइम में रशिया जो पहले यूएसएसआर हुआ करता था, वहाँ से हमने फाइव ईयर प्लान को बोरो किया था, ठीक है। तो पहला जो हमारा पंचवर्षीय योजना है वो उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू होता है और छप्पन तक चलता है। देखिए यहाँ पे मैंने चीज़ें लिखी नहीं है, चाहता तो मैं लिख के लिए भी यहाँ पे आपके लिए ला सकता था, लेकिन उससे ये होता कि फिर आप एक्टिव रिकॉलिंग ना करते, खुद से आप रिकॉल करिए कि आप क्या क्या इसे इसे रिकॉल कर पा रहे हैं, और फिर जो मैं एक्स्ट्रा आपको चीज़ अगर बताता हूँ तो उसको आप नोट करिएगा, ठीक है, उस पर ज़्यादा फोकस करिएगा। तो टाइम पीरियड तो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये बेस था आपका हैरड डोमर मॉडल पे, ठीक है, हैरड डोमर मॉडल पे बेस था। और इसमें अगर हम बात करें तो टारगेट हमने रखा था 2.1% का और अचीव किया था 3.6%, ठीक। यहाँ पे हमारा मेन फोकस थोड़ा सा एग्रीकल्चर पे था, बिकॉज अभी हमारे खाने के ही वांदे पड़े हुए थे हमारे, क्योंकि अंग्रेजों ने इतनी जम के लुटाई मचाई थी। आपने वो एक <laughs> वीडियो देखा है, एक जर्नलिस्ट हैं पलकी शर्मा उपाध्याय, अभी हमारा मतलब चंद्रयान सफल हुआ था ना, चंद्रयान थ्री, तो एक ब्रिटिश जर्नलिस्ट ने बोला था कि इंडिया ने हमसे लोन लिया था, हमसे एड लिया था, और हमें ऐसे देशों से ले लो, लोन नहीं देना चाहिए जो कैपेबल हैं स्पेस प्रोग्राम करने के लिए, तो इस वजह से ब्रिट इंडिया हमारा लोन लौटा है। तो हमारी जो जर्नलिस्ट हैं पलकी शर्मा उपाध्याय, उन्होंने ये बोला कि अच्छा अगर ऐसे लोन की बात है तो चलिए इसको क्यों ना बैक डेट से चालू करते हैं।
तो कुछ अगर एस्टिमेट माने तो उन्होंने बोला कि 45 ट्रिलियन डॉलर ये ये ब्रिटेन ने लूट की थी। तो ये जो लूट का पैसा क्यों ना पहले ये इसको ब्रिटेन लौटा दिया। और हाँ, उन्होंने ये भी बोला कि ये जो है ये three times of current Britain का जीडीपी है। ठीक है, तो वही है कि इतना भयंकर लूट मचाई थी कि हमें एग्रीकल्चर पे पहले पहले फोकस करना पड़ा था। फिर हमारा आया सेकंड फाइव ईयर प्लान। इसका टाइम पीरियड था 1956 से लेकर 61 तक। Second five year plan was based on the model of PC Mahalanobis. PC Mahalanobis के जन्म दिवस पे ही हम इंडियन सॉरी हाँ स्टैटिस्टिक्स डे, सांख्यिकी दिवस के रूप में भी मनाते हैं। जरा बताइए कब मनाते हैं पीसी महालनोबिस? ठीक है, इस पे फोकस रखा गया था रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन पे। रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब तीव्र आर्थिक, किस तरह से हम इंडस्ट्रीज़ को डेवलप करें रैपिडली। और इसी टाइम पे हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी भी आई थी 1956 वाली, जो कि हमारी दूसरी इंडस्ट्रियल पॉलिसी थी, जिसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। 4.5% हमने टारगेट रखा था, अचीव हम कर पाए थे 4.3%, तो मॉडरेटली ठीक ठाक था। फर्स्ट वाला सक्सेसफुल था बिकॉज जितना टारगेट रखा था उससे ज़्यादा अचीव किया। थर्ड फाइव ईयर प्लान आया 1961 से 62, बट ये हमारे लिए टाइम अच्छा नहीं रहा बिकॉज 1962 में चाइनीज़ एग्रेशन हमें फेस करना पड़ा। ठीक है, 1965 में पड़ोसी मुल्क हमारा है ना पाकिस्तान, इसने कुछ इसको चुल मची हुई थी, तो इस वजह से ये उतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया। टारगेट यहाँ पे रखा गया था सेल्फ रिलायंट, सेल्फ रिलायंट और self generating economy, self reliant and self generating economy के टारगेट रखे गए थे यहाँ पे, और 5.6% के टारगेट रखा गया और बहुत भयंकर फेलियर झेलना पड़ा, आधा ही अचीव कर पाए 2.8%, तो it was a major failure. Fourth five year plan, चतुर्थ 69 से 74। अब यहाँ बात आती है छाछठ के बाद सीधे उनहत्तर कैसे आ गया, तो छाछठ से लेके यानी 1966 से लेके 1969 तक हमने किया प्लान हॉलीडे, क्योंकि इतना ज़्यादा फेल हो गए कि हमें थोड़ा सा ब्रेक लेना पड़ा, तो हमने हॉलीडे कर दी फाइव ईयर प्लान की, प्लान हॉलीडेज। इन्हीं को हम एनुअल प्लान भी कभी-कभी पूछ लेता है, जैसे सीपीओ में भी पूछ ले एनुअल प्लान, तो एनुअल प्लान देके भी पूछ सकता है 66 से लेके 69 के बीच में, जब हमारा थर्ड फाइव ईयर प्लान के बाद में। फोर्थ में 1969 से लेकर 1974 तक रन किए। यहाँ पे जो हमारे टारगेट थे that was growth with stability, ठीक है, ग्रोथ करना है लेकिन स्टेबिलिटी के साथ करना है, ठीक। यहाँ पे स्माइलिंग बुद्धा, जो हमारा पहला अंडरग्राउंड न्यूक्लियर, अ, प्रोजेक्ट था, जिसको हम बोलते हैं स्माइलिंग बुद्धा प्रोग्राम, उसको हमने एग्जीक्यूट किया। फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम लेके आए यहाँ पे, फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम यहाँ पे लेके आए। बिकॉज अगर आप याद करें या फिर अगर आपको पता होगा तो सबसे ज़्यादा highest decadal growth rate in population India में कब हुई? सत्तर से अस्सी के दशक में, समझ रहे हैं आप। तो वो पीरियड था रैपिड ग्रोथ का। तो फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम यहाँ पे भी था, फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में भी आएंगे, वहाँ पे भी था कि किस तरह से पॉपुलेशन लिमिटिंग मेजर्स लिए जाएं, ठीक है। और ये जो था आपका रुद्र एलन मॉडल पे बेस्ड था, ठीक है, रुद्र एलन मॉडल पे बेस्ड था। इसी को हम बोलते हैं कि भाई गडगिल प्लान, ठीक है, गडगिल प्लान या फिर गडगिल योजना पे बेस्ड था। कहीं कहीं पे गडगिल को थर्ड फाइव ईयर प्लान के अंडर लिखा गया है, तो एग्जाम में इस तरह से नहीं पूछेगा, या तो एक ही होगा थर्ड या फिर फोर्थ, ठीक है। तो इस वजह से याद रखना, अगर फोर्थ ना हो तो फिर थर्ड होगा गडगिल वाला, ठीक है। फिफ्थ पे आते हैं। और हाँ, इसी टाइम पे तो मैंने आपको बताया था जो हमारे चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, fourteen banks were nationalised during this period. फिर अगर हम बात करें फिफ्थ फाइव ईयर प्लान की, तो पंचवर्षीय जो पांचवी पंचवर्षीय योजना चौहत्तर से लेकर अठहत्तर तक चली। और इसमें इसमें अगर हम बात करें फोर्थ में क्या टारगेट रखा, कितना अचीव किया, तो 5.7 परसेंट का टारगेट रखा और 3.3 परसेंट यानी अटर फेलियर ये भी हुआ, ठीक है। फिफ्थ में अगर बात करें तो यहाँ टारगेट हमने रखा attainment of self reliance, attainment of self reliance. यहाँ पे गरीबी हटाओ का नारा दिया गया इंदिरा गांधी जी के द्वारा, ठीक है, गरीबी हटाओ बाई इंदिरा गांधी जी के द्वारा दिया गया। और यहीं पे आपका 20 पॉइंट प्रोग्राम दिया गया गरीबी हटाने के लिए, 20 पॉइंट प्रोग्राम आया। और यहीं पे लॉन्च किया गया minimum needs programme. I hope सभी लोग अपने से एक्टिव रिकॉलिंग कर रहे होंगे पहले से, ठीक है। और ये आपका बेस था डीपी धर मॉडल पे, ठीक ठीक है, डीपी धर मॉडल पे बेस था। और यहाँ पे अगर हम बात करें 4.4 परसेंट का टारगेट रखा गया, बट अचीव यहाँ पे हम 4.8 परसेंट किए, that means relatively slightly successful था। और ध्यान रखना यहाँ पे पॉपुलेशन रिडक्शन प्रोग्राम लिए गए थे। टाइम पीरियड याद रखिएगा कि सेवेंटीज़ के टाइम पे बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हुई थी, तो पॉपुलेशन लिमिटिंग जो रिडक्शन प्रोग्राम है वो फिफ्थ में लिए गए थे, ठीक है। Population reduction. Sixth five year plan देखिए अस्सी से शुरू हुआ, अठहत्तर के बाद सीधे अस्सी से शुरू हो रहा है, ये दो साल बीच में क्या हो गया? तो ध्यान रखना कि 1978 से लेके 80 के बीच में आते हैं रोलिंग प्लान, क्योंकि गवर्नमेंट चेंज हो जाती है। इनके टाइम पे फिफ्थ फाइव ईयर प्लान के टाइम पे रहती है इंदिरा गांधी जी की सरकार, ठीक है। अच्छा पहले भी देख लेते हैं पहले किस किस की सरकार रही, मतलब कौन प्राइम मिनिस्टर रहा। तो यहाँ पे इंदिरा गांधी थी, इसके पहले भी इंदिरा जी थी, ठीक है, इंदिरा जी थी, और इसके पहले तीनों में नेहरू थे, ठीक है, तीनों में नेहरू प्राइम मिनिस्टर थे। यहाँ पे भी, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, ठीक है, तीनों में नेहरू ही प्राइम मिनिस्टर थे। चौथे में चौथे में गांधी, इंदिरा गांधी आती हैं, फिफ्थ में अगेन इंदिरा गांधी आती हैं, एंड देन सिक्स्थ में आ, होता क्या है कि सिक्स्थ आने से पहले दो साल तक इनकी गवर्नमेंट चेंज हो जाती है, जनता गवर्नमेंट आ जाती है, और यहाँ पे ये लोग लेके आते हैं रोलिंग प्लान। रोलिंग प्लान का मतलब होता है कि हर साल ये लोग एनुअल टारगेट या फिर एनुअल प्लान भी इनको बोल देते हैं, तो हर साल ये टारगेट फिक्स करेंगे। जैसे अठहत्तर में, जैसे उन्यासी में टारगेट सेट किया और साल के अंत तक देखेंगे वो टारगेट अचीव हुआ कि नहीं हुआ, और अगर नहीं हुआ तो फिर उसको मॉडिफाई करेंगे। तो ये थे रोलिंग प्लान। दो साल में फिर से कांग्रेस गवर्नमेंट आ गई, तो सिक्स फाइव ईयर प्लान आ जाता है उन्नीस सौ अस्सी से पिचासी के बीच में, यानी कि अगेन इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट आ जाती है। यहाँ पे जो टारगेट रखे जाते हैं वो 5.2 परसेंट रखे जाते हैं और अचीव होते हैं 5.7 परसेंट। बाकी इसमें सच कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको याद करनी हो। सेवेंथ में अगर बात करें तो यहाँ पे आ जाते हैं अब राजीव गांधी जी, ठीक है, यहाँ पे आ जाते हैं राजीव गांधी जी 1985 से लेकर 90 के बीच में। यहाँ पे जो मेन टारगेट था वो फोकस था फूड, वर्क एंड प्रोडक्टिविटी पे। फूड, वर्क और प्रोडक्टिविटी पे, एफ डब्ल्यू पी करके शॉर्ट में आप रख सकते हैं। यहीं पे हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ का कॉन्सेप्ट दिया गया कि किस तरह से हम लोग जो ग्रो कर रहे हैं वो बहुत ही कम ग्रोथ रेट है, लेकिन फिर भी हम सेटिस्फाइड हैं। मतलब एक basic basis basic Hindu philosophy पे बेस है कि हिंदू फिलोसफी कहती है कि कम में रहो, कम में सर्वाइव करो और उसी में खुश रहना सीखो। तो ये एक कॉन्सेप्ट दिया था, तो उसको बोलते हैं, खैर उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन क्योंकि अभी रिसेंट में रघुराम राजन ने इस टर्म को बोला था, इसलिए अगर पूछ ले कि हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ क्या है, तो इसका मतलब ये है कि जो स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट होती है या फिर हुई थी इंडिया की इस टाइम पे नाइनटी सेवन फाइव ईयर प्लान के टाइम पे, और फिर भी उसमें हम खुश थे, ठीक है। तो राजीव गांधी इस समय थे और फूड वर्क प्रोडक्टिविटी, बस ये याद रखना है। देन अगेन देखिए 90 खत्म हुआ और इसके बाद अब 92 से एट फाइव ईयर प्लान चालू होता है। उसका रीज़न ये है कि अभी बताया था 91 में हमें इकोनॉमिक क्राइसिस झेलना पड़ा, इकोनॉमिक क्राइसिस झेलना पड़ा, इसलिए हमने क्या किया 1991 और 1992 के लिए हम एनुअल प्लान्स लेके आए हैं। एनुअल प्लान्स ध्यान रखना, एनुअल प्लान्स इनको बोलते हैं, और जो छाछठ से लेकर उनहत्तर जो प्लान हॉलीडेज थे उनको भी एनुअल प्लान दे के पूछ सकता है आपसे, लेकिन दोनों एक साथ नहीं होंगे, चिंता ना करिए, ठीक है। तो एनुअल प्लान के बाद अब यहाँ पे आते हैं पीवी नरसिम्हा राव, ठीक है, क्योंकि मैंने मैंने अभी बताया कि उस 1991 का जो हमारा इकोनॉमिक क्राइसिस था, बिकॉज राजीव गांधी जी की डेथ हो गई, ठीक है, पीवी नरसिम्हा राव, तो उनकी डेथ के बाद ये प्राइम मिनिस्टर बने, कांग्रेस से ही थे। तो इन्होंने इकोनॉमी को अब चलाया एट्थ फाइव ईयर प्लान के टाइम पे। टारगेट यहाँ पे अगर बात करें सेवेंथ वाले में रखे गए थे फाइव और अचीव किया गया सिक्स पॉइंट जीरो टू।
मॉडरेटली सक्सेसफुल ये भी था आपका। और एट्थ की अगर बात करें तो eighth was based on the model of, ध्यान रखना, इंडिकेटिव प्लानिंग। अगर आपसे क्वेश्चन पूछते हैं कि इंडिकेटिव प्लानिंग किसमें थी, तो एट्थ फाइव ईयर प्लान में थी। इंडिकेटिव प्लानिंग क्या होती है? जहाँ पे सेक्टोरल टारगेट रखे जाते हैं कि इस सेक्टर में इतना अचीव करना है, इस सेक्टर में इतना अचीव करना है, that is called as indicative planning. Sectoral targets fix किए जाते हैं। यहाँ पे जो हमने टारगेट रखा that was 5.6% का और अचीव जो हमने किया 6.8% का था, ठीक है। नाइन्थ टेंथ ये सब आपको नहीं करना है, इलेवेंथ का आपको करना है, बाकी इसके बाद ऐसा कोई ब्रेक नहीं था बीच में, ठीक है। इलेवेंथ में बस आपको इसका टारगेट पता होना चाहिए। The target was faster and sustainable growth, faster and sustainable growth यहाँ पे टारगेट था। और ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में अगर बात करें, बस एक वर्ड और एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा, faster, faster sustainable and inclusive growth. ये टारगेट था ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में, which was the last five year plan. पाँच साल चल नहीं पाया था, 2012 से लेकर 14 तक ही चल पाया। एंड then आपको पता है कि 2014 में गवर्नमेंट चेंज हुई एंड फर्स्ट जनवरी 2015 को नीति आयोग सेटअप हो गया, ठीक है, जिसने कि फाइव ईयर प्लान को हटा दिया national institute of for transforming India ने, जिसके चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और ये सब आप बताइए कौन है सीईओ, और किसी को कुछ डाउट हो पूछिए और जल्दी से इन क्वेश्चंस को अटेंड करिए। फिर हम लोग करते हैं हमारा आखिरी इंडस्ट्रियल पॉलिसी और उसके बाद ये हमारा आज का लेक्चर ख़त्म यहीं पे। तो अगर हम बात करें कौन होता है चेयरमैन, मोदी जी होंगे चेयरमैन, ठीक है, पीएम मोदी। और बी वी आर सुब्रमण्यम कौन है इसके सीईओ हैं, और सुमन बेरी वाइस चेयरमैन है, ठीक है, सॉरी हाँ वाइस चेयरमैन है, ये सीईओ है और ये है हमारे चेयरमैन, ठीक है। ये हमारी एक नॉन स्टैट्यूटरी या फिर एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल या फिर एग्जीक्यूटिव बॉडी है, ध्यान रखना, executive. Five year plans of India were centralized economic and social growth uh, modelled after those prevalent in, यहाँ से लिए थे हमने। Which of the following sectors was the focus of the first five year plan का फोकस क्या था? Service sector, agriculture sector, industrial sector या फिर पब्लिक सेक्टर। तो फोकस था हमारा फर्स्ट में agriculture sector, option number B यहाँ पे सही आंसर होगा। The second five year plan had a major goal of achieving which of the following. Second, second का था क्या था? इंडस्ट्री सेटअप करना, ठीक है। यहाँ पे हमारी काफ़ी इंडस्ट्रीज भी सेटअप हुई, जैसे कि आ, हमने सेटअप किया फर्स्ट में अगर हम बात करें फर्स्ट वाले में, तो यहाँ पे हमने कुछ डैम सेटअप किए, जैसे कि भाखड़ा नंगल डैम जो कि लार्जेस्ट डैम है, हाईएस्ट ग्रेविटी डैम है इंडिया का, ठीक है। हीराकुड डैम जो कि इंडिया का लॉन्गेस्ट डैम है, किस नदी पे है ज़रा जल्दी से बताइए दोनों। यहाँ पे हमने Rourkela steel plant in Odisha setup किया, दुर्गापुर इन वेस्ट बंगाल किया, ठीक है, ये सबने किया। राउरकेला अगर हम बात करें किसकी हेल्प से किया, जर्मनी की हेल्प से। दुर्गापुर अगर बात करें यूके की हेल्प से किया हमने, ठीक है। एंड भिलाई किया छत-, भिलाई किया छत्तीसगढ़ में रशिया की हेल्प से, ये ध्यान रखना सेकंड फाइव ईयर प्लान के टाइम पे। भाखड़ा सतलज पे, हीराकुड आपका महानदी पे है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है five year plans, plan holidays is from, plan holidays कब से कब तक थे? थर्ड फाइव ईयर प्लान के बाद उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उनहत्तर के बीच में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा। अठहत्तर से अस्सी के बीच में क्या आए थे? रोलिंग प्लान आए थे। और नाइनटीन नाइन्टी से लेके नाइन्टी टू तक क्या आए थे? एनुअल प्लान्स आए थे। क्लियर, एनुअल प्लान्स। अगला क्वेश्चन है choose the correct pair from the following options. कौन प्राइम मिनिस्टर था किसके टाइम पे? तो भाई सिक्स्थ के टाइम पे राजीव गांधी थे, बिल्कुल नहीं, इंदिरा गांधी जी थी। सेवेंथ पे आए थे हमारे राजीव गांधी जी, तो सेवेंथ में राजीव गांधी थे, ये भी गलत हो जाएगा। एट्थ में पीवी नरसिम्हा राव थे, फोर्थ में इंदिरा गांधी थी, फिफ्थ में आपकी इंदिरा गांधी थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक। अगला है industrial policy and this is the last topic for the day. चलिए तो आप बने रहिएगा कायदे के साथ, क्योंकि ये हमारा लास्ट टॉपिक और सबसे सबसे छोटा सा टॉपिक है ये, ठीक है, सबसे छोटा सा है, लेकिन क्वेश्चंस निकल आते हैं इससे भी, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं औद्योगिक नीति। तो सबसे पहली जो हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई थी देश की, that was in the year 1948, 1948 में हमारी पहली, अ, पॉल-, ये इंडस्ट्रियल पॉलिसी औद्योगिक नीति आई। यहाँ से बिगिनिंग हुआ लाइसेंस राज का। बिगिनिंग ऑफ लाइसेंस राज क्यों बोला हमने? इसलिए बोला बिकॉज गवर्नमेंट ने मोनोपोली स्टैब्लिश कर ली। गवर्नमेंट ने बोला कि हम ही यहाँ पे, हम ही मतलब इन इन सेक्टर्स में हम ही सिर्फ रूल करेंगे, हम ही मार्केट वो सब करेंगे, ऑपरेट करेंगे, तुम नहीं करोगे, मतलब तुम मतलब प्राइवेट नहीं करोगे, और करना है तो लाइसेंस लेना पड़ेगा। तो लाइसेंस राज, और लाइसेंस से फिर क्या बढ़ा, करप्शन बढ़ा कि भाई जिसको लाइसेंस लेना होता तो घूस खिलाता था, ठीक है। तो लाइसेंस राज चालू हुआ, और ये एंड कहाँ पे हुआ, एंडेड एट, बताइए जल्दी से, अभी बताया था किस ईयर में एंड हुआ था ये, जल-, जल्दी से, ठीक है। ये हमारी पहली थी, 1948 में आई थी, गवर्नमेंट ने अपनी मोनोपोली स्टैब्लिश कर ली, ठीक है, ऐसे लाइसेंस राज, और ये एंड हुआ 1991 में जब हमने एलपीजी रिफॉर्म्स लेके आए। फिर हमारी सेकंड इंडस्ट्रियल पॉलिसी आती है इन द ईयर 1956, 1956 के टाइम पे, सेकंड फाइव ईयर प्लान के टाइम पे, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1956, जिसको कि इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं। और याद करिए सेकंड फाइव ईयर प्लान का भी ऑब्जेक्टिव क्या था, उसका भी ऑब्जेक्टिव यही तो था, इंडस्ट्री सेटअप करना, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, राइट। तो यहाँ पे 1956 में इसी को बोलते हैं economic constitution of India, Bharat का इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है इसको, क्योंकि इसने जो, अ, कैटेगराइज कर दिया, कैटेगराइज कर दिया इंडस्ट्रीज़ को, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ को इसने कैटेगराइज कर दिया, यानी कि कैटेगरीज में बांट दिया। एक टाइप को बोला शेड्यूल ए, शेड्यूल बी के इंडस्ट्रीज़, और तीसरी टाइप को बोला शेड्यूल सी। मतलब तीन शेड्यूल क्रिएट कर दिए और बोला कि शेड्यूल ए में वो वो हैं जिस पे गवर्नमेंट खेलेगी, गवर्नमेंट की मोनोपोली है, सिर्फ गवर्नमेंट ही रहेगी। शेड्यूल सी में हमने वो वो रख दी हैं जिसमें प्राइवेट प्लेयर्स ही खेल सकते हैं, और शेड्यूल बी में गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों हो सकते हैं। आपसे पूछता है कितनी इंडस्ट्रीज़ हैं, कौन कौन सी इंडस्ट्रीज़ हैं, तो शेड्यूल ए में टोटल सत्रह इंडस्ट्रीज़ थी, शेड्यूल बी में बारह इंडस्ट्रीज़ थी, और जितनी बच गई वो सब शेड्यूल सी में थी। शेड्यूल ए में अगर बात करें जैसे कि एटॉमिक एनर्जी हो गई आपकी, अब इसमें भी गवर्नमेंट के हाथ में थी तो कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट के और कुछ स्टेट गवर्नमेंट के, तो जैसे एटॉमिक एनर्जी, एटॉमिक एनर्जी हो गया, ठीक है, आपका रेलवेज हो गया, इसमें सिर्फ गवर्नमेंट ही होगी, मोनोपोली है उसकी। आर्म्स एंड अम्यूनिशंस हो गए, आर्म्स एंड अम्यूनिशंस हो गए, ठीक है, और आपका एयर ट्रांसपोर्ट हो गया, यानी कि हवाई पूरा यात्रा हो गई। ये सब सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी मोनोपोली में कर लिए चारों चीज़ें, और बाकी स्टेट गवर्नमेंट को भी कुछ दे दी। इसको इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। कुछ फिर हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई उन्नीस सौ एक आई सतहत्तर में, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में, एक आई उन्नीस सौ अस्सी में, नाइनटीन एट्टी में, और सबसे जो लेटेस्ट है, जो सबसे आखिरी है, आखिरी और सबसे लेटेस्ट अभी तब से आई नहीं, और वो थी उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइनटीन नाइन्टी वन में, जिसने कि एफ डी आई की सीलिंग को, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की सीलिंग को बढ़ाया। अब क्यों बढ़ाया, सारी चीज़ें लिंक्ड है, आपको पता है, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ, उसने बोला कि अपना इकोनॉमी खोलो, इन्वेस्टमेंट सीख करो, तभी तुम्हें पैसा आएगा बाहर का, जब पैसा आएगा बाहर का तो डॉलर मिलेगा, तब तुम उसको बैलेंस ऑफ पेमेंट में यूज़ कर सकते हो उसको इंपोर्ट करने के लिए, ठीक है। और यहाँ से हमारा एंड हुआ, एंड ऑफ लाइसेंस राज, ठीक है, लाइसेंस राज। और इसी वजह से ध्यान रखना कि हम नाइनटीन नाइन्टी वन को ईयर ऑफ डिवाइड बोलते हैं इकोनॉमिक टर्म्स में, ठीक है, ख़त्म। लेकिन बस कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस पर दे, देख लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान, बस फिर ख़त्म करते हैं, ठीक है। तो ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस हुई थी एक नाइनटीन फोर्टी फोर में, ब्रेटन वुड्स में, जो कि यूएसए में पड़ती है। वहाँ पे हमारे दो इंस्टीट्यूशन सेटअप हुए, एक तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और दूसरा हमारा हुआ वर्ल्ड बैंक। ये दोनों इंस्टीट्यूशन सेटअप हुए थे कब हमारे, ये सेटअप हुए थे ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस से, तो इनको हम ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशंस के नाम से भी जानते हैं। और बाकी आईएमएफ के बारे में आपने पढ़ लिया, और कुछ यहाँ पे और कुछ तो नहीं है, हम्म ठीक है। बाकी हाँ, हेडक्वार्टर अगर पूछ ले तो हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर तो आपको पता है, ठीक है, वॉशिंगटन डीसी में, ठीक है, वॉशिंगटन डीसी में, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर है। बाकी ये चवालीस देशों की ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस हुई थी ब्रेटन वुड में, जो कि आपका वहीं वॉशिंगटन डीसी के पास पड़ती है जगह, और यहाँ पे दोनों इंस्टीट्यूशंस निकल के आए थे, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, ठीक है, मतलब जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर आपका ख़त्म होने को था। फिर अगर हम बात करें, एक है आपका institution W T O, World Trade Organization, W T O. तो डब्ल्यू टी ओ की अगर बात करें तो एक पहले इंस्टीट्यूशन होता था General Agreement on Trade and Tariff, G A double T, general agreement on trade and tariff, इसको रिप्लेस किया डब्ल्यू टी ओ ने। It means W T O को हम बोल सकते हैं as a precursor of, uh, W, sorry, G A double T, that is GATT. ये स्टैब्लिश होता है आपका फर्स्ट जनवरी 1995 में मराकेश एग्रीमेंट में। मराकेश एग्रीमेंट, ये मराकेश एग्रीमेंट आपका फाइनल राउंड था, यूरुग्वे राउंड का पूरा जो देखो यूरुग्वे आपको पता है देश है, ठीक है, यूरुग्वे देश है। यहाँ से कुछ राउंड ऑफ टॉक्स चालू हुए थे कि एक हम कुछ संस्था सेटअप करते हैं, इंस्टीट्यूशन सेटअप करते हैं जो जनरल लेवल ऑफ कोई, मतलब फॉर एग्जांपल मान लो कि मैं एक देश हूँ, मैंने दूसरे देश में दिया, कोई अपना सामान भेजा, उस देश ने ज़्यादा टैरिफ लगा दिया मेरे प्रोडक्ट पे, टैरिफ लगा देना मतलब उस पर ज़्यादा टैक्स लगा देना, तो मेरे देश का जो सामान है वो वहाँ पे महंगा हो जाएगा उसके देश में, तो वो बिकेगा नहीं। तो ये सारी तरह, और मान लो कि मैं उतना लगा नहीं रहा हूँ, तो ये सारी चीज़ें शिकायतें करने के लिए, फिर ये सारी चीज़ें रेगुलेट करने के लिए, देख रेख देख रेख करने के लिए डब्ल्यू टी ओ बैठा है हुआ। और यहाँ पे यूरुग्वे राउंड का जो आखिरी राउंड था वो मराकेश मोरक्को में हुआ था, मोरक्को में, और उससे सेटअप हुआ था। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है ये, यूरुग्वे राउंड हुआ था, ठीक है, मराकेश एग्रीमेंट और डब्ल्यू टी ओ 1995 खत्म। ये क्वेश्चन आपके होमवर्क है, दो तीन क्वेश्चन। धन्यवाद। किसी को कोई दिक्कत या किसी को कुछ लग रहा हो कि सर ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, तो अपनी बात रख सकता है। दो दो चार, लगभग चार घंटे का ये भी हो गया, ठीक है, चार नहीं, हाँ चार घंटे हो गए, दो बजने जा रहे हो, ठीक है। तो सच में ख़त्म ना? हाँ अभी तो मेरे साइड से ख़त्म है, अगर कुछ लग रहा हो तो बता सकते हैं। इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ मनी क्या होता है? इनविजिबल। इंट्रिंसिक वैल्यू होता है जैसे कि गोल्ड है तो उसमें इंट्रिंसिक वैल्यू है, नोट होता है, नोट होता है, जैसे दस रुपये का नोट है, सौ रुपये का नोट है, एक पाँच सौ मान लेते हैं हज़ार रुपये का, सॉरी पाँच सौ रुपये का नोट है, उसमें हिडन वैल्यू नहीं, उस कागज़ की वैल्यू नहीं है, उसमें जो रुपए लिखे हुए हैं उसकी वैल्यू है वो, ठीक है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ थोड़ा डिटेल में बोलिए क्या है, नहीं बोलेंगे <laughs> डिटेल में बोलें क्या है, क्या है भाई। जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती हैं, अगर मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ गवर्नमेंट सिक्योरिटी में, जैसे कि स्टॉक मार्केट होता है, शेयर्स होते हैं किसी कंपनी के, वैसे गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है, उसमें इन्वेस्ट कर सकता है कोई भी, ठीक है। और शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी को ट्रेजरी बिल बोलते हैं। नहीं, रेपो होगा, ठीक है। जो किसी ने अभी कमेंट कुछ लिखा था उसका आंसर रेपो ही होगा, मुझे पता है, हो सकता है आपने तब भी वो किया होगा ओवरनाइट, वो जो वहाँ पे क्वेश्चन पूछा था उसका रेपो ही आंसर होगा। हाँ पॉलिटी का लंबा हो गया था थोड़ा सा।
Thank you sir, first time बिना नींद आए इकोनॉमिक्स पढ़ी आज। अच्छा अच्छा बताओ सभी को समझ में आ गया ना डेप्रीसिएशन ऑफ करेंसी क्या होती है? हाँ चलो जानवी ने पूछा डेप्रीसिएशन ऑफ करेंसी क्या होती है, इसको एक्सप्लेन करते हैं। वही मैं सोच रहा था किसी ने कुछ बोला सेकंड। देखो डेप्रीसिएशन एप्रीसिएशन को समझो, यही कॉन्सेप्ट बचा हुआ था। डेप्रीसिएशन और एप्रीसिएशन क्या होता है? डेप्रीसिएशन का मतलब होता है डोमेस्टिक जो करेंसी है उसकी वैल्यू घट जाना, ठीक है, जो डोमेस्टिक करेंसी है उसकी वैल्यू डिक्रीज कर जाना, घट जाना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ एक डॉलर आज मिल, एक डॉलर में अस्सी रुपये आ जाते हैं, ठीक है, और इससे पहले आज से दो साल पहले, तीन साल पहले एक डॉलर में मात्र सत्तर रुपये आते थे, तो हमारी कम जो करेंसी अप्रिशिएट कर गई कि डेप्रिशिएट कर गई? तो आंसर होगा डेप्रिशिएट कर गई सर। हाँ, लेकिन अभी तो ज़्यादा हो गया ना, पहले तो सत्तर रुपये, अब अब अस्सी रुपये आता है, तो तभी तो डेप्रिशिएट कर गई। पहले एक डॉलर में सत्तर रुपये मिल जाते थे, अब एक डॉलर में अस्सी रुपये मिल जाते हैं, यानी कि हमारे रुपए की कीमत घट गई ना, रुपए की कीमत घट गई तभी तो ज़्यादा मिलता है भाई। जो ज़्यादा अवेलेबल होता है उसकी कम कीमत होती है, होता है यही जनरल लेवल, जनरल चीज़ें, जनरल लाइफ में भी तो ऐसा होता है, जो ज़्यादा अवेलेबल होता है उसकी कम इज्जत होती है। तो एक डॉलर में सत्तर रुपये मिल रहा था तो ठीक थी, अगर वो ए, एक डॉलर में अस्सी रुपये मिल रहा है मतलब हमारी करेंसी जो है वो डेप्रिशिएट कर गई। और इसका उल्टा अप्रिशिएट का मतलब क्या है, वही सेम चीज़। अगर मान लेते हैं पहले आज अभी एक डॉलर में अस्सी रुपये है, अस्सी रुपये मिल जाता है, और एक साल बाद मान लेते हैं एक डॉलर में साठ रुपये हो जाता है, साठ रुपये मिलते हैं, तो हमारी करेंसी अप्रिशिएट कर गई डॉलर के मुकाबले। इसमें किसको बेनिफिट होगा, एक्सपोर्टर को कि इंपोर्टर में? डेप्रीसिएशन का जब होगा, हमारी करेंसी का डेप्रीसिएशन होगा, तो किसको बेनिफिट होगा, एक्सपोर्टर को या फिर इंपोर्टर को? जल्दी से बताइए। ठीक, इसी तरह हमारे होते हैं fixed exchange rate and floating exchange rate, concept इसी से आता है, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट और floating exchange rate. Fixed exchange rate का मतलब होता है कि जहां पे गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस करके अपने एक्सचेंज रेट को मैनिपुलेट करता है ताकि उसके एक्सपोर्टर को बेनिफिट हो सके। जैसे कि डेप्रिसिएट होगी जब करेंसी तो एक्सपोर्टर बेनिफिट करेगा, एक्सपोर्टर बेनिफिट करेगा। क्यों? क्योंकि अगर मान लो कि वो कोई सामान बेच रहा है एक डॉलर का, तो पहले उसको एक डॉलर में सत्तर रुपये मिल जाते थे, क्योंकि अगर मैं हूँ, मैं कोई एक्सपोर्ट कर रहा हूँ कोई चीज़, तो मैं अपने घर में तो रुपए में ही खर्च करूँगा ना, डॉलर में तो खर्च करूँगा नहीं। तो अगर मुझे अगर एक डॉलर में पहले सत्तर रुपये मिल रहा था तो अब एक, एक डॉलर में मुझे अस्सी रुपये मिल जाता है, तो मैंने एक्सपोर्टर को बेनिफिट हो रहा है और इंपोर्टर को हार्म हो रहा है। एप्रिसिएशन में इंपोर्टर को अच्छा होता है और एक्सपोर्टर को बेकार होता है। फिक्स्ड एक्सचेंज रेट में गवर्नमेंट मैनिपुलेट करती है एक्सचेंज रेट को, मैनिपुलेट, मैनी मैनिपुलेट करती है, ठीक है। और फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट में क्या होता है, अपने आप डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे सारी चीज़ें चलती हैं, अपने आप चलती हैं, यहाँ पे गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस नहीं रहता है, बट चीज़ें बीच में एग्जिस्ट करती हैं, गवर्नमेंट थोड़ा सा इंटरफेयर कभी कभी करती करती है, ठीक है। तो ये फिक्स एक्सचेंज रेट और फ्लोटिंग होता है, और डेप्रीसिएशन एप्रीसिएशन आप समझ गए।
ठीक। सर सेस टैक्स बता दीजिए। तो सेस टैक्स वो होता है जो किसी पर्पस से लगाया जाता है। सेस वो होता है किसी पर्पस से टैक्स लगाया जाता है, फॉर अ पर्पस। जैसे कि एनवायरनमेंट का सेस लग, लग सकता है तो ठीक है, तो वो एनवायरनमेंट पे ही जो आप पे पैसा लगाया गया वो एनवायरनमेंट पे ही खर्चा होगा, उसको बोलते हैं सेस। जो सब पे कॉमन लगता है, सब पे कॉमन लगता है, मतलब एक तरह का प्रोपोर्शनल टैक्स है ये कि सब पे कॉमन लग रहा है, फ्लैट टैक्स रेट है, सब पे लगेगा। अगर मैं, मेरी इनकम छः लाख है साल की तो मेरे पे भी लगेगा, किसी की साठ लाख है उस पर भी लगेगा, किसी की साठ करोड़ है उस पर भी उतना ही सेस लगेगा। बट जो सर चार्ज होता है, सर चार्ज ये टैक्स पे टैक्स होता है, टैक्स पे टैक्स होता है, यानी कि जिसकी ज़्यादा इनकम होती है उस पर ज़्यादा लगता है सर चार्ज, ठीक है, टैक्स पे टैक्स बोलते हैं इसको। सर बोलो नवरत्ना महारत्ना नहीं बोलेंगे, ये नवरत्ना महारत्ना नहीं हो पाएगा, ठीक है। वो कर लेना, उसमें क्या करना मिनी रत्ना नवरत्ना महारत्ना में, देख लेना थोड़ा सा खुद से, वो नहीं और कुछ हो तो डाउट पूछो। और उस पर क्वेश्चन भी आया भी नहीं ना, मैं फालतू में करवाने को तो इकोनॉमिक्स बहुत बड़ा, लेकिन अभी जब क्वेश्चन मैंने उस पर देखा ही नहीं है। पेगिंग, पेगिंग वही होता है, प्रोसेस ऑफ सेटिंग, मतलब ये जो होता है ना फिक्स एक्सचेंज रेट, इसी को पेगिंग बोलते हैं, ठीक है। अब पता नहीं आप पूछ रहे थे आप बता रहे थे मुझे पता नहीं, लेकिन अगर पूछ रहे थे तो इसी को पेगिंग बोलते हैं। सेंसस प्राची पाल इसमें नहीं करवाएंगे, ठीक है, इकोनॉमिक्स में, वो स्टैटिक जीके का कंपोनेंट है, नहीं होगा तो मैं एक अलग से वीडियो में करवा दूंगा सेंसस, लेकिन इसमें नहीं। मनी मल्टीप्लायर, मनी मल्टीप्लायर क्या होता है? तो मनी मल्टीप्लायर का हो, मतलब होता है कि कितना मनी मल्टीप्लाई हो रही है। जैसे कि फॉर एग्जांपल, हम्म, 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 चलो बताओ, ये एक अच्छा क्वेश्चन पूछा है जिसने पूछा है मनी मल्टीप्लायर में, तो इसके लिए मैं तुम्हें C R R S L R पे लेना चाहूँगा। जल्दी से जल्दी से मुझे बताओ कि मनी मल्टीप्लायर को सी आर आर के टर्म्स में कैसे एक्सप्रेस करेंगे। मनी मल्टीप्लायर का मतलब होता है कितनी, कितना पैसा मल्टीप्लाई हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल जो बैंक्स हैं, एक सेट ऑफ अमाउंट, जैसे बैंक्स हैं तो बैंक्स सौ रुपये दे रही हैं किसी को लोन पे और सौ इंटरेस्ट रेट वगैरह सब मिला के उनको दो सौ रुपये निकाल लिए, तो मनी मल्टीप्लाई हो गया, हो गया डबल से हो गया। अब मान लो कि जो हमारे गवर्नमेंट, जो हमारी बैंक है वो अब सौ रुपये नहीं वो दो सौ रुपये वो कर रही है, तो अब और ज़्यादा मनी मल्टीप्लाई होगी। यानी कि जितना बैंक पैसा देगी, यह तो मैं बैंक के टर्म्स में आपको समझा रहा हूँ, जितना बैंक पैसा देगी लोन पे उतना ही ज़्यादा पैसा मल्टीप्लाई होगा, है कि नहीं। जितना, जैसे मारे, मेरे पास बीस हज़ार रुपये पड़ा है, लोन में दे दिया, इंटरेस्ट रेट मिल रहा है, पैसे की मैं कमाई कर रहा हूँ, मेरे पास अगर पचास हज़ार होगा तो और ज़्यादा कमाई होगी, एक लाख होगा और ज़्यादा कमाई होगी, तो यानी कि और यानी कि जितना पैसा उतना कमाई होगी, जितना पैसा उतना कमाई, तो जितना अगर सी आर आर के टाइम टर्म्स में इसको एक्सप्रेस करें तो money multiplier is one upon C R R. कैसे? सी आर आर का मतलब ये है कि आर बी आई बोलती है कि अपने पास इतना पैसा रखो कैश में, तो जितना कम होगा ये कैश उतना ज़्यादा होगा, जितना ही सी आर आर ज़्यादा होगा उतना मनी मल्टीप्लायर कम होगा। क्यों? क्योंकि अगर मान लो गवर्नमेंट आर बी आई ने बोल दिया सी आर आर आज से दस परसेंट, यानी ज़्यादा पैसा अपने पास रखो, लोन पे मत दो, तो मनी कम मल्टीप्लाई होगी, खत्म। मनी मल्टीप्लायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो ये चीज़ यहाँ पे और कोई कुछ ऐड करना चाहता है तो कर सकता है, अच्छी चीज़ ऐड करी थी। और ये pdf आपको PARMAR SSC Telegram पे मिल जाएगी, ठीक है। This pdf you will get in PARMAR SSC Telegram. MSME investment turnover limit, अब ये तो खुद से कर ही सकते हो, है ना। <laughs> ये भी इस पर भी हमें पे डिपेंडेंट हो तुम्हें, क्यों बता दें क्या, बताओ। एक करोड़ और पाँच करोड़ वाली जो लिमिट होती हैं बता दें, चलो यहाँ पे बता देते हैं, अब तुम इतना रो के पूछ रहे हो तो फिर बता देते हैं। Micro small and medium enterprises में इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर की क्या लिमिट होती है, ठीक है। तो हमारे माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, आ, क्या लिख दूँ, माइक्रो लिख देता हूँ, ठीक है, माइक्रो स्मॉल और मीडियम, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिख दिया इन्वेस्टमेंट लिमिट, इन्वेस्टमेंट, और यहाँ पे मैंने लिख दिया टर्नओवर लिमिट। तो माइक्रो में होती है लेस देन वन करोड़, यहाँ पे होती है लेस देन टेन करोड़, इन्वेस्टमेंट में लेस देन ट्वेंटी करोड़। टर्नओवर में अगर बात करें लेस देन फाइव करोड़, टर्नओवर में लेस देन, सॉरी हाँ स्मॉल के लिए फिफ्टी करोड़ और मीडियम के लिए हंड्रेड करोड़। अब मैं एक भी डाउट नहीं लेने वाला हूँ, तो अब तुम मत लिखना, है ना। इवनिंग में क्लास है, हाँ इवनिंग में क्लास होगी केमिस्ट्री की, ठीक है। चलिए भाई, रखें कि ना रखें बताओ, लेकिन होगी, अगर नहीं होगी तो मैं बता दूंगा, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपकी होगी। थैंक यू टू ऑल, धन्यवाद, और मिलते हैं अगले वन शॉट वीडियो में, दैट इज़ वो होगा ट्यूसडे के दिन केमिस्ट्री का। देन उसके जस्ट अगले दिन, आई होप जस्ट अगले दिन नहीं, एक दिन के गैप के बाद होगा मॉडर्न हिस्ट्री का, और उसके जस्ट अगले दिन होगा फिजिक्स का one shot. Thank you. pdf आपको मिल जाएगी PARMAR SSC Telegram पे। Thank you to all. Hindi term meaning pin please. बिल्कुल अंकिता, जो भी अगर मुझे कोई दिखेगा जिसने हिंदी में लिख रखे हैं, नहीं तो मैं कोशिश करूँगा टाइम निकाल के लिख के और उनको पिन करवा दूँ, ठीक है।